नमस्कार बच्चों, myself Chaturbhuj Samariya, welcome to Aurous Academy YouTube channel. हर बच्चे की प्रिपरेशन के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट पीरियड होता है वो होता है जब उसका एग्जाम आता है, उस एग्जाम के जस्ट पहले के थर्टी टू फोर्टी डेज की प्रिपरेशन। इस प्रिपरेशन में बच्चा कई बार आता है, पूछता है सर रिवीजन कैसे प्लान करना है, रिवीजन को कैसे शॉर्ट किया जा सकता है। इन सभी प्रॉब्लम्स के जवाब के लिए Aurous Academy ने अपने यूट्यूब चैनल पे शॉर्ट वीडियो डालना स्टार्ट किए हैं। ये जो शॉर्ट वीडियोज़ है ये 2024 JEE MAINS को टारगेट करके बनाए जा रहे हैं। इन वीडियोज़ में हम जो चैप्टर्स रहेंगे उन सारे चैप्टर्स के हम आपको थ्योरी पढ़ाएंगे एंड थ्योरी के साथ साथ उन चैप्टर्स के हम पी वाई क्यूज भी ले रहे हैं। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ QUADRATIC EQUATION। ठीक है, तो आप सभी को पता है कि QUADRATIC EQUATION जो चैप्टर है, इस चैप्टर का यूज हर चैप्टर के अंदर आता है। ये खुद भी अपने आप में एक इम्पोर्टेंट है। प्लस दूसरी चीज़ ये है कि इस चैप्टर का यूज बाकी सारे चैप्टर्स में भी आता है। ठीक है, आपने जैसे देखा होगा कि एल्जेब्रा के जितने भी चैप्टर्स हैं उन सभी चैप्टर्स में QUADRATIC EQUATION का कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट लग जा रहा है। कैलकुलस के चैप्टर्स में QUADRATIC EQUATION का कॉन्सेप्ट लग जा रहा है। ठीक है, तो सबसे पहला जो टॉपिक है इसमें वो है इक्वेशन एंड आइडेंटिटी। इक्वेशन का मतलब होता है एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसके फाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस हो। जैसे मैं अगर एग्जांपल लूँ तो एक्स स्क्वायर, मैंने एक एग्जांपल लिया एक्स स्क्वायर माइनस का three x plus two equal to zero. इसके अगर मैं सॉल्यूशंस निकालता हूं तो इसका मिडिल टर्म स्प्लिट करूंगा एंड इसके मैंने सॉल्यूशंस निकाले x equal to one and x equal to two. ये जो सॉल्यूशंस आए आप देख सकते हैं ये सॉल्यूशंस इसके फाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस है, इसलिए इस QUADRATIC EQUATION को अपन इक्वेशन में काउंट करते हैं। आइडेंटिटी का मतलब होता है एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसके इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस हो। अब बच्चों को लगता है सर ऐसा भी हो सकता है क्या किसी क्वाड्रेटिक के या किसी क्यूबिक के, सिंस अपन पॉलिनोमियल पढ़ रहे हैं तो मैं पॉलिनोमियल से रिलेटेड ही बातें रखता हूँ, क्या सर ऐसा भी हो सकता है क्या किसी QUADRATIC EQUATION के या क्यूबिक इक्वेशन के इनफाइनाइट नंबर ऑफ रूट्स हो सकते हैं या इनफाइनाइट नंबर ऑफ सॉल्यूशंस हो सकते हैं? बिल्कुल ऐसा पॉसिबल है। जैसे जनरल जो QUADRATIC EQUATION रिप्रेजेंट किया जाता है वो कुछ इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, इसमें ए की जगह जीरो रख देता हूँ, बी की जगह पे भी मैंने जीरो डाल दिया एंड सी की जगह पे भी जीरो डाल दिया। अब मैं आपसे बोलता हूँ एक्स की वो वैल्यूज बताओ जो मैं एल एच एस में सब्सटीट्यूट करूं तो आर एच एस के बराबर हो जाए। तो आप खुद बोल सकते हैं सर एक्स की बहुत सारी वैल्यूज है इसमें जो रखी जा सकती है। एक्स इक्वल टू वन रख सकता हूँ मैं इसमें, एक्स इक्वल टू टू रख सकता हूँ, एक्स इक्वल टू थ्री रख सकता हूँ, एक्स इक्वल टू फोर भी पॉसिबल है, रेशनल भी पॉसिबल है, नेगेटिव भी पॉसिबल है। तो इसका मतलब है ये जो इक्वेशन है ये वाला कन्वर्ट हो जाएगा आइडेंटिटी। तो आइडेंटिटी का बेसिकली जो कंडीशन हो गया वो कंडीशन हो जाता है कि कोई भी पॉलिनोमियल आइडेंटिटी में तब कहलाता है जब उसके सारे के सारे कोफिशिएंट्स का वैल्यू एक साथ यानी साइमल्टेनियसली जीरो। जैसे यहाँ पे लिख दूंगा मैं a बराबर b equal to c equal to zero, ये इक्वेशन आइडेंटिटी में चली जाएगी। उसी तरीके से हम लोग क्यूबिक इक्वेशन को भी आइडेंटिटी बना सकते हैं, ए एक्स क्यूब प्लस का बी एक्स स्क्वायर प्लस का सी एक्स प्लस का डी इक्वल टू जीरो। अगर ये इक्वेशन आइडेंटिटी का काम करेगी तो इसका मतलब हो गया कि a equal to b equal to c equal to d equal to zero. इन सभी कोफिशिएंट्स का वैल्यू एक साथ जीरो हो जाए तो इसके बाद फर्क नहीं पड़ता कि आप एक्स की कितनी वैल्यू डाल रहे हो, वो इक्वेशन ऑलवेज ट्रू होगी। इक्वेशन ट्रू का मतलब है L H S will always be equal to R H S. एक बार देख लीजिए ये, ठीक है। चलिए अब इस पे एक प्रॉब्लम करते हैं, ठीक है। जैसे मैंने एक एग्जांपल लिया है, find the values of lambda for which the equation is an identity. ये इक्वेशन एक आइडेंटिटी है तब लैम्डा के क्या वैल्यूज होंगे। तो ये जो लिखा हुआ है ये एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है, लैम्डा स्क्वायर माइनस का three lambda plus two equal to zero. इसका मिडिल टर्म स्प्लिट किया जाएगा, lambda minus one into lambda minus two equal to zero. Of course यहाँ से लैम्डा के दो वैल्यूज आ रहे हैं, lambda equal to one and lambda equal to two. यानी लैम्डा की वैल्यू जब वन लूंगा या लैम्डा की वैल्यू जो तब लूं, टू लूंगा तो एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है सिर्फ वो जीरो होगा। अपन को ये ध्यान रखना है कि एक साथ एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, एक्स का कोफिशिएंट एंड कांस्टेंट तीनों के तीनों एक साथ जीरो होनी चाहिए, ठीक है। चलो एक्स का कोफिशिएंट लेते हैं, लैम्डा स्क्वायर माइनस का फाइव लैम्डा प्लस का सिक्स इक्वल टू जीरो। इसका अगर मैं मिडिल टर्म स्प्लिट करता हूँ तो lambda minus two lambda minus three equal to zero. यहाँ से भी लैम्डा के दो वैल्यूज आ रहे हैं, lambda equal to two and lambda equal to three. Constant हम लेते हैं lambda square minus four equal to zero को। इसका अगर मैं फॉर्मूला लगा दूं यहाँ पे A square minus B square, तो उससे ये इजीली स्प्लिट हो रहा है, lambda minus two lambda plus two equal to zero. आप देख सकते हैं लैम्डा की यहाँ से भी दो वैल्यू आ रही है, lambda equal to two and lambda equal to minus two. अब अपन को इन तीनों में से कॉमन वैल्यू आइडेंटिफाई करनी है। कॉमन वैल्यू क्यों आइडेंटिफाई करते हैं? क्योंकि कंडीशन ये थी कि कोफिशिएंट जो है x square, x and constant तीनों के तीनों की वैल्यू एक साथ जीरो होनी चाहिए, यानी साइमल्टेनियस जीरो होनी चाहिए। तो आप देख सकते हो लैम्डा इक्वल टू टू, ये पूरा का पूरा एक कॉमन वैल्यू है। तो अगर मैं लैम्डा का वैल्यू टू लेता हूं तो ये इक्वेशन एक आइडेंटिटी में कन्वर्ट हो जाएगी। तो इसका फाइनल आंसर होगा लैम्डा इक्वल टू टू।
चलिए अगले प्रॉब्लम पे चलते हैं, ठीक है। <clears throat> Find the number of real solution of the equation. अब आप देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट टर्म है उसमें x माइनस वन का स्क्वायर लिखा हुआ है, तो अपन को पता है कि भाई जब भी कभी किसी एक्सप्रेशन का स्क्वायर लिखा जाता है तो उस एक्सप्रेशन का वैल्यू या तो जीरो होता है या पॉजिटिव होता है, नेगेटिव नहीं हो सकता। तो फर्स्ट जो एक्सप्रेशन है उसका वैल्यू या तो जीरो होगा या पॉजिटिव होगा। सेम लॉजिक से सेकंड एक्सप्रेशन जो है इसका वैल्यू जो है या तो जीरो होगा या पॉजिटिव होगा। थर्ड एक्सप्रेशन जो है इसका भी वैल्यू या तो जीरो होगा या पॉजिटिव होगा। मतलब इन तीनों एक्सप्रेशन में से किसी भी एक्सप्रेशन का वैल्यू कभी नेगेटिव हो ही नहीं सकता। तो अगर मान लो तीनों में से किसी एक का वैल्यू पॉजिटिव हो गया एंड फाइनली अपन को कैंसिल आउट करना है क्योंकि आर एच एस जीरो है तो अपन को जीरो लाना है, तो यानी किसी ना किसी एक टर्म का वैल्यू नेगेटिव होना चाहिए and that is not possible. तो यानी इस इक्वेशन का जो सॉल्यूशन पॉसिबल होगा वो एक ही कंडीशन में पॉसिबल होगा जब x माइनस वन भी जीरो के बराबर हो जाए, जब x माइनस टू भी जीरो के बराबर हो जाए एंड जब x माइनस थ्री भी जीरो के बराबर हो जाए। मतलब एक ही चीज zero plus zero plus zero, that's it. But अपन को ऐसा x ढूंढना है जो तीनों को एक साथ जीरो बना सके। x माइनस वन जीरो तब होता है जब x इक्वल टू वन होगा, x माइनस टू जीरो तब होगा जब x इक्वल टू टू होगा, x माइनस थ्री जीरो तब होगा जब x इक्वल टू थ्री होगा। आप देख सकते हो यहाँ पे कोई कॉमन वैल्यू पॉसिबल नहीं है, इसलिए इस इक्वेशन का नो सॉल्यूशन होगा। चलिए अगले प्रॉब्लम पे चलते हैं। For some P Q R not all have same sign. Not all have same sign का मतलब हो गया कि तीनों की वैल्यू ना तो एक साथ पॉजिटिव होगी ना ही एक साथ नेगेटिव होगी। Some of them are positive then some of them are negative. And the roots of the equation, ये एक इक्वेशन है, इस इक्वेशन के जो रूट्स होंगे is also a root of the equation. अब आप देखो ये जो इक्वेशन है ये एक गिवन इक्वेशन है, जो दूसरी इक्वेशन है वो तो देखो भाई पी क्यू आर के टर्म्स में है, तो पी क्यू आर के टर्म्स में तो अपन को पी क्यू आर नहीं पता है, तो पी क्यू आर नहीं पता है तो उसको अपन सिंप्लीफाई नहीं कर पाएँगे। बट ये एक इक्वेशन गिवन कॉन्स्टेंट्स के टर्म्स में है, तो हो सकता है इसको मैं मिडिल टर्म करके इसके रूट्स निकाल लूँ। तो सबसे पहले मैं इसी को ही सॉल्व कर लेता हूँ। एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स माइनस का eight equal to zero, x square plus का फोर एक्स माइनस का टू एक्स माइनस का एट इक्वल टू जीरो। एक फैक्टर आएगा एक्स प्लस फोर का एंड दूसरा फैक्टर आएगा x minus two equal to zero का। तो एक्स की एक वैल्यू माइनस फोर हो जाएगी एंड एक्स की एक वैल्यू टू हो जाएगी। यानी मुझे ये पता चल गया कि जो कॉमन रूट होगा वो या तो माइनस फोर होगा या टू होगा, दोनों में से कोई ना कोई एक कॉमन रूट होगा, ठीक है। अब अपन इस वाली इक्वेशन को देखते हैं। ये जो इक्वेशन है ये कुछ ऐसी लिखी गई है, P square x square प्लस का Q square x square minus का two P Q x minus का two Q R x plus का क्यू स्क्वायर प्लस का R square equal to zero. मतलब मैंने क्या कर दिया, मैंने ये जो मल्टीप्लिकेशन है x जो बाहर लिखी हुई है, एक बाहर, एक में बाहर एक्स स्क्वायर है, एक में बाहर एक्स है, इनको मल्टीप्लाई करके ऐसे ओपन कर दिया। अब आप एक चीज ऑब्जर्व करिए, अगर ये तीनों टर्म्स को मैं एक साथ देखता हूँ तो ये तीनों मिलकर एक परफेक्ट स्क्वायर बना रही है, that is P x minus Q का whole square plus same logic से अगर मैं इन तीनों टर्म्स को देखता हूं तो ये तीनों टर्म्स भी मिलके एक परफेक्ट स्क्वायर बना रही है, क्यू एक्स माइनस आर का square and that is equal to zero. एक बार ये देख लीजिए। एंड अगेन यहाँ पे फिर से वही कॉन्सेप्ट आ गया कि ये जो टर्म है इस टर्म का वैल्यू जीरो या जीरो से बड़ा होगा, ये जो टर्म है इस टर्म का भी वैल्यू जीरो या जीरो से बड़ा होगा। तो दोनों पॉजिटिव है एंड दो पॉजिटिव नंबर्स का सम जीरो होना चाहिए, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, यानी एक ही केस पॉसिबल है कि दोनों इंडिविजुअली जीरो हो। तो यानी P x minus Q equal to zero, यहाँ से मुझे एक्स का वैल्यू मिलेगा भाई क्यू बाई पी, एंड दूसरा होगा क्यू एक्स माइनस का R equal to zero, and यहाँ से मुझे एक्स का वैल्यू मिलेगा आर बाई क्यू। ठीक है, एक बार देख लीजिए, ये दोनों साइमल्टेनियसली ट्रू होने चाहिए, यानी एक साथ ट्रू होने चाहिए। ठीक है, हम्म। अब आगे बढ़ते हैं। अब अपन यहाँ पे केस बनाते हैं। केस क्यों बनाना पड़ रहा है, क्योंकि अपन को ये नहीं पता कि जो x इक्वल टू टू जो आया है and x equal to minus four जो आया है, इन दोनों में से कॉमन रूट कौन सा है। तो मैंने लिया if x equal to two is common root. मान लो x equal to two common root है तो x का वैल्यू टू होगा, ये भी x के बराबर है, ये भी x के बराबर है, तो इसका मतलब मैं ये बोल सकता हूँ q by p equal to r by q, ये दोनों टू के बराबर होंगे। तो इन दोनों को बराबर करने से मुझे q का वैल्यू मिलेगा टू पी एंड इन दोनों को इक्वल करने से मुझे मिलेगा r का वैल्यू टू क्यू। ये दो चीज़ें मुझे मिली है। अब मुझे वेरीफाई करना है कि ये जो मैंने निकाला है ये सही निकाला है या गलत निकाला, और इसका यूज कर लूंगा, फिर मैं यहाँ रख दूंगा तो यहाँ रखूंगा तो फाइनली इस रेशियो का वैल्यू आ जाएगा। अब आप एक चीज़ देखिए, अगर मान लेते हैं अपन क्यू पॉजिटिव है या पी पॉजिटिव है, कोई भी एक मान लेते हैं, जैसे पी का वैल्यू पॉजिटिव है तो डेफिनेटली क्यू भी पॉजिटिव होगा, क्योंकि एल एच एस जैसा है वैसा ही आर एच एस होगा। पी और क्यू पॉजिटिव हो गया यहाँ से, और अगर क्यू पॉजिटिव तो आर भी पॉजिटिव होगा। यानी इस कंडीशन से तो मुझे ये पता चल रहा है कि तीनों के तीनों का एक ही साइन होगा, जैसा पी होगा वैसा ही क्यू होगा वैसा ही आर होगा। अगर पी नेगेटिव हो गया तो क्यू नेगेटिव, और अगर क्यू नेगेटिव हो गया तो आर भी नेगेटिव। इस वजह से जो कॉमन रूट होगा वो x बराबर टू नहीं हो पाएगा, तो हमें दूसरा केस लेना पड़ेगा, that is if x equal to minus four is common root.
ठीक है, तो भाई फिर से वही तरीका, minus Q by P equal to R by Q equal to minus four. ठीक है, तो यहाँ पे क्यू का वैल्यू आ गया भाई माइनस का फोर पी एंड आर का वैल्यू आ गया माइनस का फोर क्यू। ये क्यू और ये आर आ गया। देखो अब ये पॉसिबल है, प्रैक्टिकली पॉसिबल है ये चीज़। अगर मान लो पी पॉजिटिव हुआ तो बाहर माइनस लगा तो क्यू कैसा हो गया, नेगेटिव, दोनों का साइन सेम नहीं है ना। अगर पी पॉजिटिव हो गया तो क्यू कैसा हो गया, ऑटोमेटिकली नेगेटिव, और क्यू को अगर नेगेटिव डालूंगा तो आर कैसा हो गया, पॉजिटिव। तो एक पॉजिटिव वैल्यू है, एक नेगेटिव वैल्यू है, एक पॉजिटिव, यानी तीनों का साइन सेम नहीं है, तो ये टर्म पॉसिबल है इस तरीके से। ये जो अपन ने निकाला है, इस निकाली हुई वैल्यू को अब अपन एक काम करते हैं, इसके अंदर सब्सटीट्यूट कर देते हैं। ठीक है, वैल्यू निकालने के लिए तो मैंने क्यू की जगह फोर पी स्क्वायर डाल दिया, यहाँ पे जो क्यू लिखा हुआ है इसकी जगह फोर पी स्क्वायर डालूंगा तो ये बन जाएगा sixteen P square plus R की जगह मैंने डाल दिया फोर क्यू स्क्वायर। तो एक काम करते हैं अपन इसको एज it is ही रहने देते हैं, अपन आर की वैल्यू सब्सटीट्यूट कर लेते हैं क्यू स्क्वायर प्लस आर की जगह माइनस का फोर क्यू सब्सटीट्यूट करूंगा तो यहाँ पे बनेगा sixteen Q square and denominator को अभी के लिए मैंने पी स्क्वायर ही रहने दिया, न्यूमरेटर बन गया seventeen Q square and denominator मेरा आ गया पी स्क्वायर। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे क्यू की जगह सब्सटीट्यूट कर देता हूँ माइनस का फोर पी, तो ये बन जाएगा seventeen into sixteen P square divided by P square. आप देख सकते हैं ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे एंड इसका फाइनल आंसर आ जाएगा सेवनटीन इंटू सिक्सटीन। ठीक प्रॉब्लम था, थोड़ा सा लेंदी था, कैलकुलेटिव था, क्योंकि आपको यहाँ पे दो इक्वेशन बन रही थी, उन दोनों इक्वेशंस के पहले सॉल्यूशंस निकाल लेने थे और इन दोनों के साइमल्टेनियसली जो सेटिस्फाई करने वाली एक्स की जो वैल्यूज आएगी वो ये दोनों आएगी। फिर आपको ये भी वेरीफाई करना था कि उन दोनों में से कॉमन रूट कौन सा होगा। पहले अपन ने एक्स बराबर टू लिया, एक्स बराबर टू लेके देखा कि पॉसिबल नहीं है। फिर अपन ने x equal to minus four लिया, x equal to minus four लेने से पता चला कि ये पॉसिबल वैल्यू है। अगर वो पॉसिबल है तो अपन ने ये रेशियो निकाल लिया with the help of those two substitutions. ठीक है, अगला problem, the number of real solution of this equation. Again देखो घुमा फिरा के एक ही टाइप के क्वेश्चन दिख रहे हैं आपको, ये सारे पी वाई क्यूज है, ऊपर लिखे हुए भी आप देख रहे होंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ठीक है, आ, इन सब में आप एक चीज देख रहे हो कि भाई टर्म्स के हिसाब से देख रहे होंगे आप कि ये जो टर्म है ये भी जीरो या जीरो से बड़ी, ये जो टर्म है ये भी जीरो या जीरो से बड़ी, और लास्ट वाली जो टर्म है ये भी जीरो या जीरो से बड़ी। आप देख सकते हैं इस कॉन्सेप्ट पे बेस्ड मैंने पिछले ही में ही तीन प्रॉब्लम ले लिए हैं और ऑब्वियस सी बात है कि बेटा यहाँ पे सारे प्रॉब्लम्स को मैं इस तरीके से डिस्कस कर पाऊंगा ये पॉसिबल नहीं है, तो मैंने और भी बहुत सारे पी वाई क्यूज देखे जिनमें ये वाला कॉन्सेप्ट यूज हो रहा है, आइडेंटिटी वाला। ठीक है, दैट इज ऑल्सो जीरो या जीरो से बड़ा। ये वैल्यू जीरो या जीरो से बड़े का मतलब हो गया कि भाई तीनों अगर पॉजिटिव हो गए तब भी पॉसिबल है ये चीज़, और तीनों एक साथ साइमल्टेनियसली जीरो हो जाए तब भी पॉसिबल है ये चीज़। ठीक है, तो एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस का थ्री इक्वल टू जीरो किया मैंने, इसके मैंने रूट्स निकाले x minus one, x minus three equal to zero. यहाँ से मुझे जो एक्स की वैल्यूज मिली वो x equal to one and x equal to three मिली। ठीक है, सेकेंड इक्वेशन लिया मैंने x square minus nine equal to zero, यहाँ से जो वैल्यू आई मेरी x minus three into x plus three equal to zero, final जो आंसर आ जाएगा that is x equal to three and x equal to minus three. यहाँ से दो वैल्यूज आएगी, यानी ये इक्वेशन जीरो तब होगी जब एक्स का वैल्यू वन एंड थ्री में से कुछ लेंगे, ये जीरो तब होगा जब थ्री एंड माइनस थ्री में से कुछ लेंगे। एंड एक बार लास्ट वाला भी देख लेते हैं, फोर एक्स स्क्वायर माइनस का फोर्टीन एक्स प्लस का सिक्स इक्वल टू जीरो। इसमें से पहले टू तो बाहर ले लेते हैं, कॉमन आ रहा है, तो ये बन जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स प्लस का थ्री इक्वल टू जीरो। इसका मिडिल टर्म स्प्लिट हो रहा है, ठीक है, सिक्स एंड वन में, तो ये बनेगा टू एक्स स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स माइनस का एक्स प्लस का थ्री इक्वल टू जीरो। आप कॉमन ले लो तो टू एक्स कॉमन आएगा, तो टू एक्स कॉमन आने के बाद यहाँ बचेगा x minus three, minus one common आ जाएगा x minus three equal to zero. इस इक्वेशन के जो सॉल्यूशन आएंगे एक्स इक्वल टू थ्री आएगा एक and x equal to half आएगा। अपन को वो सॉल्यूशन देखना है जो तीनों में एक साथ सेटिस्फाई कर दे, x equal to three, x equal to three and last में भी एक्स इक्वल टू थ्री। यानी ये इक्वेशन ट्रू हो सकती है तब जब आप दोनों तरफ x equal to three substitute करो। रख के भी देख सकते हैं अपन, वैसे तो देखोगे एग्जाम में सबसे बढ़िया तरीका होता है आप ऑप्शन है, ऑप्शंस की वैल्यू रख के देख लो, ठीक है। तो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस कितने होंगे इसके, एक। चलिए अगला प्रॉब्लम, ठीक है। अब ये देखिए capital X and capital Y दो लोग हैं जो कि एक QUADRATIC EQUATION को सॉल्व करने की कोशिश कर रहे थे, बट बच्चे हैं, आप समझ ही रहे हैं, आप भी बच्चे ही हो, ठीक है। और बच्चे से आजकल जो कॉमन मिस्टेक हो रही है वो हो रही है कि सर हमसे सिली मिस्टेक हो जाती है, सिली मिस्टेक की वजह से हमारे क्वेश्चन का आंसर जो करेक्ट होना चाहिए वो भी रॉन्ग हो जाता है। तो इस प्रॉब्लम में भी मैंने वही बोला है कि दो लोग हैं, दोनों मिलकर QUADRATIC EQUATION सॉल्व कर रहे हैं, जल्दीबाजी में दोनों ने कुछ टर्म्स को गलत रीड कर लिया, ठीक है। तो ऑब्वियस ही बात है अगर गलत रीड किया है तो उन QUADRATIC EQUATION से जो सॉल्यूशंस निकाले होंगे दोनों नहीं, वो दोनों के दोनों सॉल्यूशंस क्या आए होंगे, रॉन्ग। तो अपन से पूछा गया कि जो करेक्ट QUADRATIC EQUATION होगी उसके सॉल्यूशंस क्या होंगे, ठीक है। तो अपन कैपिटल ए की बात करते हैं इधर, एंड इस तरफ अपन कैपिटल बी की बात करते हैं। कैपिटल ए ने जो रूट्स निकाले वो फोर एंड थ्री है। अपन को फैक्टर थ्योरम पता है कि अगर किसी क्वाड्रेटिक के अपन को रूट्स पता है तो अपन वो QUADRATIC EQUATION जनरेट कर सकते हैं। X minus four into x minus three equal to zero, यानी एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स प्लस का twelve equal to zero. Capital X ने जिस QUADRATIC EQUATION को सॉल्व किया होगा वो QUADRATIC EQUATION है एक्स स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स प्लस का twelve equal to zero. Same way में कैपिटल बी की बात करते हैं। कैपिटल बी ने जो रूट्स फाइंड किए वो थ्री एंड टू थे, तो कैपिटल बी की जो QUADRATIC EQUATION हो जाएगी x minus three into x minus two equal to zero. Multiply करूंगा तो I will get x square minus का फाइव एक्स प्लस का सिक्स इक्वल टू जीरो। यानी कैपिटल बी ने जो QUADRATIC EQUATION सॉल्व की होगी वो होगी एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस का सिक्स इक्वल टू जीरो। अब देखो यहाँ पे कुछ कुछ स्टेटमेंट्स उसने दिए हैं।
कैपिटल एक्स जो है इसने गलत रीड किया डेटा, लेकिन इसने पूरी की पूरी QUADRATIC EQUATION को गलत रीड नहीं किया। एक QUADRATIC EQUATION में तीन टाइप की टर्म्स होती है, एक एक्स स्क्वायर की टर्म होती है, एक एक्स की टर्म होती है और एक कांस्टेंट टर्म होती है। कैपिटल एक्स ने सिर्फ कांस्टेंट टर्म को गलत रीड किया है, यानी उसने जो बाकी की जो दो टर्म्स है ये वाली, ये दो टर्म्स उसकी राइट वाली है, रॉन्ग वाली नहीं है, इनको उसने सही रीड किए। सेम लॉजिक कैपिटल वाई जो है उसने एक्स वाली टर्म को गलत रीड किया है, यानी ये जो दो टर्म्स है, एक टर्म कांस्टेंट वाली और एक टर्म एक्स स्क्वायर वाली, ये दोनों कैपिटल वाई ने राइट रीड किए हैं। तो अगर मैं आपसे पूछूँ कि राइट QUADRATIC EQUATION क्या होगी या करेक्ट QUADRATIC EQUATION क्या होगी, करेक्ट QUADRATIC EQUATION, तो अपन क्या करेंगे, कुछ टर्म्स यहाँ से देखते हैं कि इसने कौन-कौन सी करेक्ट टर्म्स रखी है और कुछ टर्म वहाँ से देखते हैं उसने कौन-कौन सी करेक्ट लिखी है। एक्स स्क्वायर इसका करेक्ट है, उसका भी एक्स स्क्वायर करेक्ट है, सेम ही है। एक्स वाला टर्म इसका करेक्ट है एंड कांस्टेंट टर्म उसका करेक्ट है, यानी ये वो QUADRATIC EQUATION है जो एक्चुअली में करेक्ट QUADRATIC EQUATION थी। जल्दी जल्दी में इसने क्या किया, यहाँ पे सिक्स की जगह ट्वेल्व रीड कर लिया एंड जल्दी जल्दी में इसने क्या किया, यहाँ माइनस सेवन एक्स की जगह माइनस का फाइव एक्स रीड कर लिया। दैट्स वाई इन दोनों के रॉन्ग सॉल्यूशंस आए। तो अपन से इसका सॉल्यूशन पूछा है, अगेन अपन क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा सकते हैं यहाँ पे, x minus one x minus six equal to zero. आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला भी लगा सकते हो, मिडिल टर्म स्प्लिट कर सकते हो। इसको मिडिल टर्म में स्प्लिट कर दो, वन प्लस सिक्स एंड फैक्टराइज कर दो। फैक्टर्स करोगे तो ये दो फैक्टर्स बनेंगे आपके। इन दोनों फैक्टर से मैं एक्स की वैल्यूज निकाल सकता हूँ जो कि उस QUADRATIC EQUATION को सेटिस्फाई करेगी। एक वैल्यू आएगी x equal to one and एक वैल्यू आएगी x इक्वल टू सिक्स। देख लीजिए एक बार आप। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं, ठीक है। <clears throat> ये भी जेई का क्वेश्चन है, इसमें लिखा नहीं है, ठीक है। If the roots of the equation are tan 15 degree and tan 30 degree, then find the value of this expression. इस एक्सप्रेशन का अपन को वैल्यू पता करना है। मैंने क्या किया भाई, tan 15 डिग्री को ले लिया अल्फा एंड tan 30 डिग्री को ले दिया मैंने बीटा, यानी ये अल्फा के बराबर हो गया, वो बीटा के बराबर हो गया। तो इसके जो रूट्स हो गए वो हो जाएँगे अल्फा एंड बीटा। तो अपन को एक चीज पता चल गई भाई, सम ऑफ रूट्स हो गया वो माइनस का पी हो गया एंड प्रोडक्ट ऑफ रूट्स हो गया प्रोडक्ट ऑफ रूट्स का मतलब alpha into beta that is equal to Q, ठीक है। अब देखो इसको सॉल्व करने के दो तरीके यार, ठीक है। एक तो तरीका आप अल्फा की जगह टेन फिफ्टीन डिग्री डाल दो एंड बीटा की जगह आप टेन थर्टी डिग्री डाल दो और सिंप्लीफाई कर लो। आपको टेन थर्टी डिग्री की वैल्यू तो पता है वन बाई रूट थ्री होती है, टेन फिफ्टीन डिग्री की वैल्यू नहीं पता तो अपन क्या करते हैं ट्रिग्नोमेट्री के कॉन्सेप्ट से निकाल सकते हैं। कैसे, टेन फिफ्टीन डिग्री में जो एंगल है फिफ्टीन डिग्री उसको अपन लिख सकते हैं फोर्टी फाइव माइनस थर्टी और वहाँ पे अपन लगा सकते हैं formula tan A minus B का, तो टेन फिफ्टीन डिग्री भी आ जाएगा। यानी ये वैल्यू पता है अपन को, ये वैल्यू पता है, तो इन दोनों का एडिशन पता चल जाएगा, सेम लॉजिक इन दोनों का प्रोडक्ट पता चल जाएगा, पी और क्यू पता चल गया तो अपन पी और क्यू का वैल्यू यहाँ सब्सटीट्यूट कर देंगे एंड सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। बट ये तरीका बहुत लेंदी है क्योंकि टेन फिफ्टीन डिग्री का जो वैल्यू है वो एक्चुअली में थोड़ा सा इरेशनल टाइप का आता है या थोड़ा सा बड़ा आता है, कॉम्प्लेक्स आता है। तो अपन क्या करते हैं इसमें एक दूसरा कॉन्सेप्ट लगाते हैं। कॉन्सेप्ट ये है कि 45 डिग्री जो है इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ भाई कि 30 डिग्री प्लस का 15 डिग्री। ये आपने ट्रिग्नोमेट्री में देखा होगा कि एक एंगल को दो एंगल्स के सम में लिखना या एक एंगल को दो एंगल्स के डिफरेंस में लिखना, ठीक है। अब इसके दोनों तरफ मैं टेन लगा देता हूँ तो यहाँ बनेगा टेन ऑफ 45 डिग्री, इधर बन जाएगा tan of 30 plus 15। Tan of 45 अपन को पता है कितना होता है 1, और यहाँ मैं फॉर्मूला लगा रहा हूँ टेन ए प्लस बी का, तो ये बनेगा टेन ए प्लस का tan B divided by 1 minus tan of A into tan of B, ठीक है। अब एक काम करते हैं, टेन थर्टी डिग्री की जगह डाल देते हैं अपन beta and tan fifteen degree की जगह अपन सब्सटीट्यूट कर देते हैं अल्फा। तो वन इक्वल टू यहाँ बन जाएगा alpha plus beta divided by one minus alpha beta, तो ये बन गया one minus alpha beta is equal to alpha plus beta, यानी one minus Q is equal to minus P. अपन को चाहिए Q minus P plus two, तो मैं एक काम करता हूँ इस क्यू को राइट हैंड साइड ले जाता हूँ, तो वन इज इक्वल टू मेरे को मिल गया क्यू माइनस पी, यहाँ तक ठीक है। आप चाहो तो एक काम कर सकते हो, क्यू माइनस पी का जो वैल्यू है वो यहाँ रख दो, तो अब ये सी बात है टू प्लस वन कितना हो जाएगा थ्री, या फिर आप चाहो तो एक काम करो इसके दोनों तरफ टू ऐड कर दो, जैसे ही टू ऐड करोगे लेफ्ट हैंड साइड थ्री हो जाएगी एंड राइट हैंड साइड आप तक का हो जाएगा two minus Q, two plus Q minus P. तो बेसिकली अपना फाइनल आंसर क्या आ जाएगा थ्री, ठीक है। देख लीजिए एक बार। चलिए अगले प्रॉब्लम पे चलते हैं अपन, ठीक है। अगला प्रॉब्लम है कि x जो होगा वो इसको सेटिस्फाई करने वाला वैल्यू होगा एंड ऑब्वियस सी बात है जो x होगा वो रियल नंबर होगा, यहाँ पे मेंशन्ड है। तो कितने x ऐसे होंगे जो इसको सेटिस्फाई करेंगे, number of values of x, ठीक है। ये s का मतलब तो हो गया कि ये यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया कि ये जो पूरा का पूरा जो करली ब्रैकेट लिखा हुआ है ये एक सेट है, इस सेट को सेटिस्फाई करने वाली जो वैल्यूज है वो एस, एक्स के बराबर है।
तो इस सेट के अंदर जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स आएंगे वो पता करने हैं। एन ऑफ एस का मतलब ये कार्डिनल नंबर है, सेट के अंदर जो पढ़ा था, number of element in that given set, ठीक है। तो यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन है, वो ऑब्जर्वेशन आप देखिए, जैसे ये डायरेक्ट क्वाड्रेटिक नहीं है क्योंकि एक्सपोनेंशियल जा रहा है, पावर में जा रहा है, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं अपना तरीका लगेगा रिड्यूस इनटू क्वाड्रेटिक, यानी अपन को कुछ ना कुछ ऐसा सब्स्टिट्यूशन करना पड़ेगा जिससे ये इक्वेशन क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट हो जाए। अब यहाँ पे एक ऑब्जर्वेशन है, वो ऑब्जर्वेशन है कि root three plus root two into root three minus root two का जो प्रोडक्ट होता है वो आप देख सकते हैं वन होता है, a plus b, a minus b, a square minus b square, यानी root three minus root two की जगह मैं रिप्लेस कर सकता हूँ one divided by root three plus root two, ठीक है। तो ये इक्वेशन में लेके चलता हूँ भाई अब, तो ये बन जाएगा root three plus root two की पावर में x square minus four plus one divided by root three plus root two की पावर में x square minus four equal to ten, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सब्स्टिट्यूशन दिख गया होगा, root three plus root two की पावर जो होगा एक्स स्क्वायर माइनस फोर, इसको पूरे को मैंने ले लिया टी, ठीक है। तो ये कन्वर्ट हो जाएगा t plus one by t is equal to ten, ये क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट हो रहा है इस तरीके से। तो ये बन जाएगा टी स्क्वायर <clears throat> minus का टेन टी प्लस का वन इक्वल टू जीरो, ठीक है। इस क्वाड्रेटिक का अपन सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, बट आप देख सकते हैं इस क्वाड्रेटिक का जो सॉल्यूशन है वो मिडिल टर्म स्प्लिट करके नहीं निकल पा रहा है, क्योंकि इसका d ग्रेटर देन जीरो आ रहा है, बट d जो है परफेक्ट स्क्वायर नहीं आ रहा। आपको पता है कि किसी भी क्वाड्रेटिक का जो रेशनल रूट्स आता है या इंटीजर रूट्स आते हैं मिडिल टर्म स्प्लिट करके जो आप करते हो वो तभी पॉसिबल होता है जब उसका डिस्क्रिमिनेंट जो होता है वो परफेक्ट स्क्वायर होता है। इसका डी जो आ रहा है वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं आ रहा, तो मैं एक काम करता हूँ, इसमें क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा लेता हूँ। तो टी बराबर ten plus minus root over b square minus four a c है hundred minus four divided by two, तो टी बराबर मुझे मिलेगा टेन प्लस ये नाइन्टी सिक्स हो गया, नाइन्टी सिक्स को मैं लिख सकता हूँ भाई sixteen into six that is ninety six, यानी जो सिक्सटीन होगा वो रूट के बाहर आ जाएगा, तो बाहर आके बनेगा four root six and by two हो गया। तो टी इक्वल टू मेरे को मिलेगा five plus minus two root six, ये टी की वैल्यू आई, मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है फाइनली, ठीक है। अब टी जो है वो इसके बराबर था जो अपन ने यहाँ लिया था, मैं टी को इसके बराबर कर दूंगा, ठीक है। तो मैं भाई अगली स्लाइड पे जाता हूँ, ठीक है, जगह कम है थोड़ी सी यहाँ पे, ठीक है। तो अपन ने जो टी लिया था वो लिया था भाई root three plus root two की पावर में x square minus four, and जो टी अपन को मिला है वो मिला है five plus minus two root six, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है दो वैल्यूज है यहाँ पे, एक वैल्यू है अपनी five plus two root six और एक वैल्यू है अपनी five minus two root six, ठीक है। इसको आप ऑब्जर्व करेंगे, देखो मैं इसको इसके बराबर करूंगा, फिर दिख रहा है मुझे बराबर करने के बाद कैसे सोल्व करूंगा। ये कुछ वैसा जा रहा है कि कुछ नंबर है उसकी पावर कुछ एक्सपोनेंशियल है, तो अपन उसका सॉल्यूशन तभी निकाल पाते हैं जब नीचे के दोनों बेस दोनों बराबर और पावर्स को अपन इक्वेट कर देते हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो एक्सप्रेशन है ये इसमें कन्वर्ट हो रहा होगा। आप इसमें ये देखो, ये जो लिखा हुआ है ये A square plus B square का सम है और ये टू ए बी लिखा हुआ है। तो आप इस टू ए बी को टू अलग कर दो, इसका ए अलग कर दो और इसका बी अलग कर दो और चेक कर लो कहीं A square plus B square का सम ये तो नहीं हो रहा है। मतलब कई बार प्रॉब्लम इतना कॉम्प्लिकेटेड भी आ जाता है कि A square plus B square का एक साथ एडिशन करके लिख देता है, तो आपको अपन को आइडेंटिफाई करना पड़ता है कि A square and B square का वैल्यू क्या होगा, और वो यहाँ से आइडेंटिफाई हो जाता है टू ए बी में। टू ए बी में टू अलग करने के बाद एक टर्म ए होगी और एक टर्म बी होगी। चेक करना पड़ेगा कि ए स्क्वायर और बी स्क्वायर का सम किस किस वैल्यू के लिए इसके साथ मैच कर रहा है। तो ये ए का वैल्यू हो गया एंड ये बी का वैल्यू हो गया, तो यहाँ पे बन जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर प्लस और रूट टू का स्क्वायर। तो फाइनली मैं ये बोल सकता हूँ five plus two root six जो होगा ये बराबर हो जाएगा root three plus root two का स्क्वायर। सेम इधर हो जाएगा five minus two root six को मैं लिख सकता हूँ root three minus root two का स्क्वायर, ठीक है। अब एक काम करते हैं अपन इसके बराबर करते हैं, that is root three plus root two की पावर में x square minus four will be equal to root three plus root two की पावर में टू। दोनों तरफ बेस बराबर है तो पावर्स को डायरेक्ट इक्वेट कर सकते हैं। तो यहाँ से मुझे मिल जाएगा एक्स स्क्वायर बराबर सिक्स, यानी एक्स बराबर प्लस माइनस रूट सिक्स। दो एक्स की वैल्यूज तो मुझे यहाँ से मिल गई, वहाँ से चेक करते हैं। Root three plus root two की पावर में x square minus four is equal to root three minus root two की पावर में टू। अभी आप इक्वेट नहीं कर सकते क्योंकि राइट हैंड साइड में root three minus root two लिखा हुआ है। तो अपन ने स्टार्टिंग में देखा था कि root three minus root two and root three plus root two में एक रिलेशन होगी। इसको पूरे को मैं इस तरीके से बोल सकता हूँ root three plus root two की पावर में माइनस टू। मतलब मैंने क्या किया, root three minus root two की जगह डाल दिया root three plus root two की power minus one, and minus one की फिर से पावर क्या है टू, तो पावर्स आप में आपको पता है पावर्स आपस में क्या होती है multiply. X square minus four equal to minus two, x square बराबर कितना हो जाएगा अपना टू, तो एक्स की जो वैल्यू जाएगी वो क्या हो जाएगी प्लस माइनस रूट टू। दो वैल्यूज यहाँ से आ गई, तो total number of values of x जो उस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी दैट इज फोर। तो एक बार आंसर देख लेते हैं, ये वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है।
चलिए अगला प्रॉब्लम है। ये प्रॉब्लम जो है, इस टाइप के प्रॉब्लम्स आपने दो जगह देखने को मिलेंगे। एक कॉम्प्लेक्स नंबर में भी आता है इस टाइप का प्रॉब्लम और क्वाड्रेटिक में भी आता है कि भाई अल्फा कोई भी वैल्यू है जो इसका रूट है वो अल्फा अगर इस एक्सप्रेशन में रख दूंगा तो इस एक्सप्रेशन का पूरे का वैल्यू क्या आएगा। अब एक तो तरीका ये होता है कि आप अल्फा जो होगा वो इसका जो रूट होगा वो निकाल लो। जैसे अपन अगर इस प्रॉब्लम में निकालने की कोशिश करें तो अल्फा बराबर आएगा भाई six plus minus root over thirty six divide twenty eight by two, alpha बराबर आ जाएगा six plus minus eight by two. अब आप एक चीज़ ऑब्जर्व करो, अल्फा जो आ रहा है वो इरेशनल आ रहा है। ऑफकोर्स ये सही तरीका नहीं होगा कि अल्फा का वैल्यू मैं यहाँ पे रखूंगा एंड रख के सॉल्व करूंगा, तो आप देख रहे हो वहाँ पे पावर फोर जा रहा है एंड पावर फोर तो फिर भी चलो ठीक है, पावर सिक्स तक का फिर प्रॉब्लम आ सकता है। तो ये तरीका सही नहीं है कि अल्फा जो यहाँ से निकला है उस अल्फा को अपन यहाँ रखेंगे एंड रख के अपन सॉल्व करेंगे। इसकी जगह अपन जो तरीका यूज करते हैं यहाँ पे वो क्लास नाइन्थ क्लास टेंथ में अपन ने पढ़ा होता है लॉन्ग डिवीजन मेथड। अपन लॉन्ग डिवीजन मेथड यूज करते हैं। लॉन्ग डिवीजन मेथड क्या होता है, देखिए मैं ये हटा रहा हूँ। अल्फा इसका रूट है तो अल्फा इसको सेटिस्फाई करेगा, यानी अल्फा स्क्वायर माइनस का सिक्स अल्फा प्लस सेवन का वैल्यू मुझे पता है कितना होगा, जीरो। यानी जो भी अल्फा होगा उस अल्फा की वजह से इस पूरे एक्सप्रेशन का वैल्यू जीरो होना है। मैंने क्या किया, इसको मान लिया डिवाइजर, इसको ले लिया डिविडेंड और दोनों को डिवाइड कर दिया, यानी alpha to the power four minus का ट्वेल्व अल्फा क्यूब प्लस का fifty one alpha square minus का नाइन्टी अल्फा प्लस का सिक्सटी को डिवाइड कर रहा हूं मैं अल्फा स्क्वायर माइनस का सिक्स अल्फा प्लस सेवन से। ठीक है, प्रॉपर तरीका लगाते हैं डिवीजन का। डिवीजन का तरीका होता है यहाँ अल्फा स्क्वायर आएगा, अल्फा की पावर फोर हो जाएगा, सिक्स अल्फा क्यूब हो जाएगा, प्लस का सेवन अल्फा स्क्वायर हो जाएगा, ये प्लस का हो जाएगा, ये माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ बनेगा माइनस का सिक्स अल्फा क्यूब। यहाँ इसमें से सात कम कर दो तो एक ऊपर गया पचास, छः कम करने हैं, पचास में से छः कम करेंगे तो कितना हो जाएगा forty four alpha square minus का नाइन्टी अल्फा प्लस का सिक्सटी। ठीक है, फिर से कैंसिल आउट करते हैं तो माइनस का six alpha that is minus का सिक्स अल्फा क्यूब, ये इससे मल्टीप्लाई होगा दैट इज प्लस का थर्टी सिक्स अल्फा स्क्वायर, ये वैल्यू इससे मल्टीप्लाई होगी दैट इज माइनस का फोर्टी टू अल्फा। ये कैंसिल आउट हो गया, जैसे ये कैंसिल आउट हुआ था, यहाँ पे कितना बनेगा चार और चार आठ अल्फा स्क्वायर, ये प्लस का हो जाएगा तो ये कितना देगा पचास, फोर्टी एट माइनस का फोर्टी एट अल्फा प्लस का सिक्सटी। अब लास्ट इसको कैंसिल आउट करते हैं तो ये कैंसिल आउट होगा तब जब आप यहाँ पे प्लस एट लोगे तो बनेगा eight alpha square, eight into six is minus का forty eight alpha plus eight into seven यानी फिफ्टी सिक्स एंड ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ कितना बचेगा अपना फोर, ठीक है। ये शायद मैंने सिक्सटी, हाँ ठीक है, सही लिया, ठीक है। अब इसको देखो मैं एक दूसरे तरीके से लिख रहा हूँ, वो देखिएगा, जैसे मैंने आंसर कैसे कंक्लूड किया वो मैं यहाँ बताने जा रहा हूँ। मतलब ये हो गया कि alpha to the power four minus का twelve alpha cube plus fifty one alpha square minus का ninety alpha plus sixty, that will be equal to alpha square minus का सिक्स अल्फा प्लस का seven into alpha square minus का six alpha plus eight plus four. मतलब इसमें वो वाला फंडा लगाया भाई मैंने जो आप लोगों ने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, dividend equal to divisor into quotient plus remainder. मतलब ये हो गया कि डिविडेंड जो है उसको लिखने का एक दूसरा तरीका देख लिया। आपको इस डिविडेंड में अल्फा की वैल्यू रखनी है एंड अल्फा की वैल्यू रख के इसका वैल्यू निकालना है, पूरे का क्या वैल्यू आएगा। तो मैं एक काम करता हूँ, डिविडेंड में ना रख के इस वाले एक्सप्रेशन में अल्फा की जगह मैं जो वैल्यू आ रहा है यहाँ से वो रख देता हूँ। तो आप खुद देखो, अगर इस एक्सप्रेशन में इधर ऑब्जर्व करिए, इस एक्सप्रेशन के अंदर मैं अल्फा की जगह यहाँ वाली वैल्यू रखूंगा तो ऑब्वियस सी बात है ये पूरा का पूरा टर्म तो जीरो ही हो जाएगा, क्योंकि अल्फा इसमें जो भी आएगा वो रखोगे तो इस पूरे का वैल्यू तो अपन ने पहले ही पता किया जीरो है, तो फाइनल आंसर अपना क्या आ जाएगा फोर। तो जो रिमाइंडर होता है इस टाइप की प्रॉब्लम्स में, जो रिमाइंडर होता है वही अपना फाइनल आंसर होता है। तो आपको बस रिमाइंडर निकालना होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आप ये देखिएगा, जैसे मैं भी काफ़ी सारे सवाल उस टाइप के लिए मैंने मोस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स जो अपन पिछले पी वाई क्यूज में देख रहे हैं QUADRATIC EQUATION के, वो न्यूटन्स आइडेंटिटी से आ रहे हैं, कुछ कुछ लोकेशन ऑफ रूट के आ रहे हैं और कुछ इस टाइप के प्रॉब्लम आ रहे हैं जिनमें आपको QUADRATIC EQUATION को रिड्यूस करना होगा। मतलब ओरिजिनल इक्वेशन क्वाड्रेटिक जैसा नहीं होगा, बट आपको रिड्यूस करना होगा उसको QUADRATIC EQUATION में। जैसे इसमें एक ऑब्जर्वेशन मुझे दिख रही है कि x plus one by x को मैं क्या ले लूँ, t, एंड दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दूँ, x square plus one by x square plus two बराबर मेरा क्या हो जाएगा टी स्क्वायर। तो मैं यहाँ से x square plus one by x square का वैल्यू बोल सकता हूँ टी स्क्वायर माइनस टू। एक बार देखिए, एक काम करते हैं अपन, ये number one and number two ये दोनों सब्स्टिट्यूशन प्रॉब्लम के अंदर डाल देते हैं। तो three into t square minus two हो गया, माइनस का two times of t plus का फाइव इक्वल टू जीरो। अब ये एक टी के टर्म्स में क्वाड्रेटिक बन गए जिसको अपन इजीली मिडिल टर्म वगैरह स्प्लिट करके सोल्व कर सकते हैं। टी स्क्वायर माइनस का टू टी माइनस का वन इक्वल टू जीरो, ये मिलके सिक्स था, six plus five is minus one, ठीक है, माइनस सिक्स प्लस फाइव था, ठीक है। इसका मिडिल टर्म स्प्लिट हो रहा है, थ्री टी स्क्वायर माइनस का थ्री टी प्लस का टी माइनस का वन इक्वल टू जीरो, तो एक ब्रैकेट आएगा थ्री टी प्लस वन और एक ब्रैकेट आएगा t minus one and that is equal to zero. या तो टी का वैल्यू वन होगा या टी का value minus one by three होगा। अब अपन सोल्व करते हैं इसके लिए।
अपन को फाइनली देखो टी नहीं निकालना, अपन को फाइनली एक्स निकालना है। ये टी तो भाई एक माध्यम है अपने लिए, मीडियम है एक्स तक पहुंचने के लिए एक तरीके से देखा जाए तो। तो ठीक है, पहला पार्ट यहाँ कर रहा हूँ मैं, x plus one by x को मैंने वन के बराबर ले लिया। ऑब्वियस सी बात है x square minus x plus one equal to zero बनेगा। साफ साफ दिख रहा है इसका डी लेस देन जीरो है, तो इसका मतलब मैं क्या बोलूँगा, नो सॉल्यूशन। रियल की बात की है, कोई सॉल्यूशन नहीं है यहाँ से। तो दूसरा चीज़ x plus one by x equal to minus one by three है, सिंप्लीफाई कर लेते हैं, that is x three x square plus का three equal to minus x. LCM ले लिया मैंने दोनों तरफ, ठीक है। तो ये आगे चल के बनेगा थ्री एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स प्लस का three equal to zero. Check कर सकते हो आप इसमें, again d less than zero आ रहा है, इसका भी क्या हो जाएगा, नो सॉल्यूशन। तो फाइनली इसका कोई सॉल्यूशन ही नहीं है, तो इसका आंसर आएगा that is zero. The number पूछा है आपसे, सॉल्यूशन की वैल्यू क्या है वो नहीं पूछी है आपसे, नंबर पूछा है कितने सॉल्यूशन होंगे इस QUADRATIC EQUATION के या इस एक्सप्रेशन के, ठीक है। चलिए अगला प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। अब जैसे ये भी फिर से वैसा ही प्रॉब्लम है, ये फोर डिग्री का इक्वेशन है। आप ये मान के चलिए कि अपन को जो एग्जाम में प्रॉब्लम दी जाएगी वो फोर डिग्री थ्री डिग्री की बहुत कम चांस है फोर डिग्री थ्री डिग्री पे जाएगी, कहीं ना कहीं वो रिड्यूस हो रही होगी क्वाड्रेटिक में। ऑब्जर्वेशन कैसे है, आप ये देखिए इस नंबर का जो कॉफिशिएंट, ये जो नंबर है और ये जो नंबर है दोनों बराबर है, ये दोनों नंबर भी बराबर है और ये नंबर ऑटोमेटिकली ऑब्वियस बात है डिफरेंट होगा। तो मैं क्या करता हूँ, इसमें एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेता हूँ पूरे से, तो ये एक्सप्रेशन ऐसा चेंज हो जाएगा ट्वेल्व एक्स स्क्वायर माइनस का फिफ्टी सिक्स एक्स प्लस का एटी नाइन माइनस का fifty six divided by x plus का twelve divided by x square and that is equal to zero, ठीक है। तो इसको आगे कर सकते हैं अपन, that is twelve x square plus one by x square, identical type वाली टर्म्स को साथ में ले लेते हैं, माइनस का fifty six x plus one by x plus का eighty nine equal to zero. अब आप ऑब्जर्व करिए ये एग्जैक्टली वो प्रॉब्लम बन गया जो अपना लास्ट प्रॉब्लम था। अगर मैं आपको एक बार फिर से लास्ट प्रॉब्लम दिखाऊं, लास्ट प्रॉब्लम बिल्कुल ऐसा लिखा हुआ था जिसमें x plus one by x का एक टर्म था, x square plus one by x square का एक टर्म था, और आप देखिए इसमें भी वही बन गया, x plus one by x का एक term, x square plus one by x square का एक टर्म। फिर से वही तरीका रहेगा, इसको आप खुद सोल्व करेंगे, मैं आपको हिंट देके छोड़ रहा हूँ आगे तक। X plus one by x को आप क्या लेंगे, टी, दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर देंगे, x square plus one by x square का वैल्यू हो जाएगा t square minus two, substitutions कर देंगे, twelve t square minus two minus का फिफ्टी सिक्स टी प्लस का eighty nine equal to zero. Quadratic जो बनेगी वो बन जाएगी ट्वेल्व टी स्क्वायर माइनस का फिफ्टी सिक्स टी प्लस का एटी नाइन माइनस का ट्वेंटी फोर इक्वल टू जीरो। इनको अभी अगली लाइन में सिंप्लीफाई कर लेंगे, that is twelve t square minus का fifty six t, eighty nine minus twenty four कितना हो गया भाई, सिक्सटी फाइव प्लस का sixty five equal to zero. ये इक्वेशन आ गई। अब डेफिनेटली यहाँ से जो टी की कितनी वैल्यू जाएगी, दो, एक टी बराबर टी वन होगा और एक टी बराबर टी टू होगा। थोड़ा सा कैलकुलेटिव है ये, टी बराबर जो टी वन आ रहा है फिर ये इसका यूज करूंगा फिर से मैं इक्वेशन नंबर वन का, एक बार टी वन रख दूंगा, एक्स में क्वाड्रेटिक बनेगी, एक्स की वैल्यू निकालूंगा, एक बार टी टू रख दूंगा, एक्स में क्वाड्रेटिक निकलेगी, एक्स की वैल्यू निकालेगा। फाइनली मैक्सिमम अगर वैल्यूज आ सकती है तो चार आ सकती है, क्वाड्रेटिक है। एक क्वाड्रेटिक के रूट्स जो होते हैं वो दो होंगे, या सॉल्यूशंस की बात करूँ तो सॉल्यूशन दो पॉसिबल है, दो इससे पॉसिबल है सॉल्यूशन, दो उससे पॉसिबल है, तो मैक्सिमम चार पॉसिबल है। बाकी डिपेंड करता है भाई टी वन और टी टू की कैसी वैल्यू आ रही है। हो सकता है एक क्वाड्रेटिक ऐसा बन जाए जिसका डी लेस देन जीरो आया। इसको आप आगे खुद से ट्राई करिएगा, डू इट योरसेल्फ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं बच्चों। ये फिर से देखो वैसा ही आ रहा है, the number of real solution of this equation. अब फिर से देखो कुछ हद तक वैसा ही प्रॉब्लम आ रहा है कि आप यहाँ पे एक, एक नंबर है और यहाँ एक नंबर है, आप दोनों की वैल्यू चेक करो वन है। नंबर का मतलब इसके आगे के कोफिशिएंट की बात करो, यहाँ एक नंबर है और यहाँ एक नंबर, आप चेक करो दोनों की वैल्यू फोर आ रही है और बीच वाले नंबर की वैल्यू अलग जा रही है। फिर से ये क्वाड्रेटिक नहीं है, अगेन अपन को इसे रिड्यूस इंटू क्वाड्रेटिक करना है। तो मैंने क्या किया, ई की पावर टू एक्स कॉमन ले लिया, तो यहाँ से ई की पावर टू एक्स आ गया, फोर इंटू ई की पावर एक्स आ गया, सॉरी माइनस का फिफ्टी एट हो जाएगा, प्लस फोर डिवाइडेड बाई ई की पावर एक्स हो जाएगा, वन डिवाइडेड बाई ई की power two x and that is equal to zero. Identical terms को साथ में ले लेता हूँ, ई की power two x divided by E की power two x plus four e की power x plus one by e की पावर एक्स एंड माइनस का fifty eight equal to zero, ठीक है यहाँ तक। अब फिर से वही तरीका, ई की power x plus one by e की पावर एक्स को अपन क्या ले लेते हैं, टी। ये बिल्कुल वैसा ही हो गया, सेम एक ही जैसे सवाल देखो जेई में आ रहे हैं बार बार, जैसे ये वाला था, इसमें डायरेक्ट ऐसा था कि जिसमें आप सब्स्टिट्यूशन दिख रहा था, इसमें आपको सब्स्टिट्यूशन जैसा बनाना पड़ा, सेम इसमें भी आपको सब्स्टिट्यूशन, ये देखो बाईस का क्वेश्चन है, पिछले वाला इक्कीस का था, हर बार एक ही जैसे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, बस आपको पी वाई, इसीलिए बोला जाता है आप पी वाई क्यू जरूर करो। पी वाई क्यूज का मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, ठीक है। इसीलिए आपको जो रिकमेंड किया जाता है कि आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन जरूर करो, चाहे पूरे नहीं कर पा रहे होंगे, हो सकता है आपके पास टाइम नहीं हो, या फिर हो सकता है प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन जो है शिफ्ट के हिसाब से देखें तो बहुत ज़्यादा निकल रहे हो, लेकिन कुछ तो करने होते हैं आपको, थर्टी फोर्टी तो कम से कम ट्राई करने ही होते हैं हर टॉपिक में, ठीक है। तो इसका अपन दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर देते हैं, तो ई की power two x one divided by e की power two x equal to बन जाएगा टी स्क्वायर माइनस टू। इसका जो टू ए बी होगा, ये स्क्वायर हो गया, ये बी स्क्वायर हो गया, टू ए बी का मतलब होगा टू, टू को मैं उधर ले गया, ये दोनों के दोनों मैं इसके अंदर सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ, तो ये बन जाएगा T square minus two plus का फोर टी माइनस का fifty eight equal to zero, T square plus का फोर टी माइनस का सिक्सटी इक्वल टू जीरो। इसका मिडिल टर्म स्प्लिट हो रहा है टेन और सिक्स में, तो टी स्क्वायर प्लस का टेन टी माइनस का सिक्सटी माइनस का सिक्सटी इक्वल टू जीरो। मैं डायरेक्ट फैक्टर्स बना देता हूँ भाई, एक फैक्टर आएगा टी प्लस टेन का और एक फैक्टर आएगा t minus six equal to zero का, तो एक वैल्यू हो गई टी बराबर माइनस टेन एंड दूसरी वैल्यू हो जाएगी टी बराबर सिक्स। ध्यान रखना अपना आंसर टी नहीं था, अपना आंसर एक्स था, एक्स की वैल्यू निकालनी है अपन को, नंबर ऑफ रियल सॉल्यूशन। तो एक काम करते हैं टी से अब वापस चलते हैं अपन एक्स के अंदर, ठीक है।
तो इसके लिए अगर मैं बात करूँ ई की power x one by e की power x equal to minus ten हो गया। अब देखो यहाँ पे एक गड़बड़ हो गई, आप इसको पूरा मत सोल्व करिएगा, पूरा सोल्व करेंगे तो अपन कहीं ना कहीं अपना टाइम एक्स्ट्रा में जो अपन को ऐसे क्वेश्चन में देना है जिसमें रियली में नीडेड है वहीं देना चाहिए। इस क्वेश्चन में अपन इसके आगे कंक्लूड कर सकते हैं। ये जो वैल्यू होती है ये वैल्यू अपन को पता है पॉजिटिव होती है, तो डेफिनेटली ये वैल्यू भी कैसी होगी अपनी पॉजिटिव, एंड दो पॉजिटिव नंबर्स का एडिशन कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, तो इसको सॉल्व करने की नीड नहीं है। मैं डायरेक्टली बोल सकता हूँ कि इस इक्वेशन का नो सॉल्यूशन होगा, यानी कोई आंसर ही नहीं आएगा, कोई रियल वैल्यू नहीं आएगी एक्स की जो इसको सेटिस्फाई करेगी। अपन को सिर्फ सेकंड वाला सोल्व करना है, तो सेकंड वाला सोल्व करते हैं, दैट इज ई की power x plus one by e की power x equal to six, ठीक है। अब एक काम करो, आप इसमें ई की पावर एक्स को कुछ के ले लो या वाई ले लो, क्योंकि ये फिर से क्वाड्रेटिक बन रहा है, तो मैं एक काम करता हूँ ई की पावर एक्स को के ले लेता हूँ, के स्क्वायर माइनस का सिक्स के प्लस का one equal to zero, and याद रखना ई की पावर एक्स को मैंने के लिया है यहाँ पे। तो अब इसमें मिडिल टर्म नहीं स्प्लिट हो रहा, तो अपन एक काम करते हैं इसमें क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाते हैं, तो k equal to six plus minus root over thirty six minus का फोर डिवाइडेड बाई टू, तो के की वैल्यू आएगी सिक्स, ये हो गया बत्तीस, बत्तीस का मतलब हो गया सोलह इंटू दो, सोलह का मतलब वो चार बाहर आ जाएगा, four root two by two. तो के की जो वैल्यू आ रही है, यानी ई की पावर एक्स की जो वैल्यू आ रही है यहाँ से three plus minus two root two, ठीक है। Three plus two root two possible है क्योंकि पॉजिटिव नंबर है। Three minus two root two भी आप सोल्व करके टू रूट टू का वैल्यू थ्री से बड़ा नहीं होता, थ्री से छोटा ही होता है। टू रूट टू का वैल्यू जाएगा two point eight something type, क्योंकि वन रूट टू जो होता है वन पॉइंट फोर होता है। वन पॉइंट फोर को अगर आप टू से मल्टीप्लाई करोगे तो two point eight type something value जाएगी, और थ्री में से two point eight something value को सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ वो भी पॉजिटिव है, नहीं दोनों वैल्यू पॉसिबल है। दोनों वैल्यू पॉसिबल होने का मतलब हो गया कि ई की power x equal to three plus two root two भी पॉसिबल है, तो यहाँ से एक्स का वैल्यू हो जाएगा L N three plus two root two, and दूसरा जो है ई की power x equal to minus three minus two root two, यानी एक्स का वैल्यू हो गया L N three minus two root two. तो फाइनली इसके दो आंसर आएंगे, एक आएगा L N three plus two root two, एक आएगा L N three minus two root two. तो नंबर ऑफ सॉल्यूशंस पूछे अपन से, तो अपन बोलेंगे इसके दो सॉल्यूशंस हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये एक इक्वेशन है, इस इक्वेशन में ये बोला है कि इस इक्वेशन के कितने सॉल्यूशंस होंगे एंड कौन से टाइप के होंगे, पॉजिटिव नेगेटिव टाइप से। अब देखो इसमें भी फिर से वही ऑब्जर्वेशन आ रहा है, इन दोनों में आप चेक कर सकते हो नंबर वन वन आ रहा है, इन दोनों में आप चेक कर सकते हो नंबर एट एट आ रहा है। डेफिनेटली एक जगह प्लस आ रहा है और एक जगह माइनस आ रहा है, उसका कोई ना कोई रीजन होगा, देखते हैं। तो फिर से वही तरीका लगाया मैंने, एक काम करता हूँ इसको मैं अगली स्लाइड में ले लेता हूँ, ठीक है। आ, ये कुछ ऐसा था, e की power four x plus eight into e की पावर थ्री एक्स प्लस का थर्टीन ई की पावर टू एक्स माइनस का एट ई की power x plus one equal to zero. एक बार चेक कर लेते हैं सही लिखा है ना अपन ने, प्लस का थर्टीन माइनस का एट, ठीक है। अब देखते हैं इसको सोल्व करते हैं, ठीक है। फिर से वही तरीका, इसमें ई की पावर टू एक्स अपन कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ बनेगा ई की पावर टू एक्स एट ई की पावर एक्स प्लस का थर्टीन माइनस का एट बाई ई की पावर एक्स प्लस का वन बाई ई की पावर टू एक्स। फिर से एक जैसी दिखने वाली टर्म्स को साथ में ले लेते हैं, ई की power two x one by e की power two x plus eight bracket e की power x plus thirteen equal to zero. अब इस बार मुझे इसको टी लेना पड़ेगा। लास्ट टाइम क्या हो रहा था, यहाँ प्लस आ रहा था, यहाँ भी प्लस आ रहा था, बट कोई फर्क नहीं पड़ता। A minus B and A plus B दोनों ही का ही अगर मैं स्क्वायर करता हूँ तो दोनों में A square plus B square का टर्म आता ही आता है। अपन को A square plus B square दे रखा है वहाँ पे, तो वही तरीका ई की power x minus one by e की पावर एक्स को अपन टी लेते हैं, स्क्वायरिंग कर देंगे दोनों तरफ, माइनस टू आएगा तो वो उधर जाके टी स्क्वायर प्लस टू हो जाएगा बस। तो ये जो क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट हो जाएगा वो क्वाड्रेटिक हो जाएगी टी स्क्वायर प्लस टू प्लस का एट टी प्लस का थर्टीन इक्वल टू जीरो। ये बन गया टी स्क्वायर प्लस का एट टी प्लस का fifteen equal to zero, T plus five and T plus three. मैंने मिडिल टर्म डायरेक्ट स्प्लिट कर दिया और टी के दोनों वैल्यूज निकाल दिए, टी बराबर माइनस फाइव एंड टी बराबर माइनस थ्री, ठीक है। अब अपन वहाँ चलते हैं वापस, अपन को देखो फाइनली एक्स निकालना, टी नहीं निकालना, ठीक है। तो ई की पावर एक्स पहला case minus one by e की पावर एक्स की वैल्यू को मैंने ले लिया माइनस फाइव के बराबर, तो ई की पावर एक्स को के लेंगे तो बनेगा के स्क्वायर प्लस का फाइव के एंड माइनस का वन इक्वल टू जीरो। एक बार चेक कर लीजिए, इसमें क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाऊंगा, माइनस का फाइव प्लस माइनस रूट के अंदर twenty nine divided by two, तो के के दो वैल्यूज आ रहे हैं, यानी ई की पावर एक्स के दो वैल्यूज आ रहे हैं, ई की power x equal to minus five plus root के अंदर twenty nine by two and एक होगा माइनस का फाइव माइनस रूट के अंदर twenty nine by two. Of course ये वैल्यू आपको इग्नोर मारना है, हटाना है इसे, क्यों? क्योंकि ई की पावर एक्स कैसा होगा, पॉजिटिव हो तो नेगेटिव होता है, root twenty nine root twenty five से बड़ा होता है एंड रूट ट्वेंटी फाइव जो होता है वो फाइव होता है, तो रूट ट्वेंटी नाइन जो होगा वो फाइव पॉइंट समथिंग होगा, five point something minus five is positive value, यानी ये पॉसिबल है। तो अगर मुझे एक्स की वैल्यू निकालनी है यहाँ से तो मैं एल एन ले लेता हूँ, L N of root twenty nine minus का फाइव टू। अब देखो आप एक और चीज़ ऑब्जर्व करिएगा, इस प्रॉब्लम में आपसे ये भी पूछा है कि रूट्स किस टाइप के होंगे, नेगेटिव होंगे पॉजिटिव होंगे, ये भी पूछा है। तो अपन को वो जो एल एन की वैल्यू आई है उस पर भी कमेंट करना है कि वो वैल्यू अपनी पॉजिटिव आई है नेगेटिव आई है।
अपन को पता है एल एन का जो ग्राफ होता है वो कुछ ऐसा होता है, एल एन मतलब बेस वन से बड़ा है। तो अगर अपन को पता है कि जो इनपुट जो है, जैसे L N of x, x is input, अगर इनपुट का वैल्यू वन से बड़ा है तो लॉग का ग्राफ कहाँ होगा, एक्स एक्सिस के अबव होगा। एक्स एक्सिस के अबव होने का मतलब है वैल्यू कैसी होगी, पॉजिटिव। और अगर इनपुट जो है वो वन से छोटा है तो लॉग का ग्राफ कहाँ होगा, एक्स एक्सिस के बिलो होगा। एक्स एक्सिस के बिलो होने का मतलब जो आउटपुट होगा इस पूरे की वैल्यू होगी वो कैसी होगी, नेगेटिव। अपन को बस ये चेक करना है ये वैल्यू जो है, ये जो वैल्यू है ये वैल्यू वन से छोटी है वन से बड़ी है, बस अपन को ये चेक करना है। ऑफ कोर्स ये तो अपन आसानी से बोल सकते हैं, root twenty nine is five point something minus five is zero point something type by two is again zero and one के बीच का, यानी ये जो वैल्यू है वो जीरो से तो बड़ी होगी बट वन से कैसी होगी, छोटी। ओवरऑल ये जो वैल्यू हो जाएगी फाइनली ये कैसी हो जाएगी, नेगेटिव। तो एक आंसर तो इसका नेगेटिव आएगा और एक रूट यहाँ से आ गया, बट अभी मैंने ये वाला केस कंसीडर किया है, अभी t equal to minus three लेना बाकी है, ई की power x minus one by e की power x equal to minus five लिए हैं, ई की power x minus one by e की power x equal to minus three लेना अभी बाकी है, ठीक है। तो उसको भी एक काम करते हैं अपन इधर डिस्कस कर लेते हैं। तो ई की power x minus one by e की power x equal to minus three लिया, अगेन ई की power x equal to k ले लेंगे, plus three k minus one equal to zero, quadratic formula minus का three plus minus root over nine and thirteen by two, b square minus four a c, b square का वैल्यू नाइन हो गया और फोर ए सी का वैल्यू हो गया फोर, और बीच में माइनस आता है तो वो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ठीक है। इसके अंदर दो वैल्यूज है, एक प्लस की और एक माइनस की। ऑफकोर्स माइनस वाली वैल्यू हटानी है, सेम लॉजिक, क्योंकि दोनों तरफ माइनस नहीं हो सकता, क्योंकि के जो है वो ई की पावर एक्स का वैल्यू है। तो फाइनली ई की पावर एक्स बराबर आ जाएगा thirteen minus three by two. तो एक्स का जो वैल्यू आ जाएगा वो आ जाएगा L N of root thirteen minus three by two. अब अगेन इसके पॉजिटिव एंड नेगेटिव पे अपन को कमेंट करना है, चेक करना है ये वैल्यू वन से छोटी है वन से बड़ी है। Root thirteen is root twelve से हल्का सा बड़ा, या रूट नाइन से ऐसे बोल सकता हूँ, रूट नाइन से हल्का सा बड़ा है, ठीक है। रूट नाइन जो होता है वो थ्री होता है, तो रूट ट्वेल्व जो होगा, रूट थर्टीन जो होगा वो थ्री पॉइंट समथिंग टाइप होगा, क्योंकि रूट थर्टीन जो है root nine and root sixteen के बीच का है, यानी रूट नाइन और सिक्सटीन के बीच का होने का मतलब ये वैल्यू थ्री एंड फोर के बीच की है, यानी थ्री से तो बड़ी है ये श्योर है। तो ये वैल्यू होगी three point something type, three point something minus three zero point something by two is again number will lies in between zero and one. तो ये वैल्यू जीरो और वन के बीच में लाई कर रही है, तो फाइनली ये जो पूरा हो जाएगा, ये पूरा का पूरा कैसा हो जाएगा, नेगेटिव। तो इस प्रॉब्लम का जो आंसर आएगा वो ये वाला आएगा, two solution and both are negative. ठीक है, नेक्स्ट प्रॉब्लम ये है, इसमें अपन क्या करेंगे भाई, इस पूरे को किसके बराबर ले लेंगे, एक्स के बराबर। तो ये हो गया root of six प्लस सिक्स, फिर से six, dot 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 infinite. ये पूरा अपन ने किसके बराबर लिया, एक्स के बराबर। अब ये वही बात होगी कि भाई इनफाइनाइट है, इनफाइनाइट में से अगर आप एक छोटी सी वैल्यू कम कर देते हो तो रिमेनिंग होता है जहाँ से पैटर्न रिपीट होता है वो भी कैसा रहता है, इनफाइनाइट। तो आपको बस ये ऑब्जर्व करना है पैटर्न कहाँ से रिपीट हो रहा है, लाइक ये चीज़। अगर मैं इस पहले वाले रूट सिक्स को भूल जाता हूँ तो आप देखो ये फिर से बिल्कुल वैसा का वैसा ही दिखेगा जैसा ओरिजिनल था, तो ये भी तो एक्स के बराबर होगा। तो फाइनली मैं इसे ऐसे लिख, ऐसे लिख सकता हूँ सिक्स प्लस एक्स एंड इस पूरे का रूट इक्वल टू एक्स। दोनों तरफ स्क्वायरिंग करूंगा, एक क्वाड्रेटिक बनेगी, इस क्वाड्रेटिक का मिडिल टर्म स्प्लिट हो रहा है, एक एक्स माइनस थ्री हो गया, एक एक्स प्लस टू हो गया, इक्वल टू जीरो। तो एक एक्स की वैल्यू थ्री आएगी एंड एक एक्स की वैल्यू माइनस टू आएगी। अब बात करेंगे कौन सी सही है कौन सी गलत है। ऑफकोर्स ये सारे पॉजिटिव वैल्यूज है एंड पॉजिटिव नंबर्स का जो स्क्वायर रूट होगा वो कैसा होगा, पॉजिटिव होगा। या नेगेटिव नंबर्स में तो पॉसिबल ही नहीं है स्क्वायर रूट लेना, तो डेफिनेटली एक्स जो होगा वो नेगेटिव तो नहीं हो सकता। तो फाइनली अपना आंसर जो होगा वो एक्स इक्वल टू थ्री होगा। ठीक है, चलिए अगला, अगला भी देखिए बिल्कुल वैसा ही है, रिपीटेड पैटर्न ढूंढना है बस आपको। ये पूरा का पूरा अपन ने किसके बराबर ले लिया भाई, एक्स के बराबर ले लेते हैं ये पूरा। तो आप चेक करिए यहाँ से आपका पैटर्न वापस रिपीट कर रहा है, थ्री प्लस समथिंग टाइप। तो अगला थ्री प्लस समथिंग टाइप कहाँ आ रहा है, वो यहाँ आ रहा है। तो अगर ये पूरा मेरा एक्स के बराबर है तो जिसके ऊपर मैंने ये येलो कलर से ऐसे सर्कल्स बनाया है, एक तरीके से फिगर बनाया है, ये फिर से किसके बराबर हो जाएगा, एक्स के बराबर। तो ये जो एक्सप्रेशन है three plus one divided by four plus one by x हो जाएगा and that is equal to x. इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ये क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट होगा, उस क्वाड्रेटिक का रूट निकालना और ध्यान रखेंगे उस क्वाड्रेटिक का वो सॉल्यूशन लेंगे जो पॉजिटिव आएगा, क्योंकि ये सारे पॉजिटिव नंबर्स हैं और पॉजिटिव नंबर्स में addition subtraction multiplication, addition multiplication division कुछ भी करो पॉजिटिव आना है, सब्ट्रैक्शन छोड़ के। ठीक है, तो इसको भाई सिंप्लीफाई करते हैं, एलसीएम ले लेंगे, three plus x divided by four x plus one equal to x. Multiply कर लिया, ट्वेल्व एक्स प्लस का थ्री प्लस का x equal to four x square plus का एक्स, ये कट गया, I will get four x square minus का ट्वेल्व एक्स माइनस का three equal to zero. Middle term split नहीं हो रहा है तो quadratic formula twelve plus minus root over b square that is twelve का स्क्वायर प्लस का four into four into three, ठीक है, divided by two into a. देखो मैंने ऐसा क्यों लिखा है ताकि आपको मैं कॉमन लेना सिखा सकूं। देखो यहाँ से कुछ कॉमन आएगा, ऑब्वियस सी बात है। अब एक तो तरीका होता है कि आप इसका स्क्वायर खोल दो, जो वैल्यू आएगी इसको मल्टीप्लाई करो, ऐड कर लो, फिर देखो क्या कॉमन आ रहा है। आप ऐसे भी कर सकते हो। देखो एक और तरीका है, आसान तरीके होते हैं, ये आपकी कैलकुलेशन को क्या है सिंपल बना देते हैं और अपन को भाई अपनी कैलकुलेशन जेई में सिंपल ही रखनी है। ये जो ट्वेल्व है ये लिखा जा सकता है फोर इंटू थ्री, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ भाई फोर इंटू थ्री, फिर से फोर इंटू थ्री, और इस तरफ जो लिखा हुआ है मेरे पास four into four into three है। मैं ऐसी नंबर कॉमन लेना चाह रहा हूँ जो स्क्वायर में साथ है, जैसे यहाँ पे फोर इंटू फोर दो बार है और यहाँ पे फोर इंटू फोर दो बार है, तो मैं एक काम करूँगा सिक्सटीन कॉमन ले लूँगा।
और ये है two into four that is eight. तो जैसे मैं सिक्सटीन कॉमन लूँगा तो सिक्सटीन बाहर आएगा तो ट्वेल्व, सिक्सटीन बाहर आके फोर बन जाएगा एंड अंदर क्या बचेगा नाइन और उधर थ्री दैट इज ट्वेल्व, तो बनेगा root twelve. Of course root twelve भी फिर से आगे सिंप्लीफाई किया जा सकता है, ये बन गया एट, चार से कट रहा है, एक्स इक्वल टू चार तिया बारह, आ, ये कितना हो जाएगा two root three and divided by two. तो इसमें से जो नेगेटिव वाला वैल्यू है वो हटाना है, तो फाइनली अपन को मिलेगा three plus two root three by two, ये अपना फाइनली आंसर हो जाएगा, दैट इज दिस वन। इसमें अलग अलग कर देंगे, फर्स्ट आएगा थ्री बाई टू और दूसरा टर्म आएगा root three, three by two का वैल्यू हो गया वन पॉइंट फाइव, तो इसका आंसर फर्स्ट आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम देखिए मैंने होमवर्क लिखा हुआ है, ये होमवर्क है, बिल्कुल आप इसी तरीके से करिएगा। इसको एक्स ले लीजिएगा, इसको एक्स लेके फिर वापस पैटर्न ढूंढना आपको कहाँ से रिपीट हो रहा है, पैटर्न आपका यहाँ से रिपीट हो रहा है, इसको फिर से एक्स ले लीजिएगा, तो बनेगा फोर प्लस ऐसा कुछ बन जाएगा, four plus one divided by five plus one divided by x and that is equal to x, ठीक है। ये सिंप्लीफाई करोगे, एलसीएम वगैरह लोगे, ये फिर से बैक साइड जैसे अभी अपन ने पिछली स्लाइड में देखा था कि QUADRATIC EQUATION बनी थी, वैसे ही यहाँ पे भी एक QUADRATIC EQUATION बनेगी, उस QUADRATIC EQUATION को सोल्व करके रूट्स वगैरह निकाल लें। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब अपन अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। ये अभी तक अपन ने बेसिक टॉपिक चल रहा था, QUADRATIC EQUATION क्या होती है वो देख रहे थे अपन, QUADRATIC EQUATION में आइडेंटिटी लगाया अपन ने, इक्वेशन क्या होती है, रूट्स कैसे निकालते हैं, ठीक है, थोड़ा सा रूट्स और कोफिशिएंट्स के बीच का जो रिलेशन है थोड़ा बहुत पहले भी यूज किया, बट एक्चुअली में अब अपन यहाँ समझने जा रहे हैं कि एक्चुअली में रूट्स और कोफिशिएंट्स के बीच में रिलेशन कैसे निकाला जाता है। तो एक QUADRATIC EQUATION जो होता है उसके अपन दो रूट्स लेते हैं और फैक्टर थ्योरम की हेल्प से अपन उसको ऐसे फैक्टराइज करके लिख सकते हैं कि मान लेते हैं अपन QUADRATIC EQUATION के जो रूट्स है वो अल्फा एंड बीटा है, तो अपन फैक्टर थ्योरम से ऐसे लिख सकते हैं, ये दोनों आपस में बराबर होने चाहिए, तो इन दोनों को मैंने इक्वेट कर दिया, ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का C, A x square minus alpha plus beta times of x plus alpha beta, compare कर दूंगा तो I will get alpha beta is equal to minus का b by a and alpha beta is equal to c by a. ये आता है relation between roots and coefficient quadratic में, ठीक है, ये दोनों आपको याद रखने बहुत काम के होते हैं। सेम इसी तरीके से अगर मेरे पास क्यूबिक इक्वेशन है ए एक्स क्यूब प्लस का बी एक्स स्क्वायर प्लस का सी एक्स प्लस का डी इक्वल टू जीरो, एंड इसके मैंने रूट्स जो है वो ले लिए अल्फा बीटा गामा, ठीक है, तो अगेन रूट्स में जो रिलेशन होगी वो होगी alpha plus beta plus gamma equal to minus b by a अल्फा बीटा प्लस का बीटा गामा प्लस का alpha gamma is equal to C by A, ठीक है। एंड अगली जो आएगी alpha beta gamma equal to minus का डी बाई ए। अब देखो कुछ जगह पे आप देखो माइनस आ रहा है और कुछ जगह पे प्लस आ रहा है। एबीसीडी की वैल्यू की बात नहीं कर रहा हूँ, एबीसीडी की तो जो वैल्यू होगी वो होगी, वो तो मैंने बोली नहीं है, बट एबीसीडी के अलावा आप देखो कुछ जगह पे मैंने प्लस लिखा और कुछ जगह पे माइनस लिखा है। इसका ये मतलब होता है यहाँ प्लस होता है इसके साथ, फिर इसके साथ माइनस होता है, फिर इसके साथ प्लस होता है, फिर इसके साथ माइनस होता है। आप इसको ऐसे याद कर सकते हो, ऑल्टरनेट प्लस माइनस होता है। सेम लॉजिक, इसके साथ प्लस, इसके साथ माइनस आएगा, इसके साथ प्लस आएगा। मतलब जहां जहां सी जाएगा वहां प्लस के साथ जाएगा, जहां जहां बी जाएगा वहां माइनस के साथ जाएगा, जहां जहां डी जाएगा वहां माइनस के साथ। जैसे डी आया तो माइनस एक पहले से एक्स्ट्रा लगा दो, एक तरीके से ये है, ठीक है। ये एक्सप्रेशन बहुत काम के हैं, इन एक्सप्रेशन को आपको ध्यान रखना है क्योंकि ये यूज आएंगे ही आएंगे अपन को, ठीक है। बाकी फैक्टर थ्योरम आप इसमें भी लगा सकते हैं, इवन इनका प्रूफ भी फैक्टर थ्योरम से ही किया जाता है। ए एक्स क्यूब प्लस का बी एक्स स्क्वायर प्लस का सी एक्स प्लस का डी इक्वल टू, मैं इसको इसके रूट्स के टर्म्स में फैक्टराइज कर सकता हूँ, A times x minus alpha, x minus beta and x minus gamma, ठीक है। इनको मल्टीप्लाई करो, एक एक्स क्यूब का टर्म आएगा, एक एक्स स्क्वायर का टर्म आएगा, एक एक्स का आएगा, एक कांस्टेंट आएगा। एक्स स्क्वायर वाले टर्म को कंपेयर करना, एक्स वाले टर्म को कंपेयर करना और कांस्टेंट टर्म को कंपेयर करना, ये तीनों रिलेशन जनरेट हो जाएगी, ठीक है। चलिए अब अपन प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं इस पे relation between roots and coefficients पे, ठीक है। तो अपने पास क्या है, जैसे ये एक प्रॉब्लम है, if A and B are non zero real numbers and P comma R are the roots of the equation, Q comma S are the roots of the equation. इस इक्वेशन के जो रूट्स है वो पी एंड आर है और इस इक्वेशन के जो रूट्स है वो क्यू एंड एस है। एंड आगे चल के अपन को एक रिलेशन दे रखी है one by P, one by Q, one by R, one by S are in A P. ये चार नंबर ए पी में है। तो ठीक है भाई, अपन एक काम करते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस का एट ए एक्स प्लस का two A equal to zero. इसके रूट्स अपने क्या है, P and R, sum of roots that is eight A, product of roots that is two A. देखो मुझे वन बाई पी दे रखा है, ऑब्जर्वेशन कहाँ से, वन बाई पी है तो मेरे को कहीं ना कहीं one by P, one by Q, one by R, one by S type चीजें जनरेट करनी है। मैंने क्या किया, इसको इधर डिवाइड कर दिया। जैसे डिवाइड करूंगा one by R plus one by P हो जाएगा और इधर कितना हो जाएगा डिवाइड करने पे फोर। ये हो गया मेरा इक्वेशन नंबर वन, इसको ध्यान रखना, इसकी जरूरत पड़ेगी। वन बाई पी और वन बाई आर जनरेट कर दिया, दूसरे में हो सकता है one by Q plus one by S generate हो जाएगा। चारों का सम कर दूंगा क्योंकि चार टर्म्स एपी में लेने का तरीका मुझे पता है। इवन आपको अभी यूट्यूब पे आपने एक वीडियो देखा होगा रिसेंटली जिसमें शैलेंद्र सर ने आपको सीक्वेंस सीरीज का रिवीजन करवाया, उसमें आपको बताया गया सिलेक्शन ऑफ टर्म्स। एपी में अगर आपको कभी टर्म सेलेक्ट करनी होती है तो अपन ऐसी टर्म सेलेक्ट कर सकते हैं भाई one by P comma one by Q comma one by R comma one by S.
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सेकंड इक्वेशन क्या है अपनी, एक्स स्क्वायर प्लस का ट्वेल्व बी एक्स प्लस का six b equal to zero. इस इक्वेशन के जो रूट्स अपने वो क्यू एंड एस है, तो क्यू प्लस एस का जो सम आएगा दैट इज माइनस का twelve b and Q S का जो प्रोडक्ट आएगा दैट इज सी सिक्स बी। ये हो गया सम ऑफ रूट्स एंड ये हो गया प्रोडक्ट ऑफ रूट्स। अगेन मुझे one by Q plus one by S type देखना है, तो मैं क्या करूंगा, इस इक्वेशन को इधर डिवाइड कर दूंगा, that is one by S plus one by Q equal to मुझे मिल जाएगा माइनस का टू, एंड इसको मैंने नाम दे दिया सेकेंड। अब एक काम करते हैं, अपन को चार टर्म्स लेनी थी, one by P, one by Q, one by R, one by S, ये ए पी में है। मैंने इनको इस तरीके से अज्यूम कर लिया कि ये capital A minus three D हो गया, ये वाला हो गया capital A minus D, capital A plus D और capital A plus three D. मतलब वन बाई पी का वैल्यू ले लिया मैंने capital A minus three D, one by Q का value capital A minus D, capital A plus capital D, capital A plus capital three D. चारों को ऐड करूंगा। ये फायदा क्या, देखो इसको लेने का फायदा क्या होता है, इसको लेने का फायदा होता है अगर इन चारों का सम दिया जाता है तो उससे क्या होता है, हमेशा डी कैंसिल आउट हो जाता है एंड कैपिटल ए का वैल्यू या जो भी होता है कांस्टेंट उसका वैल्यू पता चल जाता है अपन को। अपन एक काम करते हैं, equation number one plus equation number two को ऐड कर देते हैं, तो लेफ्ट हैंड साइड में अपन को one by P plus one by Q plus one by R plus one by S मिलेगा एंड राइट हैंड साइड में इसकी वैल्यू आ जाएगी टू। मैं यहाँ पे one by P, one by Q, one by R, one by S जो ए पी के टर्म्स जो मैंने एज्यूम किए वो रख देता हूँ। जैसे ही रखूँगा तो मुझे फोर ए बराबर टू यानी कैपिटल ए का वैल्यू मुझे पता चल जाएगा that is one by two. मेरे को देखो प्रॉब्लम थोड़ा सा लेंदी है लेकिन एक्चुअली में है इजी, ठीक है। मुझे स्मॉल ए एंड स्मॉल बी निकालना है। स्मॉल ए एंड स्मॉल बी तब निकलेगा जब अपना ये निकलेगा, ये स्मॉल ए है और ये स्मॉल बी है, यानी मुझे पी क्यू आर एस किसी भी तरीके से निकालने हैं और पी क्यू आर एस तभी निकलेंगे जब आपका capital A and capital D निकलेगा। कैपिटल ए मैंने निकाल लिया, अब मुझे कैपिटल डी का वैल्यू निकालना है, तो मैं एक काम करता हूँ, इसका यूज करता हूँ, ठीक है। इसमें वन बाई आर का मतलब हो गया थर्ड वाला term that is capital A plus D plus one by P का मतलब हो गया फर्स्ट वाला term that is capital A minus का three D and that is equal to four. तो ये बनेगा माइनस का two D equal to four minus का टू इंटू ए, ये टू ए उधर चला जाएगा और ए का वैल्यू कितना है वन बाई टू, तो ये बन जाएगा वन बाई टू। तो माइनस का टू डी जो आएगा वो आएगा फोर माइनस का टू दैट इज सॉरी ये हो जाएगा अपना माइनस का two D equal to four minus का टू ए, तो माइनस का two times of capital D equal to हो जाएगा four minus two into one by two, that is minus का two times of capital D is equal to हो जाएगा थ्री। तो डी का जो वैल्यू आ रहा है वो आएगा माइनस थ्री बाई टू। भाई यहाँ पे अब अपना पूरा सवाल कंप्लीट हो गया।
ठीक है, अपन एक काम करेंगे, capital A and capital D यहाँ रख देंगे। कैपिटल ए का वैल्यू रखो आप इसमें one by two and capital D का वैल्यू रखो आप इसमें माइनस थ्री बाई टू। तो one by two minus three by two का मतलब हो गया plus nine by two, one by two plus nine by two is ten by two, तो इसका वैल्यू हो गया फाइव। अगले की बात करते हैं, one by two plus three by two that is four by two, four by two का वैल्यू कितना हो गया टू। अब आपको एक्चुअली में आगे की वैल्यू ऐसे लिखने की नीड नहीं है क्योंकि ये एपी है और एपी में अपन को पता है डिफरेंस बराबर होता है, तो इन दोनों का डिफरेंस माइनस थ्री आ रहा है, यानी अगला जो टर्म होगा वो अपन इसी कॉमन सेंस से लगा देंगे that is minus one, and इसके जो अगला टर्म होगा दैट इज माइनस का फोर। तो अपन को एक्चुअली में वन बाई पी का वैल्यू पता चल गया that is five, one by Q का वैल्यू पता चल गया that is two, one by R का वैल्यू पता चल गया that is minus one, and one by S का वैल्यू पता चल गया दैट इज माइनस फोर। अपन को ए निकालने हैं, यानी पी और आर का प्रोडक्ट कर देना है that is equal to two A. तो ठीक है भाई, फर्स्ट और थर्ड वाले का प्रोडक्ट करूंगा, one by P into one by R that is minus का फाइव, तो पी इंटू आर का वैल्यू हो गया माइनस वन बाई फाइव, ये टू ए के बराबर है माइनस वन बाई फाइव, तो यहाँ से ए का वैल्यू मुझे मिल जाएगा माइनस का वन बाई टेन। जिस तरीके से मैंने ए का वैल्यू निकाला है उसी तरीके से मैं क्या करूँगा, इसका यूज करके मैं बी का वैल्यू निकालूंगा और ए और बी की जो वैल्यूज आई है उन दोनों का रेसिप्रोकल करके डिफरेंस कर दूंगा। ए की वैल्यू को पहले रखूंगा और बी की वैल्यू को बाद में रखूंगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रॉब्लम है, if P and Q are the real number such that P plus Q equal to three and P to the power four plus Q to the power four equal to three sixty nine. मैंने इसका यूज किया, इसमें मैंने दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर ली, P square plus Q square plus का two P Q equal to nine, तो ये बन जाएगा पी स्क्वायर प्लस का Q square equal to nine minus का टू पी क्यू। ठीक है, मुझे वो यूज करना है, मैंने क्या किया, इसको नंबर वन दे दिया, इसका फिर से दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दिया, तो P to the power four plus Q to the power four plus का two times of P Q का square is equal to eighty one plus का four P square Q square minus का थर्टी सिक्स पी क्यू। ये वैल्यू मुझे पता है तो ये वैल्यू डाल देते हैं भाई थ्री सिक्सटी नाइन, एंड मैंने यहाँ पे क्या किया, पी क्यू को टी ले लिया। ऑफकोर्स ये क्वाड्रेटिक नहीं है बट रिड्यूस इनटू क्वाड्रेटिक है, यानी सब्स्टिट्यूशन करूंगा तो ये कहीं ना कहीं क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट हो जाएगा। Two T square eighty one four T square minus का थर्टी सिक्स टी, तो सबको उधर ले जाते हैं भाई, टू टी स्क्वायर माइनस का thirty six T is equal to, इसमें से ये नंबर सब्ट्रैक्ट करना है, अलग से कर लेते हैं, three six nine eighty one, ये कितना देगा आठ, ये देगा आठ और ये देगा टू, तो ये बनेगा माइनस का two eighty eight equal to zero. Two common ले लो, T square T one forty four equal to zero. इसका मिडिल टर्म स्प्लिट हो रहा होगा, वो मिडिल टर्म स्प्लिट करते एक बार पूरा करके देख लेते क्योंकि इसमें कैलकुलेशन हो सकता है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ फंसेगा। वैसे तो इसका मिडिल टर्म मुझे शायद दिख रहा है, इसमें सोलह इंटू दो से हो जाएगा ये, ठीक है, सोलह इंटू दो से नहीं हो पा रहा। चलिए देखते हैं, वन फोर्टी फोर को ऐसे लिख सकते हैं अपन, ट्वेल्व इंटू ट्वेल्व, तो इसको लिख सकते हैं six into two, six into two, ठीक है, आठ दूनी सोलह, सोलह इंटू दो चौबीस, चौबीस और छः, चौबीस और छः से होगा ये, ठीक है। तो ये ऐसा बनेगा टी स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी फोर टी प्लस का सिक्सटी माइनस का one forty four equal to zero. मतलब मैंने क्या किया, इसका मिडिल टर्म स्प्लिट किया एक तरीके से, फैक्टर्स बना दिए, एक टी माइनस ट्वेंटी फोर का फैक्टर आएगा और एक आएगा टी प्लस सिक्स का फैक्टर इक्वल टू जीरो। तो या तो टी बराबर ट्वेंटी फोर होगा या टी बराबर माइनस सिक्स होगा, चेक करना पड़ेगा कौन सा होगा। टी जो है वो ध्यान रखना पी क्यू है। अब एक्चुअली में देखो यहाँ से पता चलेगा, इसी टाइप का एक और क्वेश्चन आएगा आगे जो आपको मैं होमवर्क दूंगा, पहले बता रहा हूँ, आप इसको अच्छे से समझिएगा ताकि वो क्वेश्चन आपके लिए आसान हो जाएगा। और रिपीटेड क्वेश्चन है ये, बाईस का क्वेश्चन है, वो तेईस का क्वेश्चन है या इक्कीस का होगा। आप देख रहे हो हर साल कहीं ना कहीं पैटर्न बन रहा है, ऐसे ही क्वेश्चन वापस आ रहे हैं, इसीलिए बार बार फोकस किया जा रहा है कि आप पी वाई क्यू जरूर करिए। इस इक्वेशन की हेल्प से मुझे ये पता चलेगा कि इन दोनों में से कौन सी वैल्यू मुझे कंसिडर करनी है। ये पी क्यू के प्रोडक्ट की वैल्यू है, ये P Q equal to twenty four है एंड ये पी क्यू का product equal to minus six है। आप समझ सकते हो ये वाली वैल्यू अपन को हटा दी है। कैसे, जैसे मैं ट्वेंटी फोर रखूंगा तो nine minus forty eight is negative number और left hand side is positive number, that is not possible. लेकिन जैसे ही मैं माइनस सिक्स रखूंगा ये पूरा पॉजिटिव बन जाएगा, एक पॉजिटिव नंबर दूसरे पॉजिटिव नंबर के बराबर हो सकता है, डिपेंड करता है वैल्यूज क्या है उसके ऊपर। तो पी क्यू का प्रोडक्ट जो हो जाएगा वो माइनस सिक्स हो जाएगा एंड पी प्लस क्यू का जो सम है वो कितना है, थ्री। अपन को ये निकालना था, जो वैल्यू निकालनी है वो क्या है, P plus Q divided by P Q and इस पूरे की पावर है माइनस टू। तो पी प्लस क्यू का मतलब हो गया three by minus six and power is minus two. तो ये बन गया भाई माइनस वन बाई टू, यानी one by two, one by two की पावर माइनस टू कितना होता है, टू की पावर टू, दैट इज फोर। देख लीजिए एक बार, है ना। चलिए अगला प्रॉब्लम देखते हैं। आ, अल्फा बीटा इस इक्वेशन के रूट्स हैं एंड बोला है the sum of square of reciprocal of roots of the equation is fifteen. मतलब ये चीज़ बोली है one by alpha square plus one by beta square and that is equal to fifteen. देखो अपन को क्या नहीं पता है, जैसे ये इक्वेशन अपन को पता है, अगर उस इक्वेशन के बारे में बात करूँ तो उस इक्वेशन में सम ऑफ रूट्स हो जाएगा alpha plus beta is equal to minus का lambda by three and product of root that is alpha beta equal to minus one by three. यानी अपन को लेमड़ा नहीं पता, बस लेमड़ा पता चल जाता तो अपना आंसर आता था। और ये तरीका अपन को पता है, ये अपन ने सीखी है, कुछ रिलेशंस होती है जो अल्फा स्क्वायर, अगर alpha plus beta sum of roots and product of roots अगर पता हो तो alpha square plus beta square कैसे निकाला जाता है, alpha cube plus beta cube कैसे निकाला जाता है, alpha to the power four plus beta to the power four कैसे निकाला जाता है, वो सब अपन ने सीखा है, ठीक है। इसको अपन सिंप्लीफाई करते हैं तो ये बनेगा alpha square plus beta square divided by alpha square into beta square equal to fifteen. इसको सिंप्लीफाई करने का एक ही रीजन है, दैट इज वो लेमड़ा निकल जाए अपना कैसे करके। इसके न्यूमरेटर को मैं ऐसे लिख सकता हूँ अल्फा प्लस बीटा के होल स्क्वायर माइनस का two alpha beta divided by alpha beta का square and that value is equal to fifteen.
तो वैल्यूज डालते हैं भाई इसके अंदर, तो ये बनेगा lambda square divided by nine minus plus two by three divided by one by nine. मैं एक काम करता हूँ, डिनोमिनेटर सेम बना लेता हूँ न्यूमरेटर का और डिनोमिनेटर का, ताकि कैंसिल आउट हो जाए। मैंने क्या किया, इसको थ्री से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दी, तो इसका डिनोमिनेटर भी नाइन है और इसका डिनोमिनेटर भी नाइन, तो कट जाएगा, तो बन जाएगा lambda square plus six equal to fifteen, lambda square equal to nine. तो लैम्डा की जो वैल्यू आ रही है, एक वैल्यू थ्री आएगी, एक वैल्यू माइनस थ्री आएगी। अगर आप वैल्यू थ्री लेते हो तो अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू माइनस वन आएगा एंड अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू इसमें वन आएगा। ठीक है, अपन को जो आंसर दिया है इसमें देखो और कोई कंडीशन नहीं दी गई है, ठीक है, कि अपन को कौन सा वैल्यू लेना है, अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू है ना। अल्फा प्लस बीटा मतलब लैम्डा इक्वल टू थ्री भी हो सकता है और lambda equal to minus three भी हो सकता है। अपन एक काम करते हैं, इसकी वैल्यू पे चलते हैं, इसकी वैल्यू निकाल लेते हैं, चेक कर लेते हैं कौन से से मैच कर रही है ऑप्शंस के बराबर, वही आंसर हो जाएगा। तो अपन को जिसकी वैल्यू निकालनी है वो एक्सप्रेशन है सिक्स, ये alpha cube plus beta cube है, तो alpha cube plus beta cube को लिखते हैं अल्फा प्लस बीटा का whole cube minus three alpha beta bracket alpha plus beta and इस पूरे का स्क्वायर है। ठीक है भाई, एक काम करते हैं, इसमें एक बार ये वाला केस ले लेता हूँ मैं, alpha plus beta equal to मैंने वन डाला and alpha beta equal to मैंने कितना डाला इसमें माइनस वन बाई थ्री, ये दोनों वैल्यूज मैंने इसमें सब्सटीट्यूट की। तो सिक्स ब्रैकेट यहाँ वन डाला तो यहाँ वन हो गया, plus three into one by three into one का स्क्वायर, तो ये कट जाएगा, तो ये कट के कितना देगा टू, तो six into four that is twenty four. इससे आंसर मैच कर रहे हैं डेफिनेटली। आप दूसरे वाले से निकाल के देखिए, शायद हो सकता है दूसरे वाले से भी ट्वेंटी फोर ही आ रहा होगा या सेम ही आ रहा होगा। देख लेते एक बार, यहाँ माइनस वन आएगा, ठीक है, यहाँ पे एक माइनस होगा, यहाँ एक माइनस होगा, तीन माइनस होंगे तो माइनस वन सेम ही आएगा, माइनस टू बनेगा अंदर, माइनस टू का स्क्वायर फिर से कितना होगा फोर, फोर का मतलब ट्वेंटी फोर, सेम ही आंसर आना है। The minimum value of sum of square of the roots of the equation, मतलब इसके जो रूट्स हैं वो अपन ले लेते हैं अल्फा बीटा, तो अपन को alpha square plus beta square की मिनिमम वैल्यू पता करनी है, ये अपना प्रॉब्लम है। तो ठीक है भाई, अपन को alpha square plus beta square को लिखना है, तो alpha square plus beta square को सम ऑफ रूट्स का स्क्वायर माइनस का two times product of roots, तो I can write alpha square plus beta square is equal to sum of roots, इसके अंदर कितना हो गया थ्री माइनस ए, इसका स्क्वायर करूंगा माइनस का two times the product of roots, product of roots का मतलब हो गया वन माइनस टू ए, तो finally alpha square plus beta square is equal to हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस का सिक्स ए प्लस का नाइन माइनस का टू प्लस का फोर ए।
Alpha square plus beta square is equal to A square minus का टू ए प्लस का वन प्लस का सिक्स। मतलब मैंने क्या किया, यहाँ पे सेवन आया है, इस सेवन को वन प्लस सिक्स लिख दिया क्योंकि मैं इसका जो मिनिमम वैल्यू है मैं क्वाड्रेटिक के कॉन्सेप्ट से लगवा रहा हूँ, जो मैं आपको रेंज में ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो इस पूरे को मैं परफेक्ट स्क्वायर बना सकता हूँ, alpha square plus beta square is equal to A minus one का स्क्वायर प्लस सिक्स। ये वैल्यू अगेन वही कॉन्सेप्ट, या तो जीरो होगी या पॉजिटिव होगी। मिनिमम कब निकलेगा, जब ये ओवरऑल मिनिमम हो। ओवरऑल मिनिमम कब होगा, ये तो फिक्स है, ये मिनिमम जब होगा, ये मिनिमम कितना हो सकता है, जीरो, तो ओवरऑल मिनिमम क्या हो गया, सिक्स। तो इस पूरे का जो मिनिमम वैल्यू होगा वो सिक्स होगा। तो फाइनल आंसर हो जाएगा अपना सी, ठीक है। चलिए अगला प्रॉब्लम बोल रहा है बी टू कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर्स, इसके जो रूट्स है वो टू कॉन्जिक्यूटिव इंटीजर्स है, तो एक रूट अल्फा ले लिया, अगला रूट क्या ले लूँ मैं, अल्फा प्लस वन। तो यहाँ पे मैं प्रोडक्ट डिफरेंस वाला फंडा लगा देता हूँ। डिफरेंस ऑफ रूट्स जो होगा that is equal to one, and difference of roots का मतलब होता है सम ऑफ रूट्स का square, that is sum of roots का स्क्वायर माइनस का four times the product of roots and इस पूरे का होता है square root and that is equal to one, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सम ऑफ रूट्स रख देना है एंड प्रोडक्ट ऑफ रूट्स देना है, सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो यहाँ रख देंगे भाई माइनस का बी का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, वो कोई फर्क नहीं पड़ रहा उसे, और इस पूरे का square root equal to one. तो यहाँ से मुझे आंसर मिल जाएगा बी स्क्वायर माइनस का four C equal to one. तो मेरा जो आंसर हो जाएगा B square minus four C equal to one, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस इक्वेशन के जो रूट्स है वो अल्फा बीटा है एंड इस इक्वेशन के जो रूट्स है alpha plus h and beta plus h है। तो आप एक चीज देखिए, इस इक्वेशन के रूट्स में जो डिफरेंस आएगा वही आएगा, एंड इस इक्वेशन के जो रूट्स में जो डिफरेंस आएगा वो आएगा alpha plus h minus beta plus h. यानी अगेन वही कॉन्सेप्ट आ गया कि दोनों तरफ मुझे क्या करना है, डिफरेंस ऑफ रूट्स बराबर करना है। डिफरेंस ऑफ रूट्स किसके बराबर होता है, सम ऑफ रूट्स का square, square root of sum of roots क्या हो गया इसमें, माइनस का बी बाई ए का स्क्वायर माइनस का four times the product of roots, ये हो गया एल एच एस। सेम यही तरीका मुझे राइट हैंड साइड में लगाना है। सम ऑफ रूट्स का स्क्वायर that is minus का क्यू बाई पी का स्क्वायर माइनस का four times the product of roots. Simplify करूंगा तो ये बनेगा बी स्क्वायर माइनस का four A C with square root divided by A. यहाँ बनेगा मुझे क्यू स्क्वायर माइनस का four P R divided by P. अब ये जो न्यूमरेटर लिखे हुए हैं इन दोनों के, वो root D one and D two है। डी वन का मतलब डिस्क्रिमिनेंट, तो D one divided by D two का जो वैल्यू आ जाएगा वो आ जाएगा A square by P square. कैसे किया समझ आ गया? ये रूट डी वन है, ये रूट डी टू है, रूट डी टू को इधर ले गया, स्मॉल ए उधर ले गया और दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दी। तो अपन से D one by D two का रेशियो पूछा है, D one by D two का रेशियो क्या हो जाएगा, A square by P square.
चलिए अगला कॉन्सेप्ट देखते हैं, फॉर्मेशन ऑफ QUADRATIC EQUATION। अगर मान लो जैसे मैंने एक बहुत पहले प्रॉब्लम ली थी, याद करिए, जिसमें मैंने आपको बताया भी था कि भाई दो बच्चे हैं एक्स एंड वाई, एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं, गलती से उसने गलत डेटा रीड कर लिया तो QUADRATIC EQUATION गलत लिख ली एंड उसके जो सॉल्यूशन है वो उसने गलत निकाल दिए। इसमें वही बता रहा है कि फॉर्मेशन कैसे की जाती है क्वाड्रेटिक। वहाँ मैंने फॉर्मेशन की थी भाई फैक्टर्स से, x minus alpha into x minus beta को ऐसे करके x minus alpha into x minus beta, ये फैक्टर्स है किसी क्वाड्रेटिक के, तो अगर इन फैक्टर्स को आपस में मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे QUADRATIC EQUATION मिल जाएगी, that is x square minus alpha plus beta times of x and alpha beta equal to zero. ये वो क्वाड्रेटिक है जिसके रूट्स अल्फा एंड बीटा होंगे। अपन ने इसको यहाँ पे दूसरे वे में लिखा है बस, और यही एक्चुअली में ईजी वे होता है कंपेयर टू दिस वन, ठीक है। इसको ऐसे लिख सकते हैं x square minus sum of roots x plus product of roots. मतलब आपको अगर कभी कोई भी QUADRATIC EQUATION निकालनी है तो आपको बेसिकली उसका सम ऑफ रूट्स चाहिए एंड उसका प्रोडक्ट ऑफ रूट्स चाहिए। अगर sum of roots and product of roots अपन को पता चल जाएंगे तो अपन यहाँ सब्स्टिट्यूट कर देंगे, अपना वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब इस पे कुछ प्रॉब्लम्स देखते हैं। जैसे ये प्रॉब्लम है, ये देखिए बिल्कुल वैसा ही आ गया जैसा मैंने अभी बोला था कि sum of roots and product, ये पी प्लस क्यू वाला जो अभी पीछे एक प्रॉब्लम आया था ना जिसमें मैंने बोला था 2022 का आया था, वो पी प्लस क्यू का वैल्यू दे रखा था, पी की पावर फोर प्लस क्यू की पावर फोर का वैल्यू शायद 369 था और यहाँ पे 3 था। तो मुझे वो इक्वेशन पता करनी है जिसके रूट्स पी एंड क्यू है। तो मेरे पास पी प्लस क्यू तो दे ही रखा है, सम ऑफ रूट्स दे रखा है, मुझे पी इंटू क्यू का प्रोडक्ट निकालना है। सेम लॉजिक, इसका अपन स्क्वायरिंग करेंगे, that is P square plus का Q square equal to four minus का टू पी क्यू। ये जो लेफ्ट हैंड साइड में टू ए बी था उसको मैं राइट हैंड साइड ले गया। अगेन फिर से अपन इसका फिर से स्क्वायरिंग करेंगे, P to the power four Q to the power four plus two times of P Q का square is equal to sixteen four P square Q square minus का सिक्सटीन पी क्यू। इसका वैल्यू दे रखा है two seventy two, two seventy two plus two T square. ये टी कहाँ से आ गया, पी क्यू को अपन सब्स्टिट्यूट कर लेते हैं टी, क्योंकि ये टी के टर्म्स में क्वाड्रेटिक है। सिक्सटीन प्लस का फोर टी स्क्वायर माइनस का सोलह टी, ठीक है। तो बनेगा फोर टी स्क्वायर, सॉरी दो कम हो जाएंगे, इस टू सेवेंटी टू प्लस का टू टी स्क्वायर। तो मैं जैसे ही राइट हैंड साइड लेके जाऊंगा दो वैल्यूज कम हो जाएगी, that is two T square minus का सिक्सटीन टी, एंड ये इसमें से कम करेंगे तो ये कितना आएगा two seventy two minus sixteen, कितना हो जाएगा ये छः, ये छः गया तो पाँच, two fifty six equal to zero, ठीक है। ये QUADRATIC EQUATION है, that is T square minus का एट टी, दो कम दो, दो चार, इस QUADRATIC EQUATION को सिंप्लीफाई करना है, जो कि आप खुद से करेंगे। तो t की दो वैल्यू आएगी, एक वैल्यू यहाँ रखोगे तो ये सेटिस्फाई नहीं करेगा, कैसे, ये नेगेटिव हो जाएगा, ये पॉजिटिव है, और जो दूसरी t की वैल्यू होगी वो हो जाएगा पी क्यू का प्रोडक्ट। आप देखिए इसका शायद रूट जो आ रहा है, इसका मिडिल टर्म जो स्प्लिट हो रहा होगा वो ऐसे हो रहा होगा t square minus sixteen t plus eighty में माइनस वन ट्वेंटी एट। तो साफ साफ बोल दूँ मैं यहाँ से, एक टी बराबर सिक्सटीन आ रहा है एंड एक टी बराबर माइनस एट आ रहा है, ठीक है। हम्म, हाँ ठीक है, तो बस इसको सोल्व कर लीजिए, आंसर आ जाएगा वहाँ से, ठीक है। चलिए अगला प्रॉब्लम। अब जैसे ये जो प्रॉब्लम है ये एक्चुअल में नॉर्मल इक्वेशंस का प्रॉब्लम है, A square plus B square plus C square, A cube plus B cube plus C cube, उस टाइप की इक्वेशंस का प्रॉब्लम है ये, ठीक है। आपको तीन इक्वेशन दे रखी है, A plus B plus C का सम दे रखा है, A B plus B C plus C A दे रखा है और ये दे रखा है, और आपसे वो पूछी है। तो मैं क्या कर रहा हूँ भाई, थोड़ा सा नोटेशन सिंपल रख रहा हूँ। इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ summation of A equal to one, इसको मैंने लिख दिया summation of A B equal to two and that is A B C equal to three. मैंने क्या किया, A plus B plus C का स्क्वायर कर लिया, तो ये बनेगा summation of A square plus two times summation of A B. तो ये वैल्यू मुझे पता है one is equal to summation of A square plus two into two, summation of A square का वैल्यू आ जाएगा माइनस थ्री, यानी मुझे मिल गए A square plus B square plus C square का वैल्यू माइनस थ्री। मुझे याद है ये एक बच्चा मेरे पास ये प्रॉब्लम लेके आया था, ऑफकोर्स उसने ये कर लिया था, उसको एक डाउट आया था कि सर ये नेगेटिव कैसे हो सकता है, A plus A square plus B square plus C square तो पॉजिटिव होंगे या जीरो हो सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, बट इन तीनों का सम नेगेटिव कैसे आ सकता है। देखो इस पूरी प्रॉब्लम में उसने कहीं पे भी मेंशन नहीं किया कि ए बी सी आपके रियल है, एंड आपको पता है कि इमेजिनरी नंबर्स में ऐसा पॉसिबल है कि स्क्वायर करने पे जो वैल्यू है वो नेगेटिव आ सकती है। तो ऑब्वियस सी बात है इस प्रॉब्लम में ए बी सी में से कोई ना कोई वैल्यू अपनी नेगेटिव होनी पड़ेगी, इमेजिनरी होनी पड़ेगी, तभी ये कंडीशन पॉसिबल है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब फिर से ये इक्वेशन पकड़ी मैंने और इसके दोनों तरफ फिर से मैंने स्क्वायरिंग कर दी, तो इसके दोनों तरफ स्क्वायरिंग करूंगा तो A square plus B square plus C square का square that is equal to A to the power four summation two times, इसको पूरा लिख देता हूँ मैं, ठीक है, टू टाइम्स यहाँ जो आएगा वो पूरा लिख देता हूँ क्योंकि थोड़ा सा कैलकुलेटिव आएगा, A square B square plus का B square C square plus का ए स्क्वायर सी स्क्वायर, ऐसा कुछ आएगा। ये वैल्यू मुझे पता है दैट इज माइनस थ्री, तो यहाँ स्क्वायर करूंगा नाइन, ये निकालना है मुझे summation of A to the power four plus का टू टाइम्स, अच्छा इसको भी शॉर्ट बना सकता हूँ मैं, चलो इसको मैं लिख देता हूँ summation of A square B square, यानी दो दो के स्क्वायर्स का सम लेके चलना है, ठीक है, दो दो के स्क्वायर टर्म पकड़नी है, प्रोडक्ट करना है, फिर उनका सम करना है। अब मुझे ये वैल्यू निकालनी है, बट उसके लिए मेरे लिए ज़रूरी है कि पहले मैं ये वैल्यू फाइंड कर लूँ, मुझे ये वैल्यू पहले फाइंड करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे अपन फाइंड कर सकते हैं कैसे, A B plus B C plus C A, इसका अपन स्क्वायर कर लेते हैं, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो summation of a square b square आएगा पहली टर्म, टू टाइम्स आप इनका मल्टीप्लाई करोगे तो ये बनेगा a b square c plus का a b c square plus का ए स्क्वायर बी सी। ये वैल्यू मुझे पता है, दैट इज टू, स्क्वायर करूंगा तो four is equal to summation of a square b square plus two, इसमें से पूरे में से ए बी सी कॉमन आ सकता है, तो ए बी सी कॉमन लूंगा तो बाहर कितना हो जाएगा थ्री, और अंदर क्या बचेगा a plus b plus c, जिसकी वैल्यू कितनी है वन। तो इसकी जो वैल्यू मुझे पता चल गई that is summation a square b square की वैल्यू माइनस का टू, ये वैल्यू मैं यहाँ रख देता हूँ, तो nine is equal to summation a to the power four plus four, sorry minus four, तो summation of a to the power four बराबर कितना हो जाएगा थर्टीन। चलिए अगला problem, find sum of all the real roots of the equation. ठीक है, ये रियल रूट्स जो भी इसके आएंगे उनके सारी वैल्यूज़ का सम करना है। अब ये जेई में क्वेश्चन आया हुआ है, आप देखिएगा कितना इजी क्वेश्चन है। ये वैल्यू भी अपन जीरो के बराबर कर देते तो ए की पावर टू एक्स माइनस का फोर इक्वल टू जीरो, यानी ए की पावर में two x equal to four हो गया, तो two x equal to l n four, दोनों तरफ लॉग ले लेंगे, x equal to one by two l n four, यानी x equal to l n two. Log की प्रॉपर्टीज, ये जो वैल्यू होती है ये अंदर चली जाती है, अपन को पता है। ठीक है, उसकी बात करते हैं तो वो है six e to the power two x minus का five e to the power x plus one equal to zero. इसमें मैंने e to the power x equal to t ले लिया, this is sixty square minus का फाइव टी प्लस का one equal to zero, three t minus one middle term factorise कर लेंगे, two t minus one equal to zero. तो टी यानी ई की पावर एक्स का वैल्यू या तो वन बाई थ्री हो गया एक, एंड दूसरा ई की पावर एक्स का value one by two, x का वैल्यू हो गया l n one by three and इधर से एक्स का वैल्यू आ गया l n one by two. उसने बोला है कि जितने भी आपके रियल रूट्स आ रहे हैं उन सारे रियल रूट्स का अपन को क्या करना है, सम करना है। तो एक काम करते हैं, तीन वैल्यूज आ रहे हैं और इन तीनों वैल्यूज का क्या करते हैं, सम। तो इनका जैसे ही सम करूंगा, sum will be l n two plus l n one by two plus l n one by three. L N का एक कॉन्सेप्ट होता है, उस कॉन्सेप्ट को यूज कर लेते हैं। क्या कॉन्सेप्ट होता है कि अगर टर्म्स एडिशन में लिखी हुई है तो जो अंदर का जो इनपुट होता है वो आपस में प्रोडक्ट में चला जाता है। L n a plus l n b can be written as l n a b. तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ two into one by two into one by three. तो फाइनली इसका जो आंसर आ जाएगा l n one by three आ जाएगा, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा। और l n one by three को मैं माइनस एल एन थ्री भी बोल सकता हूँ, क्योंकि आंसर अपन को माइनस एल एन थ्री दे रखा है, that is B for Bombay. ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने ये वाला प्रॉब्लम ट्राई किया होगा, चलिए अब इसको डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, बोल रहा है कि भाई this sum of, if this sum of all the roots of the equation is that log P base e, तो पी का वैल्यू क्या है? तो ठीक है भाई, ये कुछ वैसा ही दिख रहा है कि ई की पावर एक्स को टी लेंगे, सब्स्टिट्यूशन लेंगे तो उसके बाद ये क्यूबिक में कन्वर्ट हो जाएगा या क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अपन एक काम करते हैं, ई की पावर एक्स को टी ले लेते हैं इसमें, तो ये बनेगा टी स्क्वायर माइनस का इलेवन टी माइनस का forty five by T plus का eighty one by two equal to zero. मैंने एलसीएम ले लिया तो T cube eleven T square plus eighty one by two T minus का forty five equal to zero. अब देखो ये प्रॉब्लम बहुत आसान है बच्चों को, एक्चुअली में इसमें तरीके पे बहुत कुछ निर्भर करता है कि आपने इस प्रॉब्लम को ट्राई कैसे किया है। आपसे पूछा है भाई इसके जो इतने भी वैल्यूज आएंगे एक्स की जो इसको सेटिस्फाई कर रहे होंगे उनका सम निकालना है। यहाँ से जो वैल्यूज आएंगे वो टी के आएंगे, तो टी के मैंने जो वैल्यूज निकाले, मान लिए मैंने कि इसके तीन रूट्स हैं और तीनों रूट्स का जो प्रोडक्ट है वही आया। टी में प्रोडक्ट क्यों लिया? क्योंकि टी बराबर ई की पावर एक्स है, तो अगर टी के प्रोडक्ट करूंगा तो ई की पावर एक्स में ई की पावर में सम में चला जाएगा। मतलब ये चीज़ कि T one equal to E की power x one, T two is equal to E की power x two, T three is equal to E की power x three, and product अगर अपन करते हैं T one into T two into T three, तो ये बन जाएगा ई की पावर में x one plus x two plus x three. And इस प्रॉब्लम में अपन से जो पूछा गया है भाई वो यही पूछा गया है कि x one plus x two plus x three का सम क्या है। तो एक काम करते हैं यहाँ रिप्लेस कर देते हैं ई की power x one plus x two plus x three and that is equal to forty five. Log ले लेते हैं दोनों तरफ बेस ई, तो x one plus x two plus x three that is equal to L N forty five. तो फाइनली इसका आंसर क्या आ जाएगा फोर्टी फाइव। ठीक है, चलिए अगला प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। ठीक है, अगले में क्या है, अब अपन थ्योरी देख रहे हैं। अभी अपन ने जितने भी QUADRATIC EQUATIONS देखी वो सारी वो वाली QUADRATIC EQUATIONS थी जिनके रियल रूट्स थे। अब अपन देख रहे हैं कि भाई वो वाली QUADRATIC EQUATION जिसके इमेजिनरी रूट्स भी आते हैं। तो ऐसा पॉसिबल होता है, ये सब डिस्क्रिमिनेंट पे डिपेंड करता है कि अगर किसी QUADRATIC EQUATION का डिस्क्रिमिनेंट का वैल्यू नेगेटिव होता है तो उसके पॉजिटिव रूट, नेगेटिव रूट्स मतलब इमेजिनरी रूट्स हो सकते हैं। ये यहाँ पे देखो मैं इसकी थ्योरी बता देता हूँ आपको। ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी इक्वल टू जीरो, इसके तीन केस बनते हैं। ठीक है, पहला केस जब होता है d greater than zero, d equal to zero and d less than zero. जो डी होता है वो होता है डिस्क्रिमिनेंट, एंड ये जो डी होता है ये बराबर होता है b square minus four A C, यानी इसकी वैल्यू के ऊपर डिपेंड कर रहा है कि इसकी वैल्यू पॉजिटिव होगी, नेगेटिव होगी या जीरो होगी। अगर इसकी वैल्यू पॉजिटिव होती है तो अपन बोलते हैं रियल एंड डिस्टिंक्ट या डिफरेंट रूट्स। उस क्वाड्रेटिक के रियल रूट्स होंगे और डिस्टिंक्ट होंगे, अलग-अलग होंगे। अगर d इक्वल टू जीरो होता है तो अपन बोलते हैं इक्वल एंड रियल रूट्स, और अगर d लेस देन जीरो होता है अपन बोलते हैं इमेजिनरी रूट्स।
इमेजिनरी रूट्स का मतलब हो गया कि कॉम्प्लेक्स नंबर, ठीक है। हम आपको कॉम्प्लेक्स नंबर भी पढ़ाएँगे शॉर्ट वीडियो, शॉर्ट वीडियोस में ही, ठीक है। तो जैसे ये एग्जांपल है, जैसे देखो मैंने लैंग्वेज लिखी, for a quadratic equation defined over real coefficient the non real roots will always occur in conjugate pair. मतलब ये हो गया कि अगर मान लो कोई QUADRATIC EQUATION है जिसके नॉन रियल रूट्स है यानी इमेजिनरी रूट्स है, तो उसके जो रूट्स हमेशा अकर होंगे वो पेयर में अकर होंगे। कॉन्जुगेट पेयर का मतलब होता है अगर एक root alpha plus iota beta है तो दूसरी root alpha minus iota beta होगी। या यहाँ पे देखो इस इक्वेशन की बात करता हूँ मैं, इसके रूट्स निकाल लेते हैं भाई, एक्स इक्वल टू माइनस का two plus minus root over b square that is four minus four a c that is sixteen divided by two. तो एक्स इक्वल टू माइनस का two plus minus root twelve iota, ये रूट ट्वेल्व हो गया, माइनस बाहर कर लिया तो हो गया माइनस रूट के अंदर वन होता है, तो ये चीज़ किसके बराबर लेते हैं अपन, आयोटा बाई टू। तो यहाँ पे आगे चल के देखेंगे एक्स इक्वल टू माइनस का वन, ये टू रूट थ्री हो गया, टू रूट थ्री से कट जाएगा, that is plus minus root three iota. अब आप यहाँ पे एक चीज़ ऑब्जर्व करिए, जो आपके रूट्स आ रहे हैं वो कुछ इस तरीके के आ रहे हैं, एक रूट आ रहा है माइनस का one plus root three iota और एक रूट आ रहा है माइनस का वन माइनस का रूट थ्री आयोटा। कॉन्जुगेट का मतलब होता है कि भाई जो आयोटा वाला टर्म होता है, आयोटा वाला जो पार्ट होता है, उस पार्ट के आगे साइन चेंज हो जाए बस। ये ओरिजिनल अगर कोई कॉम्प्लेक्स नंबर है तो इसके कॉन्जुगेट का मतलब हो गया कि यहाँ पे जो प्लस लिखा हुआ है उस प्लस की जगह क्या हो जाएगा, माइनस, या ये अगर कॉम्प्लेक्स नंबर है तो इसके कॉन्जुगेट का मतलब हो गया माइनस की जगह क्या हो जाएगा, प्लस। बट ये तभी पॉसिबल है जब कोफिशिएंट्स कैसे हो, रियल हो। जैसे इस क्वेश्चन में मैंने एक और एग्जांपल लिया, इस क्वेश्चन में अगर आप इसके रूट्स निकालोगे तो बिल्कुल भी ये पैटर्न फॉलो नहीं करेंगे, अलग हो जाएँगे। क्यों? क्योंकि कॉन्जुगेट के पेयर में अकर नहीं करते, कॉन्जुगेट के पेयर में तभी अकर करते हैं जब कोफिशिएंट्स आपके रियल हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। <coughs> अब जैसे ये बोला है form a quadratic equation with real real coefficient whose roots are this. एक QUADRATIC EQUATION बतानी है <coughs> एंड जिसके कोफिशिएंट जो होंगे वो रियल होंगे और उसका रूट्स ही होगा, यानी अल्फा का वैल्यू हो गया टू माइनस थ्री आयोटा, तो डेफिनेटली बीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा, कॉन्जुगेट की वजह से टू प्लस थ्री आयोटा। अब मैं यहाँ पे लगा दूँगा sum of roots that is four, product of roots that is four plus nine thirteen. तो मुझे सम ऑफ रूट्स पता चल गया, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स पता चल गया। अभी जस्ट अपन ने थोड़ी देर पहले पढ़ा था formation of quadratic equation, that is x square minus sum of roots plus product of roots equal to zero will be the quadratic whose roots are alpha and beta. ये वो क्वाड्रेटिक है जिसके roots three plus iota and three minus two plus three iota and two minus three iota उसके रूट्स होंगे।
ये वो क्वाड्रेटिक है, ठीक है। ये मैंने कैसे निकाला देखो एक बार बता देता हूँ, हो सकता है कुछ बच्चों को डाउट्स आ रहा होगा कि सर इनको मल्टीप्लाई कैसे कर दिया आपने। Two plus three iota into two minus three iota का मल्टीप्लाई करोगे तो A square minus B square, ये स्क्वायर हो गया, माइनस बी स्क्वायर का मतलब हो गया नाइन आयोटा स्क्वायर, एंड अपन को पता है आयोटा स्क्वायर का वैल्यू कितना होता है माइनस वन, तो ये four plus nine that is thirteen, वहाँ से मैंने डायरेक्ट लिख दिया था, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, ये दोबारा पढ़ते हो आप लोग कॉम्प्लेक्स नंबर में क्यूब रूट ऑफ यूनिटी, और इस पे आपने पी वाई क्यूज़ देखे होंगे, जैसे मैंने पी वाई क्यूज़ कुछ तो लिए हैं इसमें, ऐसी बात नहीं है डिस्कस करने के लिए, कुछ पी वाई क्यूज़ ले नहीं पाए होंगे क्योंकि बहुत सारे पी वाई क्यूज़ हैं, वो आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप देखेंगे क्यूब रूट ऑफ यूनिटी पे भी अच्छे खासे क्वेश्चन है। क्यूब रूट ऑफ यूनिटी का मतलब क्या है, यूनिटी का मतलब वन होता है, इसकी पावर अगर मैं वन बाई थ्रू कर दूँ तो इसके क्या क्या वैल्यूज पॉसिबल है, एक्स की जो वैल्यूज होंगी जो इसको सेटिस्फाई करेगी वो कहलाती है रूट्स ऑफ यूनिटी, और उनको मैंने एक्स के बराबर ले लिया, ठीक है। तो इसको सिंप्लीफाई करते हैं भाई, तो x cube equal to one हो गया, I can write x cube minus one equal to zero, ठीक है। तो ये बन जाएगा x minus one x square plus x plus one equal to zero, okay. इसके जो रूट्स हो गए एक्स बराबर वन हो गया, और ये एक क्वाड्रेटिक बन गई जिसका मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं हो रहा, तो अपन एक काम करेंगे इसके भी रूट्स निकालेंगे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगा के, minus one plus minus root three iota by two. तो फाइनली मैं यहाँ पे क्या बोल रहा हूँ वो समझिएगा, x cube minus one equal to zero के तीन रूट्स होते हैं, एक होता है एक्स बराबर वन, एक होता है एक्स बराबर minus one plus root three iota by two, और एक होता है x equal to minus one minus root three iota by two. बहुत काम की वैल्यूज है और बहुत काम का टॉपिक है ये, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक रिप्रेजेंटेशन आता है कि इनमें से दोनों में से एक वैल्यू को अपन ओमेगा बोलते हैं। Omega is the cube root of unity, अगर मेंशन्ड है वहां पे तो ओमेगा को आप क्यूब रूट ऑफ यूनिटी लेना। इन दोनों में से किसी एक को ओमेगा ले लेते हैं, ये वैसा का वैसा ही रहेगा एक्स इक्वल टू वन। मान लेता हूँ मैंने इसको ओमेगा ले लिया तो डेफिनेटली जो दूसरा होता है वो ओमेगा स्क्वायर हो जाता है। आप इसका अगर स्क्वायर करोगे तो ये जनरेट हो जाएगा, या अगर आप इसको ओमेगा लोगे तो ये स्क्वायर करने पे ये जनरेट हो जाएगा। मतलब ये चीज़ मैं एक करके बता देता हूँ, minus one plus root three iota by two, और इसका मैंने स्क्वायर कर दिया, ये मैंने ओमेगा का स्क्वायर किया। चेक करने के लिए क्या वो आ रहा है क्या, तो आप देखो डिनोमिनेटर कितना हो जाएगा आपका फोर, ठीक है। यहाँ बन गया ए माइनस बी का whole square, A square that is three iota square plus का बी स्क्वायर माइनस का टू ए बी, ये कुछ ऐसा आएगा। थ्री आयोटा स्क्वायर का मतलब कितना हो गया, माइनस का three, minus three plus one is minus का टू, माइनस का two root three iota by four. मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ माइनस का वन माइनस का root three iota by two.
अब चेक करिए, ओमेगा स्क्वायर का मतलब ये आ गया। अगर ये ओमेगा था तो वो वाला ओमेगा स्क्वायर हो गया, अगर वो ओमेगा है तो ये वाला ओमेगा स्क्वायर। आपको ये वैल्यू याद रखनी है, चाहे कोई सा भी एक रिजल्ट याद रखना बहुत ज़रूरी है। आप इवन चाहो तो ये क्वाड्रेटिक ध्यान रखते हो तो इसके जो रूट्स होते हैं उनको अपन ओमेगा एंड ओमेगा स्क्वायर बोलते हैं, ठीक है, जरूरत पड़ेगी उनकी। अब एक्चुअली में क्या होता है, इनकी कुछ कुछ प्रॉपर्टीज भी होती है ओमेगा एंड ओमेगा स्क्वायर की। जैसे एक्स क्यूब माइनस वन है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ x minus one, x minus omega and x minus omega square. ये तो पहली प्रॉपर्टी हो गई, फैक्टर थ्योरम, ठीक है। मैंने इसमें क्या कर दिया भाई कि फैक्टर्स बना दिए तीनों रूट्स के, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसके अंदर x की जगह माइनस एक्स रख दे रहा हूँ इसमें दोनों तरफ। तो जैसे x की जगह माइनस एक्स रखूंगा तो यहाँ से माइनस कॉमन आ जाएगा, एक्स क्यूब प्लस वन हो जाएगा, ये बन जाएगा एक्स प्लस वन, ये बन जाएगा एक्स प्लस ओमेगा और ये बन जाएगा एक्स प्लस ओमेगा स्क्वायर, और बाहर एक माइनस आ जाएगा। यहाँ minus x minus one, minus x minus omega, minus x minus omega square, तीन माइनस है, कॉमन ले लूंगा, एक बच जाएगा, ये कट जाएगा। यहाँ से एक्चुअली मैं करने क्या जा रहा हूँ, मैं एक्स क्यूब प्लस वन के आपको सॉल्यूशन बता रहा हूँ। प्रॉब्लम ऐसा होता है कि भाई ओमेगा के टर्म्स में आपको other equations, cube root of unity नहीं, अदर इक्वेशंस के भी सॉल्यूशन निकालने हैं। जैसे मैंने यहाँ से सॉल्यूशन निकाला एक्स बराबर माइनस वन, एक्स बराबर माइनस ओमेगा एंड एक्स बराबर माइनस ओमेगा स्क्वायर। ये किसके सॉल्यूशन है, ये इसके सॉल्यूशन है x cube plus one equal to zero के। इसको अगर मैं बोलूँ तो cube root of minus one है। Cube root of minus one के अगर सॉल्यूशन आप निकालोगे तो तीन वैल्यूज आएगी, एक माइनस वन आएगी, एक माइनस ओमेगा आएगा, एक माइनस ओमेगा स्क्वायर आएगा। ओमेगा एंड ओमेगा स्क्वायर के टर्म्स में लिखना चाह रहा हूँ। ये पहला प्रॉपर्टी था अपना। रिमेनिंग प्रॉपर्टीज देखो मैं यहाँ बताता हूँ। सेकंड जो प्रॉपर्टी होगा one plus omega plus omega square का जो सम आएगा वो हमेशा जीरो होगा। मतलब आप इन तीनों रूट्स का अगर एडिशन करोगे तो वो वैल्यू आएगी जीरो। देखो कैसे, one minus one by two plus root three iota by two, minus one by two minus root three iota by two plus root three iota by two minus root three iota by two cut जाएगा, माइनस वन बाई टू और माइनस वन बाई टू मिलके माइनस वन हो जाएगा and minus one and plus one मिलके कितना हो जाएगा जीरो। थर्ड जो प्रॉपर्टी आती है वो आती है ओमेगा क्यूब का जो वैल्यू होता है वो वन होता है। ओमेगा क्यूब का मतलब हो गया ओमेगा इंटू ओमेगा स्क्वायर, इन दोनों का प्रोडक्ट। ये ओमेगा लिया था मैंने एंड ये मैंने ओमेगा स्क्वायर लिया था, उल्टा वो ओमेगा लोगे तो ये ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा। इन दोनों के जो प्रोडक्ट का वैल्यू आता है वो हमेशा वन होता है। दोनों प्रॉपर्टीज बहुत काम की है। आगे जो मैं कुछ प्रॉब्लम्स लेने वाला हूँ इस क्यूब रूट ऑफ यूनि पे बे, यूनिटी पे बेस्ड, आप चेक करिएगा उनमें ये दोनों प्रॉपर्टीज अच्छे से यूटिलाइज हो रही है। लास्ट वाली प्रॉपर्टी का भी देखो मैं आपको प्रूफ दे रहा हूँ, मैं प्रूफ आपका इधर कर रहा हूँ, ठीक है। मैंने क्या किया, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, ओमेगा क्यूब इक्वल टू एक वैल्यू है root three iota minus one by two, ठीक है, और एक वैल्यू है minus root three iota minus one by two, ऐसे कुछ है। तो एक a plus b a minus b है, तो ओमेगा क्यूब बराबर क्या हो जाएगा, रूट थ्री आयोटा का स्क्वायर ठीक है, माइनस वन का स्क्वायर डिवाइडेड बाई फोर, ठीक है। और यहाँ से मैंने माइनस कॉमन ले लिया तो एक माइनस ध्यान रखना मेरे पास बाहर भी है, ठीक है। तो omega cube equal to minus बाहर है, ये बन जाएगा माइनस का थ्री माइनस का वन डिवाइडेड बाई फोर। तो आप चेक करिए ये वैल्यू माइनस वन आ रही है, माइनस फोर बाई फोर, और बाहर एक माइनस है तो मिलके फाइनली कितना हो जाएगा प्लस वन, यानी ओमेगा क्यूब का वैल्यू कितना आएगा प्लस वन, ठीक है। चलिए इस पे बेस्ट कुछ सवाल करते हैं, ठीक है। ये फर्स्ट प्रॉब्लम है, आप इसको ट्राई करिए, दो मिनट लीजिए, फिर मैं डिस्कस करता हूँ इसको। चलिए डिस्कस करते हैं, ठीक है। इसने बोला है कि भाई इस इक्वेशन के रूट जो है वो अल्फा है, देन ये पूरा का पूरा जो एक्सप्रेशन है अल्फा की power one zero one, one zero one zero double one, two zero double two, three zero double three, ये इनमें से किसके बराबर है, अल्फा के टर्म्स में ही लाना है या कांस्टेंट भी आ सकता है। तो ठीक है भाई, पहले तो मैं एक काम करता हूँ, इस इक्वेशन के रूट देख लेता हूँ। तो मैंने क्या किया, इसमें पुट कर दिया x square equal to one, ठीक है, x square equal to T, तो ये बनेगा टी स्क्वायर प्लस का टी प्लस का वन इक्वल टू जी, यानी ये तो लास्ट वाले जैसा ही बन गया, ठीक है। लास्ट वाला मतलब ये वाला एक्सप्रेशन, ये वाला कुछ हद तक यही बन गया, ये एक्स के टर्म्स में और वो टी के टर्म्स में, तो यानी उसके जो रूट्स आएंगे वो हो जाएंगे मेरे ओमेगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं जो टी की वैल्यू निकालता हूँ वो टी की वैल्यू मेरी आ जाएगी माइनस का one plus minus root three iota by two, यानी एक्स स्क्वायर जो हो जाएगा वो हो जाएगा माइनस ओमेगा, एक्स स्क्वायर जो हो जाएगा वो हो जाएगा अपना ओमेगा के बराबर, ठीक है। यानी जो अल्फा है वो एक्चुअली में मेरा हो गया ओमेगा, ठीक है। एक्स स्क्वायर का मतलब समझ रहे हो ना। तो चलिए इसको कंप्लीट करते हैं अपन। अल्फा की power one zero double one plus alpha की power two zero double two minus alpha की पावर, मतलब ये हो गया कि alpha square that is equal to omega, मैं अल्फा स्क्वायर की जगह ओमेगा डाल दूंगा, ठीक है। एंड अल्फा की पावर थ्री जीरो क्या है डबल थ्री, ठीक है। तो तोड़ते हैं इसको भाई, अल्फा अलग कर दिया, अल्फा की power one zero one zero, alpha square की power one zero one one minus alpha अलग कर लिया, अल्फा की पावर स्क्वायर की पावर, ठीक है, ये अल्फा की पावर ही ले लेता हूँ अभी तो, एक लाइन और बढ़ेगी, कोई नहीं कर लेंगे अपन। अल्फा की पावर हो जाएगा थ्री जीरो थ्री टू, ठीक है, यहाँ तक। चलिए सिंप्लीफाई करते हैं, ये अल्फा इंटू, इसको मैं अल्फा स्क्वायर के टर्म्स में लिखना चाह रहा हूँ, अल्फा इसकी की पावर यानी दो से मल्टीप्लाई करने पे फाइव जीरो फाइव प्लस ये अल्फा स्क्वायर का अल्फा स्क्वायर ही रहेगा, बाद में एक साथ रख देंगे, one zero double one minus alpha, इसको भी मैं अल्फा स्क्वायर के टर्म्स में लिखना चाह रहा हूँ तो अल्फा स्क्वायर, ठीक है। तो ये दो एकम दो, दो पंजा दस, दो एकम दो, दो छः बारह, है ना, ये हो जाएगा। अल्फा स्क्वायर की जगह क्या डाल दूँ मैं, ओमेगा, तो ये बनेगा अल्फ़ा इंटू ओमेगा की power five zero five plus alpha square की जगह omega one zero double one minus alpha omega square one five one six. अब देखो ओमेगा क्यूब जो होता है इसका वैल्यू वन होता है, यानी ये जो पावर है इन पावर को मुझे तीन के मल्टीपल में लेके जाना है। आसान है, ये जो सम आ रहा है वो टेन आ रहा है, तो सम जो तीन का मल्टीपल होता है यानी कोई नंबर तीन से डिविजिबल है तो उसका सम कितना आना चाहिए भाई, तीन से डिविजिबल आना चाहिए डिजिट्स का सम। ये अभी जो सम आ रहा है वो टेन आ रहा है, तो ये सम कितना आना चाहिए, नाइन। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको ऐसे लिख दूँ अल्फा ओमेगा क्यूब की पावर समथिंग, वो समथिंग क्या है मेरे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, इंटू ओमेगा। ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझिएगा, क्योंकि इस पार्ट से क्या आप अपनी कैलकुलेशन आसान कर लेंगे। आपको लिखना है तो आप लिख सकते हो, क्योंकि वो घुमा फिरा के उसकी वैल्यू वन ही आनी है। मतलब ये चीज़ होगी कि ओमेगा क्यूब जो है ये वन के बराबर है, तो ओमेगा क्यूब की पावर में कोई भी नंबर हो, any number, any natural number, वो वैल्यू वन ही आनी है। तो मुझे कैसे पता चल रहा है कि यहाँ का जो नंबर है वो ऐसा होगा कि ये दोनों मल्टीप्लाई हो गए तीन के नंबर में, क्योंकि फाइव जीरो फोर होगा, जैसे फाइव जीरो फाइव है, फाइव जीरो फाइव को मैं ऐसे लिख सकता हूँ फाइव जीरो फोर ओमेगा की पावर इंटू ओमेगा की पावर वन। अब ये जो नंबर ये तीन का मल्टीपल है, मुझे ये पता है, तो मैं ये थ्री इंटू सम नंबर आएगा, दैट इज नॉट इंपॉर्टेंट कि वो मल्टीपल में क्या आ रहा है। ये ऑलरेडी सम तीन आ रहा है, तो ये ओमेगा की पावर थ्री और इसकी पावर में मैं कर देता हूँ बी, कोई ना कोई नंबर आएगा वो कंफर्म्ड है। ये जो आ रहा है ये कितना आ रहा है भाई देख लेते हैं एक बार, छः पाँच ग्यारह बारह तेरह, तेरह आ रहा है, एक ज़्यादा आ रहा है, तो माइनस का अल्फा ओमेगा स्क्वायर, सॉरी यहाँ ओमेगा था वहाँ मैंने ओमेगा स्क्वायर लिख दिया, अल्फा ओमेगा की power one five one six alpha omega cube की power some C into omega. एक बार चेक कर लो, इसमें से ओमेगा एक अलग करना पड़ा ताकि जो पावर बची फाइव जीरो फोर वो सेटल्ड हो गई थ्री के मल्टीपल्स में। इसमें से एक ओमेगा अलग करना पड़ा, वन फाइव वन फाइव हो गया, जो पावर बची वो थ्री के मल्टीपल्स में सेटल्ड हो गई, ये डायरेक्टली थ्री के मल्टीपल्स में सेटल्ड है। इसका जो भी वैल्यू होगा, एक का वैल्यू जो भी हो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, इसका वैल्यू वन ही आना है, अगेन इसका वैल्यू वन ही होना है, इसका वैल्यू भी वन ही होना है। तो फाइनली यहाँ बच गया मेरे पास अल्फा ओमेगा प्लस का वन माइनस अल्फा ओमेगा, ये दोनों कट गए, फाइनल आंसर जो आ जाएगा वो वन आ जाएगा। अब देखो बच्चा क्या करता है वो बता देता हूँ। बच्चा एक्चुअली में यहाँ पे भी टाइम वेस्ट करता है। ये जैसे मैंने बोला ना फाइव जीरो फोर है, इसको देखो मैं अलग से करके बताता हूँ। ये है ओमेगा की पावर फाइव जीरो फाइव, इसको मैं ऐसे लिखता हूँ भाई ओमेगा की power five zero four into omega की पावर वन, एंड ओमेगा की पावर फाइव जीरो फोर को थ्री के मल्टीपल्स में थ्री, ठीक है, तीन एकम तीन, आ, बच गए दो, तीन छः अठारह, तीन अंटे चौबीस इंटू ओमेगा की पावर। यानी यहाँ जो नंबर आएगा वो क्या आ रहा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बस ये कंफर्म है कि वो जो नंबर होगा इन दोनों का प्रोडक्ट जो है वो इसके बराबर आएगा। और ये जो नंबर अगर थ्री का मल्टीपल है तो यहाँ थ्री लिख दो, यहाँ कुछ भी डाल दो आप, ए डाल दो, बी डाल दो, सी डाल दो, वो जो भी नेचुरल नंबर आएगा वो डेफिनेटली उसको सेटिस्फाई करेगा ही करेगा।
चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अब जैसे इसने ये वैल्यू दे रखी है, ये अल्फा के बराबर है, alpha equal to minus one plus root three iota by two, तो ये अल्फा जो हो गया वो एक्चुअली मेरा हो गया ओमेगा, ठीक है। इस वाले को मैं पहले सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, बी वाले को, तो बी बराबर हो गया अल्फा की पावर जीरो, अल्फा की पावर थ्री, अल्फा की पावर सिक्स, अल्फा की power nine, dot dot dot, alpha की पावर थ्री हंड्रेड। यानी बी वाला जो पार्ट हो गया वो हो गया ओमेगा की पावर जीरो, क्योंकि अल्फा इज ओमेगा, ओमेगा की पावर थ्री, ओमेगा की पावर सिक्स, ओमेगा की power nine, dot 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 plus omega की पावर थ्री हंड्रेड। ओमेगा की पावर में अगर कोई नंबर है और वो तीन का मल्टीपल है तो उसका वैल्यू वन होना है। इसको ज़्यादा सिंप्लीफाई करने की नीड नहीं है, अपन डायरेक्ट उसका यूज कर सकते हैं। तो बी बराबर ये वैल्यू तो वन है, ये वैल्यू भी वन ही हो जाएगी, ये वैल्यू भी वन ही हो जाएगी, ये वाली वैल्यू भी अपनी वन ही हो जाएगी, ठीक है। ऐसे चलता जाएगा एंड लास्ट वैल्यू भी अपनी वन आ जाएगी। तो अपन को ये काउंटिंग करनी है कि कितनी बार वन आए। Total number of terms zero से स्टार्ट हो रहा है और कहाँ तक जा रहा हूँ, हंड्रेड तक, यानी टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी होगी वन जीरो वन। तो कितनी बार वन आया होगा वन जीरो वन। तो बी का जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा वन जीरो वन, ठीक है। चलिए अपन सेकंड इक्वेशन डिस्कस करते हैं, स्मॉल ए वाली। तो स्मॉल ए बराबर मेरे को दे रखा है वन प्लस अल्फा इंटू, ठीक है, ये यहाँ ले लेता हूँ भाई मैं, स्मॉल ए बराबर one plus alpha into this thing. इसको सिंप्लीफाई करते हैं, इसमें के की वैल्यू रख देता हूँ मैं, वन प्लस अल्फा की पावर वन, सॉरी अल्फा की पावर टू, अल्फा की power four, dot dot dot, alpha की पावर टू हंड्रेड। ये एक्चुअली में एक जीपी है, ठीक है। तो इसमें मैं जीपी के तरीके से इसका सम कर देता हूँ। तो A equal to one plus alpha, यहाँ बनेगा अल्फा की पावर, अल्फा स्क्वायर की power total number of term that is one zero one minus GP का सम, फर्स्ट टर्म रेशियो की power number of terms minus one divided by ratio minus one. First term क्या है वन, रेशियो क्या है अल्फा स्क्वायर की पावर नंबर ऑफ टर्म्स कितनी होगी एक सौ एक, जो कि यहाँ से देख सकता हूँ मैं। अब इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करते हैं, देखो अल्फा स्क्वायर माइनस वन है तो उसको अगर मैं स्प्लिट करूंगा तो alpha minus one into alpha plus one आएगा, तो अल्फा प्लस वन से अल्फा प्लस वन कट जाएगा, तो ए इक्वल टू ओमेगा की, अभी अल्फा में ही चलने देते हैं, अल्फा की power two zero two minus one divided by alpha minus one. अब एक काम करता हूँ मैं अल्फा की जगह ओमेगा रख देता हूँ इसके अंदर, तो ए इक्वल टू ओमेगा की power two zero two minus one divided by omega minus one, ठीक है। ओमेगा की पावर टू जीरो टू को सिंप्लीफाई करेंगे अपन साइड में कहीं पे, तो ये नंबर ऑब्वियस सी बात है तीन का मल्टीपल नहीं है, यानी ये प्रॉपर तीन के फैक्टर्स नहीं बनेंगे, तो तीन से मल्टीपल वाली टर्म बना लेंगे अपन। तो एक तीन से मल्टीपल वाला ना बनाने का क्या तरीका, डिजिट्स का सम चेक कर लो, तीन से डिविजिबल हो रहा है क्या। यहाँ डिजिट्स का सम जो आ रहा है फोर आ रहा है, जबकि डिजिट्स का सम क्या आना चाहिए, फोर के आसपास का नंबर थ्री। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको ऐसे लिख देता हूँ, टू जीरो वन इंटू ओमेगा की पावर वन, एक हटा दिया मैंने वहाँ से। ये जो बनेगा पहले वाला, ये डेफिनेटली ऐसे बन जाएगा ओमेगा की power three into some number, let से अल्फा ले, के ले लेता हूँ भाई मैं यहाँ पे, टी ले लिया और ओमेगा की पावर वन। ये वैल्यू डेफिनेटली कितनी होनी है वन, तो ये फाइनली कितना आ जाएगा ओमेगा, यानी ओमेगा की power two zero two is omega. तो इसका जो न्यूमरेटर हो जाएगा that is small a equal to omega minus one divided by omega minus one that is one. A का वैल्यू वन आ रहा है एंड बी का वैल्यू वन जीरो वन आ रहा है, तो अपन को वो क्वाड्रेटिक पता करनी है जिसके रूट्स ए एंड बी है। तो यानी sum of roots that is one zero two plus product of roots that is one zero one. तो फाइनली इसका आंसर क्या आ जाएगा अपना कैपिटल, ठीक है। अब ये देखिए ये अगला प्रॉब्लम है। अब यहाँ पे एक चीज ऑब्जर्व करिए कि जो जेड इक्वल टू दे रखा है one minus root three iota by two, ये ओमेगा जैसा नहीं है, मतलब ओमेगा तो नहीं है डायरेक्टली, क्योंकि ओमेगा में ऐसा आता है माइनस वन आता ही आता है, अंदर एक प्लस आता है और एक माइनस आता है, दोनों में से कोई सा भी हो सकता है बाई टू, यानी ये डायरेक्टली ओमेगा नहीं है, लेकिन मुझे इसे ओमेगा बनाना पड़ेगा क्योंकि तभी मेरी जाके कैलकुलेशन आसान बनेगी। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको ऐसे लिख देता हूँ, Z equal to minus minus one plus root three iota by two. आप एक काम करो, इस माइनस जो बाहर किए आपने, इसको अगर आप अंदर लेके जाओगे तो एक्चुअली में ये एक्सप्रेशन वापस जनरेट हो जाएगा। तो मैं फाइनली इसको ऐसे लिख सकता हूँ, जो जेड है मेरा वो एक्चुअली में माइनस ऑफ ओमेगा है बस। अब एक काम करते हैं अपन, जेड का वैल्यू इसमें रख देते हैं, सिंप्लीफाई कर लेते हैं एंड सिंप्लीफाई करने के बाद जो आंसर आएगा उसको कंक्लूड करते हैं, ठीक है। चलिए रखते हैं, this is twenty one plus minus omega minus one by omega का cube plus omega square one by omega square का cube plus omega cube with negative sign minus one by omega cube का क्यूब डॉट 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 ऐसे चलता जा रहा है एंड लास्ट वन ही जा रहा है माइनस ओमेगा की power twenty one minus one by omega की पावर ट्वेंटी वन का क्यूब। अब देखिएगा कैलकुलेशंस, ठीक है, क्या है इसमें, अदरवाइज आप छोटी सी प्रॉब्लम आप फालतू में लिखने के चक्कर में बहुत बड़ा बना देंगे। ये ट्वेंटी वन तो एज इट इज चलेगा, प्लस इसकी वैल्यू निकाल रहा हूँ मैं। देखिए आप ऐसे समझिए, पेयर्स बनाऊंगा मैं, ठीक है, तो पेयर्स कैसे बनाऊंगा वो समझिएगा। मैंने क्या किया, इसको ओमेगा स्क्वायर से मल्टीप्लाई डिवाइड किया, तो ओमेगा स्क्वायर से मल्टीप्लाई डिवाइड करूंगा तो ये माइनस का माइनस का ओमेगा स्क्वायर, क्योंकि नीचे ओमेगा क्यूब बन जाएगा, सेम लॉजिक मैंने इसको एक काम किया, ओमेगा से मल्टीप्लाई डिवाइड किया तो ओमेगा स्क्वायर प्लस ओमेगा और ये उसका क्यूब बन गया। इसमें कुछ करने की नीड नहीं है, ये माइनस वन है, ये माइनस वन है, तो ये बन जाएगा माइनस टू का क्यूब, और ऐसे फिर वापस फिर से चलता जाएगा, माइनस ओमेगा की पावर ट्वेंटी वन, ओमेगा की पावर ट्वेंटी वन की पावर थ्री। ठीक है भाई, अब वैल्यूज रखते हैं, ट्वेंटी वन प्लस इसकी जो वैल्यू आएगी वो वाली property one plus omega plus omega square equal to one, and एक प्रॉपर्टी थी zero and omega cube equal to one. इन दोनों का यूज, इसका यूज देखो मैंने यहाँ ले लिया और इसका यूज जो है मैं यहाँ ले रहा हूँ। ये वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी वन के, और वन का क्यूब कितना होता है वन। ये वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी माइनस वन के, माइनस वन का क्यूब कितना था माइनस वन, और वो वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस एट। ये तीन टर्म्स का, पहली तीन टर्म्स का वैल्यू आया। अगर आप नेक्स्ट तीन टर्म्स का वैल्यू निकालोगे ना, यहाँ पे एक वैल्यू होगी, यहाँ पे एक वैल्यू होगी, फिर यहाँ देखो ये सिक्स है, थ्री है, थ्री के बाद फोर पावर आएगा, फिर फाइव पावर आएगा, फिर सिक्स पावर आएगा। सिक्स पावर का मतलब हो जाएगा वन प्लस वन, तो सिक्स पावर वाले में ऐसा कुछ आएगा, यहाँ पे आएगा एट, एक तरफ आएगा माइनस वन और एक तरफ आएगा वन, मतलब ये दोनों फिर से वापस आएंगे बट आगे पीछे हो जाएंगे। जैसे पावर फोर, ओमेगा की power four plus one by omega की पावर फोर का मतलब हो गया माइनस वन, फिर ओमेगा की power five plus one by omega की पावर फाइव का मतलब हो गया प्लस वन, एंड फिर ओमेगा की power six plus one by omega की पावर सिक्स का मतलब फिर से हो गया टू। ठीक है, और टू का मतलब फिर क्यूब करेंगे तो ये बन जाएगा, और ऐसे ही लास्ट है। अब अपन को एक पैटर्न दिख रहा है, पैटर्न क्या है वो ऑब्जर्व करिएगा, वो बहुत ज़रूरी है कि तीन तीन टर्म्स अपन एक साथ लेके चल रहे हैं और हर तीन तीन टर्म्स में ये दो कट जा रहे, तीन तीन के पेयर ऐसे, और तीन तीन के पेयर बन भी जाएंगे क्योंकि टोटल नंबर ऑफ टर्म्स अगर मैं यहाँ से देखूँ तो ट्वेंटी वन है, ट्वेंटी वन का मतलब सात, तीन तीन के कितने पेयर बनेंगे सात। उन सातों में अगर मैं वन और माइनस वन की बात करूँ तो ये तो सारे कट जाएंगे, बचेगा कौन ट्वेंटी वन बचेगा, और ये एट और माइनस एट बचेंगे, मतलब ऐसा पहला माइनस एट होगा, दूसरा प्लस एट होगा, फिर तीसरा माइनस एट होगा, फिर चौथा प्लस एट आएगा, पांचवा माइनस एट आएगा, छठा प्लस एट आएगा और सातवां फिर से माइनस एट आएगा। आप चेक कर लो, ये भी कट गए लास्ट वाले को छोड़ के। तो फाइनली इसका जो आंसर आएगा <clears throat> वो आएगा ट्वेंटी वन माइनस एट। ठीक है भाई, देखो एक बार कहीं कोई कंफ्यूजन हो तो एक बार देख लो। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक है, <clears throat> अब ये भी वैसा ही प्रॉब्लम है, ओमेगा टाइप वाला ही। ठीक है, <clears throat> अल्फा बीटा गामा जो है वो इस क्यूबिक के रूट्स है, तो और ये कंडीशन दे रखी है तो अपन को उसकी वैल्यू पता करनी है। ठीक है, तो ठीक है भाई, मैं एक काम करता हूँ, इस क्यूबिक के रूट्स अगर अल्फा बीटा गामा है तो मैंने प्रोडक्ट ऑफ रूट्स लगा दिया अल्फा बीटा गामा, जो कि किसके बराबर हो गया माइनस सी के, एंड मुझे बीटा इंटू गामा का प्रोडक्ट पड़ता है दैट इज वन, तो यहाँ पे मैंने बीटा इंटू गामा का प्रोडक्ट डाल दिया तो alpha into one equal to minus C, यानी अल्फा इक्वल टू कितना आ गया मेरा माइनस का सी आ गया। और माइनस अल्फा जो है वो मुझे पता है वन के बराबर है, तो मैं एक काम कर सकता हूँ, इस वाले में आ, अल्फ़ा की जगह मैंने माइनस वन डाल दिया। जैसे यहाँ से मुझे अल्फ़ा की वैल्यू माइनस वन पता चल गई, तो इस वाले में अल्फ़ा की जगह minus one equal to minus C, तो सी बराबर कितना आ गया मेरा वन। ये चीज़ समझ आई होगी आपको कि सी का वैल्यू मैंने वन कैसे निकाल दिया। देखो मुझे कुछ नहीं करना, मुझे A B B C alpha beta gamma इनके वैल्यूज़ निकालने और सब्सटीट्यूट कर देना, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये सी का वैल्यू वन कैसे निकाला है शायद आपको समझ में आ गया होगा। अब एक काम करता हूँ भाई, सी जो है वो इसका रूट है <clears throat> तो एक्स क्यूब प्लस का बी एक्स प्लस का वन इक्वल टू जीरो। <clears throat> अब अपन को क्या करना है, बी का वैल्यू निकालना है। तो बी का वैल्यू निकालने का तरीका एक काम करते हैं अपन, alpha plus beta plus gamma equal to zero कर लेते हैं, ठीक है। एंड अल्फा बीटा प्लस का बीटा गामा प्लस का गामा अल्फा इक्वल टू कितना हो जाएगा मेरा, माइनस का बी। इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करके मुझे किसी भी तरीके से बी का वैल्यू पता करना है। बी का वैल्यू आ जाएगा तो मेरे लिए वैल्यूज आ जाएंगी, बी आ गया तो फिर मैं अल्फा बीटा गामा निकाल लूंगा, ठीक है। ट्राई करिए आप तब तक। चलिए मैं कंटिन्यू करता हूँ, आप लोगों ने ट्राई किया होगा, ऑफकोर्स आपको बी का वैल्यू जीरो मिल रहा होगा। इनको सॉल्व करके भी निकाल सकते हो। बाकी ये तरीका भी सही है कि आपने जैसे सी का वैल्यू वन बोला तो आपको अल्फा का वैल्यू पता चल गया, अल्फा इक्वल टू माइनस वन, यानी उसका एक रूट पता चल गया। अगर इसका एक रूट माइनस वन है तो ये माइनस वन इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो अगर मैं इसमें माइनस वन रख दूंगा तो ये बनेगा माइनस वन माइनस का बी प्लस का सी इक्वल टू जीरो। सी का वैल्यू वन डाल दिया, माइनस वन माइनस का बी प्लस का वन इक्वल टू जीरो, ये दोनों कट गए तो फाइनली बी बराबर कितना आ गया, जीरो। तो इसका मतलब बी जीरो होगा, सी वन होगा और अल्फा माइनस वन होगा, अपना बच गया बीटा एंड गामा। इसी इक्वेशन को दोबारा पकड़ा, इस इक्वेशन में बी की जगह जीरो डाल दिया और सी की जगह वन डाल दिया, तो ये इक्वेशन बन गई x cube plus one equal to zero. याद करो भाई, ये वही इक्वेशन आ गई जो मैंने आपको क्यूब रूट ऑफ यूनिटी के टाइम पे बताई थी कि x cube minus one equal to zero is cube root of unity होता है। ये होता है माइनस वन का क्यूब रूट। इसके जो रूट्स आते हैं वो होते हैं माइनस का वन, माइनस का ओमेगा एंड माइनस का ओमेगा स्क्वायर, यानी ये अल्फा हो गया, ये बीटा हो गया और ये गामा। सारे वैल्यूज यहाँ डाल दो, एक ही लाइन में आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। जैसे डालोगे यहाँ माइनस वन का क्यूब, ये बनेगा माइनस ओमेगा का क्यूब, माइनस ओमेगा का क्यूब इज ओमेगा का क्यूब, माइनस तो बाहर आ जाएगा, ओमेगा का क्यूब कितना था वन, ये बनेगा minus omega cube minus omega square का क्यूब, माइनस तो बाहर आ जाएगा, तो ये बनेगा ओमेगा की पावर सिक्स, अगेन ओमेगा की पावर सिक्स भी कितना हो जाएगा वन। ये सब सब्सटीट्यूट कर देंगे, फाइनली इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है।
हाँ भाई, अब इस चैप्टर का जो काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है जिस पे आज कल जेई में क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं, न्यूटन्स आइडेंटिटी। न्यूटन्स आइडेंटिटी क्या होता है कि QUADRATIC EQUATION में एक फंडा लग जाता है। जैसे अगर मैं एक QUADRATIC EQUATION लूँ ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का C equal to zero, and मैंने यहाँ पे डिफाइन कर दिया एस एन को ऐसे अल्फा की पावर एन प्लस बीटा की पावर एन, वेयर रूट्स जो है वो मैंने ले लिया अल्फा एंड बीटा, ठीक है। तो मेरे पास एक रिजल्ट बनता है ए इंटू एस एन प्लस का B into S of N minus one plus का C into S of N minus two, ये जीरो के बराबर होगा हमेशा, n greater than equal to three and n belongs to natural number. बस ये लगाना अपन को, ये होता है न्यूटन्स आइडेंटिटी कि ये दो अगर दे रखे हैं तो आप ये अप्लाई कर सकते हो। कई के बार पता है क्या करता है, जैसे अभी मैं कुछ प्रॉब्लम्स लूंगा इस पर, आप देखिएगा वो बेवकूफ़ बनाता है अपन को, वो कई के बार ये वाली चीज़ नहीं देता है, वो सिर्फ ये देता है और इसके बारे में पूछ लेता है। तो अपन को खुद को बनाना है ये अल्फा की पावर एन प्लस बीटा की पावर एन। कई बार ये दे देता है तो अपन को ऑब्जर्व करना है कि अल्फा क्या होगा और बीटा क्या होगा। ये न्यूटन्स आइडेंटिटी है, इसका मैं प्रूफ देता हूँ आपको, ठीक है। ये याद रखिएगा, इसको याद करना भी देखो बहुत आसान है। मैंने ऐसे ही याद किया कि ये ए है, इसके साथ एस एन आएगा, इसके साथ एक कम वाला एस एन माइनस वन और इसके साथ एक और कम वाला that is S of N minus two, ठीक है। इसको देखो प्रूफ कैसे किया, इसका ये प्रूव करना है अपन को कि भाई इस पूरे का वैल्यू जो है वो जीरो के बराबर होगा। तो इसका एल एच एस लेके चल रहा हूँ, ए इंटू अल्फा की पावर एन प्लस बीटा की power n, B into alpha की power n minus one plus beta की power n minus one plus C into alpha की power n minus two plus beta की पावर एन माइनस टू। इस पूरे का वैल्यू अपन को प्रूव करना है जीरो के बराबर है, ठीक है। तो अपन क्या करते हैं, इसमें अल्फा वाली टर्म्स को एक तरफ कर लेते हैं और बीटा वाली टर्म्स को एक साथ कर लेते हैं। अल्फा वाली टर्म्स को एक तरफ करने का मतलब गया ए अल्फा की पावर एन, बी अल्फा की power n minus one plus C alpha की पावर एन माइनस टू, ये अल्फा वाली टर्म्स में आ गया, प्लस ए बीटा की पावर एन, बी बीटा की power n minus one plus C beta की पावर एन माइनस टू, ठीक है भाई। ये चीज़ इसमें से मैंने क्या किया, कुछ कॉमन आ रहा है वो कॉमन ले लिया, सेम कॉमन इसमें से आएगा, बस उसमें से अल्फा में आएगा, इसमें बीटा में आएगा। मैंने यहाँ से कॉमन ले लिया अल्फा की पावर एन माइनस टू, अंदर बनेगा ए अल्फा स्क्वायर प्लस का बी अल्फा प्लस का सी, एंड यहाँ मैंने कॉमन ले लिया बीटा की पावर एन माइनस टू, अंदर बनेगा ए बीटा स्क्वायर प्लस का बी बीटा प्लस का सी। आपको पता है इफ अल्फा बीटा इसके रूट्स है तो ऑब्वियस सी बात है ये टर्म किसके बराबर हो जाएगी, जीरो के, और ये फैक्टर भी किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के, यानी ओवरऑल इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो। तो इसकी वैल्यू जो होती है वो हमेशा जीरो के बराबर होती है। ये रिजल्ट आपको किसी भी तरीके से याद करके रखना है, बहुत काम का रिजल्ट है। अब एक्चुअली में इसमें गड़बड़ है, गड़बड़ ये है कि बच्चों को ऐसा लगता है ये रिजल्ट तभी वैलिड है जब यहाँ बीच में प्लस हो। एक्चुअली में ऐसा नहीं है। अभी मैं कुछ प्रॉब्लम लूंगा जिनमें बीच में माइनस है, मतलब इसका एक और केस बता रहा हूं मैं आपको।
ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी इक्वल टू जीरो, इसके रूट्स ले लिए अपन ने अल्फा एंड बीटा, ठीक है। एंड अगेन यहाँ पे एस एन को डिफाइन किया है, अल्फा की पावर एन माइनस बीटा की पावर एन। यहाँ पे भी ये रिजल्ट वैलिड है, A S N B S N minus one C S of N minus two equal to zero, N greater than equal to three and N belongs to natural number. ये यहाँ पे भी वैलिड है। अगेन प्रूफ बिल्कुल सेम टाइप का है। जहां जहां बीटा लिखा हुआ है वहां पे क्या आएगा आपका माइनस आएगा। मतलब ये जो साइन है, देखो मैं इसमें भी बता रहा हूँ, फिर मैं अलग से भी कर दूंगा। इन तीनों जगह पे आपका क्या आएगा, माइनस आएगा। तो इन तीनों जगह पे माइनस आएगा तो डेफिनेटली इधर माइनस आ रहा है, तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, कॉमन ले लूंगा मैं, तो यहाँ माइनस रहेगा, बाकी किसी चीज़ पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब ये पार्ट ए अल्फा की पावर एन माइनस बीटा की पावर एन प्लस बी अल्फा की power n minus one minus beta की power n minus one plus C alpha की power n minus two minus beta की power n minus two. Alpha वाली टर्म्स को एक तरफ ले लो, प्लस अल्फा की power n minus one plus C alpha की power n minus two. Beta वाली टर्म्स को एक साथ ले लो एंड माइनस भी कॉमन ले सकते हो। फिर से वही लॉजिक, आप इसमें से अल्फा की power n minus two common लीजिए एंड इस वाले में से बीटा की पावर एन माइनस टू को कॉमन लीजिए। एन माइनस टू कॉमन लेने के बाद यहाँ वो क्वाड्रेटिक बन जाएगी जिसके रूट्स अल्फा है, that is this one. And यहाँ पे भी बीटा की power n minus two common लेने के बाद ए बीटा स्क्वायर प्लस का बी बीटा प्लस का सी, ये भी जीरो होगा, ये भी जीरो होगा, तो zero minus zero is zero, ठीक है। देख लो बच्चा एक बार। <coughs> चलिए अब इस पे कुछ प्रॉब्लम्स करते हैं अपन, ठीक है। जैसे ये पहला प्रॉब्लम है, इसमें बोला है कि अल्फा बीटा इस क्वाड्रेटिक के रूट्स हैं एंड अपन को एस एन इसने डिफाइन करके दिया है ऐसे, ठीक है, एंड एन फ्रॉम वन टू थ्री इस टाइप से बोला है इसने, ठीक है। तो मैं यहाँ पे न्यूटन्स आइडेंटिटी लगा सकता हूँ, एन आई बोल दूँ मैं इसे, एन आई का मतलब न्यूटन्स आइडेंटिटी लगा रहा हूँ। तो न्यूटन्स आइडेंटिटी का मतलब क्या हो गया, फाइव एस एन प्लस का six S of n minus one minus का two S of n minus two equal to zero. अब मैं ऑप्शंस देखूंगा, ऑप्शन में आप देखो हाईएस्ट जो पावर है वो सिक्स है, हाईएस्ट जो नंबर है नीचे सफिक्स में वो सब जगह सिक्स है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसमें एन की वैल्यू सिक्स डाल देता हूँ। मुझे बस ये इक्वेशन जनरेट करनी है। आप देखो तीनों कॉन्जिक्यूटिव होंगे, आप देखो ना इनमें तीनों में एक एक का फर्क आ रहा है, ये एन फिर एन माइनस वन फिर एन माइनस टू, एक एक का गैप आ रहा है। तो यानी इसमें जो हाईएस्ट है उसको ले लेते हैं और वो डाल देते हैं, लोवेस्ट नहीं डालना है। लोवेस्ट अगर आप डालोगे एन की वैल्यू फोर तो ये और छोटा हो जाएगा, एन थ्री हो जाएगा और वो क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। यानी S four S three S two में एक रिलेशन आएगी, अपन को S four S five S six में रिलेशन चाहिए, तो सिक्स डालो आप एन की जगह।
मैंने एन इक्वल टू सिक्स इसमें सब्सटीट्यूट कर दिया, तो ये बनेगा six, sorry, five S six plus six times of S five minus two times of S four equal to zero. ठीक है, अब मैं चेक कर लूँगा कौन सा ऑप्शन इसमें से करेक्ट है। Five S six, six S five, ये वाला ऑप्शन करेक्ट है, मतलब ये चीज़ five S six, six S five equal to two times S four. ये मेरा फाइनली वो इक्वेशन जनरेट हो गया जो ऑप्शन में दे रखा है, बस मुझे इक्वेशन निकाल के छोड़ना था। ये बहुत बेसिक प्रॉब्लम हो गया न्यूटन्स आइडेंटिटी में कि आप इक्वेशन निकाल लो, जो इक्वेशन आ रहा है वही आपका आंसर है। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम पे चलते हैं। ये भी न्यूटन्स आइडेंटिटी का इक्वेशन है कि एक QUADRATIC EQUATION दे रखी है, इस QUADRATIC EQUATION के जो रूट्स है वो अल्फा बीटा है। एंड आपको फिर से ये देखो, मैंने वो अभी जस्ट पहले बोला था कि एस एन बराबर अल्फा की पावर एन प्लस बीटा की पावर एन हो, ऐसा जरूरी नहीं है, अल्फा की पावर एन माइनस बीटा की पावर एन होता है तो भी चलता है। जैसे इसमें अल्फा की पावर एन माइनस बीटा की पावर एन दे रखा है और इसने एस एन की जगह उसको बोल दिया ए एन, चलता है वो। एस एन भी बोलता है ये, कुछ प्रॉब्लम्स में इसने पी एन यूज किया है, कुछ प्रॉब्लम्स में इसने ए एन यूज किया है, कोई भी यूज कर लो, कोई दिक्कत नहीं उस चीज़ से। तो मैं अगर इसमें न्यूटन्स आइडेंटिटी लगाता हूँ भाई, तो न्यूटन्स आइडेंटिटी का मतलब हो गया A N minus six A N minus one minus का two A N minus two equal to zero. ये न्यूटन्स आइडेंटिटी का मतलब हो गया। अब अपन को जो वैल्यू निकालनी है वो ए टेन, ए एट और ए नाइन, तीन नंबर है, अगेन तीनों कॉन्जिक्यूटिव है, एट नाइन टेन, बड़ा कौन है टेन, यानी इसमें एन की भी जगह क्या रखना चाहिए अपन को टेन। तो आप एक काम करो, इसमें पुट कर दो एन इक्वल टू टेन। जैसे आप इसमें N equal to ten put करोगे ये टेन हो जाएगा, माइनस का six times a nine minus का टू टाइम्स ए एट, जो उसने बोला उसके हिसाब से इसे अरेंज कर देते, इस टर्म को उधर ले जाता हूँ, तो ए टेन माइनस का two times a eight divided by three times a nine and that is equal to आ जाएगा टू। ये उधर जाके सिक्स बनेगा, उस सिक्स में से थ्री इधर लेके आ गया, टू उधर ही रख लिया, क्योंकि अपन को इस पूरे का वैल्यू पूछा है, तो इस पूरे का वैल्यू कितना हो जाएगा टू। ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ये JEE ADVANCED का क्वेश्चन था किसी टाइम पे, JEE MAINS में रिपीट हुआ है, आप देखो ना वहाँ पे लिखा हुआ अभी I T twenty twenty one में भी रिपीट हुआ है ये, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम, ये भी न्यूटन्स आइडेंटिटी जैसा ही क्वेश्चन है, आप चाहो तो इसे न्यूटन्स आइडेंटिटी से भी कर सकते हैं, लेकिन न्यूटन्स आइडेंटिटी से करने से पहले अपन को एक्चुअल में कुछ इस टाइप के रिजल्ट्स होने चाहिए। जैसे अभी जो पीछे वाला प्रॉब्लम है ये वाला, अगर आप चाहो तो मैं इसे बिना न्यूटन्स आइडेंटिटी के भी कर सकता हूँ भाई, ठीक है। देखो कैसे, मतलब लगेगा यही, लेकिन एक्चुअली में मैं ऐसे नहीं लिखूंगा, मैं इसको यूज करूंगा। ये जो लिखा हुआ है ये लिखा हुआ अल्फा की पावर टेन, मैं मेथड टू बता रहा हूँ पीछे वाले प्रॉब्लम में, और ये मेथड वन था अपना।
ये लिखा हुआ अल्फा की पावर टेन माइनस बीटा की पावर टेन माइनस का टू टाइम्स अल्फा की पावर एट माइनस बीटा की power eight divided by three A nine. Denominator को भी ए नाइन ही चलने देते, बाद में ए नाइन की जगह अल्फा की पावर नाइन माइनस बीटा की पावर नाइन कर लेंगे। अल्फा को एक साथ ले लेते, बीटा को एक साथ ले लेते, अल्फा की पावर एट, अल्फा को साथ में लेने का मतलब अल्फा स्क्वायर माइनस टू आ गया, बीटा को साथ में लेने का मतलब हो गया माइनस बीटा की पावर एट, ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा beta square minus two, and denominator में मेरे पास है थ्री इंटू ए नाइन। ये प्रॉब्लम में ये जो मेथड मैं बता रहा हूँ इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कई बार अपन को इस इक्वेशन का यूज भी करना पड़ता है दोबारा। जैसे इसका अगला जो प्रॉब्लम है उसमें मैं इसी इक्वेशन का यूज करूंगा। कैसे? अब आप देखो एक जगह अल्फा स्क्वायर माइनस टू लिखा हुआ है, बीटा स्क्वायर माइनस टू लिखा हुआ है, यानी कहीं ना कहीं वो इसका यूज कर रहा है, इन दोनों के टर्म्स का यूज कर रहा है। अल्फा इसका रूट है, आ, मैं इधर कर देता हूँ भाई, ये यहाँ कर रहा हूँ मैं। अल्फा इसका अगर रूट है तो अल्फा इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई। अल्फा स्क्वायर माइनस का सिक्स अल्फा माइनस का टू इक्वल टू कितना हो जाएगा, zero. Can I write alpha square minus two equal to six alpha. तो यहाँ पे जो अल्फा स्क्वायर माइनस टू लिखा हुआ है इसकी जगह मैं लिख सकता हूँ six alpha, beta square minus two की जगह मैं लिख सकता हूँ सिक्स बीटा। तो यहाँ बन जाएगा अल्फा की power eight six alpha minus beta की power eight six beta divided by three times A nine. आप ऊपर से सिक्स कॉमन ले लो, सिक्स कॉमन लेने के बाद आपको मिलेगा अल्फा की पावर नाइन माइनस बीटा की power nine that is equal to A nine. तो सिक्स कॉमन आ गया, उसके बाद जो बचा वो कट गया, एंड फाइनल आंसर टू, इधर से भी टू ही था, ठीक है। <coughs> चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। x जो है एक्स वन और एक्स टू इसके रूट्स हैं, तो मैं इसमें x की जगह एक्स वन भी डाल सकता हूँ, तो एक्स वन का square minus six x one plus का फोर इक्वल टू जीरो होगा। मैं इसमें x की जगह एक्स टू भी डाल सकता हूँ, एक्स टू का स्क्वायर माइनस का सिक्स एक्स टू प्लस का फोर इक्वल टू जीरो। ये सब क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि दोनों जगह अलग अलग दिया है। देखो यहाँ पे एक्स टू माइनस सिक्स दिया है और यहाँ एक्स वन माइनस टू दिया है, सिक्स नहीं दिया है। तो मैं यहाँ पे इसके लिए अलग ही फंडा यूज कर रहा हूँ, इसके लिए अलग यूज कर रहा हूँ। उसके लिए क्या कर रहा हूँ, यहाँ से देखो आप एक्स टू माइनस सिक्स यहाँ से आपको मिल जाएगा और एक्स टू माइनस सिक्स का वैल्यू उठा के वहाँ डाल दूंगा। तो एक्स टू कॉमन ले लिया, एक्स टू माइनस सिक्स बनेगा and that is equal to minus four. तो फाइनली मुझे एक्स टू माइनस सिक्स का वैल्यू आ जाएगा माइनस का फोर बाई एक्स टू। ये वैल्यू मैं यहाँ सब्सटीट्यूट कर दूंगा। रही बात इसका क्या करूंगा, अब देखो इसमें तो दिक्कत हो रही है, क्यों, क्योंकि एक्स वन माइनस टू है, माइनस टू तो है ही नहीं। और अगर एक्स वन माइनस टू में कोई बच्चा ये बोले सर आप इसमें प्लस वन माइनस वन का प्लस टू माइनस टू कर दो, बट बेटा अगर प्लस टू माइनस टू करूंगा तो इधर जो जाएगा उसमें एक्स जाएगा और पावर एट है, और एक्स की पावर एट नहीं है वहाँ पे, समथिंग की पावर एट भी जाएगा साइड में। जैसे ये हो गया एक्स वन का स्क्वायर माइनस टू, ऐसा कर लो, एक काम करो आप इसमें एक्स वन का स्क्वायर माइनस का two x one equal to four x one plus minus का फोर। अब आपने यहाँ से मान लो जैसे सेम यही फंडा लगाया, आपने एक्स वन कॉमन लिया तो एक्स वन माइनस टू आ गया, बट आप देखो यहाँ पे एक्चुअली में दो टर्म्स आ रही है और यहाँ पे कितनी टर्म्स आ रही है, एक ही टर्म आ रही है, तो स्क्वायर भी करना है, ऊपर पावर जो है वो भी अप्लाई करनी है। इस पे पावर एट अप्लाई कर लूंगा, इस पे जब पावर सिक्सटीन अप्लाई करूंगा ये बहुत कैलकुलेटिव हो जाएगा, तो ये गड़बड़ करेगा, तो अपन को ये तरीका नहीं लगाना है, कुछ और सोचना है। देखो मैंने क्या सोचा वो देखो इधर, मैंने इसमें क्या किया कि इसने एक जगह पावर सिक्सटीन लिखा हुआ और एक जगह पावर एट लिखा हुआ, इसके पीछे कोई ना कोई लॉजिक होगा। तो मैंने वो लॉजिक ढूंढा कि एक्चुअली में इसने ऐसा क्यों लिखा हुआ होगा। तो मैंने क्या किया भाई, इसमें स्क्वायर कर दिया, मतलब ऐसा कर दिया, इसमें एक्स वन माइनस टू का स्क्वायर एंड उसकी पावर एट, इसको ऐसा लिख दिया, स्क्वायर का एट, ठीक है, प्लस इसको मैंने एक्स टू माइनस सिक्स की पावर एट ही रहने दिया, बाद में एक साथ वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे एक्स वन की पावर एट, एंड इसका अंदर वाला स्क्वायर ओपन कर लिया तो एक्स वन का स्क्वायर माइनस का टू एक्स माइनस का फोर एक्स वन प्लस का फोर एंड पावर एट आ गया, plus x two minus six की power eight divided by x one की पावर एट। ये प्रॉब्लम बन गया मेरे पास, ठीक है। अब आप यहाँ पे फिर से वही लॉजिक देखो, यहाँ पे भी अब मैं रिप्लेस कर सकता हूँ, कैसे, इन दोनों को रिप्लेस कर सकता हूँ एक साथ। तो यहाँ से जो मैं वैल्यू निकालूंगा एक्स वन का square plus four equal to क्या निकाल सकता हूँ मैं, सिक्स एक्स वन। ये वैल्यू मैं यहाँ डाल दूंगा और ये वैल्यू भी मैं यहाँ डाल दूंगा। फाइनली वैल्यू डालेंगे, आंसर आ जाएगा। चलो डालते हैं, यहाँ डाला इन दोनों की जगह तो ये ऐसा बना सिक्स एक्स वन माइनस का फोर एक्स वन की पावर एट प्लस माइनस का four divided by x two की power eight divided by x one की पावर एट। ये कितना हो गया, टू एक्स वन, टू की पावर एट, एक्स वन की पावर एट, एक्स टू की पावर एट प्लस फोर की power eight divided by x one की पावर एट, एक्स टू की पावर एट। भाई पूरा सिंप्लीफाई कर लिया मैंने, ये डिनोमिनेटर इधर जाएगा, फिर कहाँ जाएगा नीचे, और इनको सिंप्लीफाई कर दिया, टू एक्स वन है अलग अलग कर दिया। ऐसा इसलिए किया है क्योंकि मुझे प्रोडक्ट ऑफ रूट्स पता है, x one into x two का प्रोडक्ट जो है वो यहाँ से आएगा, x one into x two का प्रोडक्ट कितना हो जाएगा फोर, तो ये बन गया फोर की पावर एट, और ये भी बन गया फोर की पावर एट, और ये भी है फोर की पावर एट। तो क्या ये तीनों आपस में कॉमन आके कट जाएंगे, तो फाइनली बन गया टू की power eight plus one divided by one, two की power eight is two fifty six plus one that is two fifty seven. ये इसका आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए, ये भी न्यूटन्स आइडेंटिटी है, देखिए ना P seventeen, P nineteen, P twenty एक जैसे लिखे गए हैं, और पी एन जो है वो भी डिफाइन किया अल्फा की पावर एन माइनस बीटा की पावर एन। तो अब मैं फिर से इसमें डायरेक्ट न्यूटन्स आइडेंटिटी अप्लाई कर देता हूँ। न्यूटन्स आइडेंटिटी का मतलब हो गया भाई इसमें P n plus five root two P of n minus one plus का ten P of n minus two equal to zero.
अब जैसे इसमें ऊपर वाला और नीचे वाला ये जो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर इनको ऑब्जर्व किया, आप चेक कर सकते हो इसमें एक कॉमन आ रहा है, पी सेवनटीन कॉमन आ रहा है, उसके बाद क्या बच रहा है P twenty plus five root two P nineteen, और नीचे से अगर मैं देखूँ तो पी ऑफ एटीन कॉमन आ रहा है, उसके बाद क्या बच रहा है पी नाइनटीन प्लस का five root two P of eighteen. मुझे इन दोनों से ये ऑब्जर्व करने को मिल गया कि मुझे एक्चुअली में वहाँ पे एन की जगह क्या सब्सटीट्यूट करना है। एक बार एन की जगह मैं ट्वेंटी सब्सटीट्यूट करूंगा और एक बार एन की जगह नाइनटीन सब्सटीट्यूट करूंगा। तो put n equal to twenty, ये देखो ना दो कॉन्जिक्यूटिव आ गया ना, ट्वेंटी नाइनटीन और नाइनटीन के साथ क्या आ रहा है फाइव रूट टू, यानी यहाँ फाइव रूट टू आना चाहिए नाइनटीन वाले के साथ। तो ट्वेंटी डालोगे पी ट्वेंटी प्लस का five root two P nineteen, इस वाली टर्म को मैं उधर ले गया माइनस का टेन पी एटीन और इसको नंबर वन बोल दिया। फिर से n equal to nineteen same equation में P nineteen five root two ये फाइव है, पी एटीन माइनस का टेन पी सेवनटीन और इसको टू बोल दिया। इसकी पूरे की वैल्यू एंड इसकी पूरे की वैल्यू मैंने वहाँ सब्सटीट्यूट कर दी। ये दोनों सब्सटीट्यूट करने के बाद पी सेवनटीन ये एक्सप्रेशन चेंज होएगा माइनस का ten into P eighteen divided by P eighteen minus का टेन इंटू पी सेवनटीन, ये इससे कट जाएगा, क्रॉस में कट रही है, ये इससे कट जाएगा, finally minus ten by ten का वैल्यू आ जाएगा दैट इज प्लस वन। तो इस प्रॉब्लम का आंसर आएगा प्लस वन। ये वाला प्रॉब्लम एक बार आप ट्राई करिए, एक मिनट लीजिए, फिर मैं डिस्कस करता हूँ। चलिए आप लोगों ने ट्राई किया होगा, इसको डिस्कस करते हैं। ये QUADRATIC EQUATION है, इसके जो रूट्स दे रखे हैं अपन को ए एंड बी दे रखे हैं, एंड अपन को A twenty one plus B twenty one plus A seventeen plus B seventeen divided by A nineteen plus B, यानी यहाँ पर अपन को एस एन नहीं दे रखा है, तो एस एन अपन को खुद को डिफाइन करना पड़ेगा और इसी लॉजिक से डिफाइन कर देंगे अपन। तो इसके लिए मैंने एस एन बोल दिया, S N equal to A की पावर एन प्लस बी की पावर एन, इस तरीके से मैंने डिफाइन कर दिया। ठीक है, अब मैं न्यूटन्स आइडेंटिटी यहाँ बनाता हूँ। तो न्यूटन्स आइडेंटिटी का मतलब हो जाएगा S n minus seven into S n minus का S of n minus two minus one equal to zero. अच्छे समझिएगा, प्रॉब्लम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो लिखा गया है इसको अपन इधर लिख लेते हैं, ये एस ट्वेंटी वन है प्लस का एस सेवनटीन है डिवाइडेड बाई एस नाइनटीन है। ये प्रॉब्लम आसान है, लेकिन यहाँ पे इक्वेशन का थोड़ा सा झोल आएगा, आप देखिएगा अभी मैं करूँगा तो, ठीक है, मैच नहीं करेगा क्योंकि गैप आ रहे हैं ना, जैसे इन दोनों में दो का गैप आ गया, फिर दो का गैप आ रहा है। ठीक है, तो मैंने इसमें एन की जगह ट्वेंटी वन डाला, ट्वेंटी वन से स्टार्ट हो रहा है तो मैंने ट्वेंटी वन डाल दिया, तो एस ट्वेंटी वन माइनस यहाँ पे बनेगा ट्वेंटी वन डालने के बाद nineteen equal to seven times S twenty, ये पहला दे दिया। सेम उसी में मैंने एन इक्वल टू ट्वेंटी डाला, नाइनटीन, नाइनटीन क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि नाइनटीन को मुझे इन्वॉल्व करवाना है उसके अंदर। अब तो ये बनेगा एस नाइनटीन माइनस ये वाली टर्म पहले लिख दी एस एटीन, और ये वाली टर्म उधर ले जा रहा हूँ मैं सेवन इंटू एस एटीन, और इसको नाम दे दिया सेकंड। एक बार ये चेक कर लीजिए आप, ये दोनों इक्वेशंस कैसे लिखी है, ठीक है। एक एन बराबर ट्वेंटी वन डालने से आया और एक एन बराबर ट्वेंटी वन नाइनटीन डालने से आया, और ये वाली टर्म कहाँ ले गया मैं, राइट हैंड साइड में, और ये दोनों लेफ्ट में रखी है मैंने। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा, तो S of nine twenty one minus का two time S nineteen plus का एस एटीन, ठीक है, ये आएगा मेरा लेफ्ट हैंड साइड में। एंड राइट हैंड साइड में मुझे क्या मिलेगा भाई, राइट हैंड साइड में मुझे मिलेगा, ये मैंने एक्चुअली में यहाँ गलत लिख दिया, यहाँ एटीन की जगह सेवनटीन आना चाहिए, दो का गैप, इनमें दो का गैप, इनमें दो का गैप, और बीच वाला उधर, तो यहाँ पे एक्चुअली में सेवनटीन आएगा। इधर क्या आएगा, सेवन एस ट्वेंटी माइनस का एस एटीन। इसकी वैल्यू मैं निकाल लूंगा कैसे, इसी इक्वेशन में एन की जगह मैंने ट्वेंटी डाल दिया, इसी इक्वेशन में मैं एन की जगह ट्वेंटी डाल देता हूँ, तो एस ट्वेंटी माइनस का सेवन इंटू एस ट्वेंटी डाला है नाइनटीन माइनस का S eighteen equal to zero, S twenty minus का S eighteen is equal to seven times S nineteen. तो यानी इस पूरे की जगह मैं रिप्लेस कर सकता हूँ सेवन टाइम एस नाइनटीन, तो ये बनेगा S twenty one S of seventeen minus का two time S nineteen equal to seven into seven into S nineteen. I will get S twenty one plus का S seventeen is equal to, ये फोर्टी नाइन हो गया और ये दो उधर जाके प्लस का टू यानी fifty one, fifty one S nineteen. आप एस नाइनटीन को लेफ्ट में लेके आ जाइए, S twenty one S seventeen S nineteen and that is equal to fifty one. यही करना था अपन को, ये ट्वेंटी वन सेवनटीन और नाइनटीन, ट्वेंटी वन सेवनटीन और नाइनटीन का जो वैल्यू आ जाएगा वो फाइनली फिफ्टी वन आ जाएगा। देख लीजिए एक बार। आप Aurous Academy के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपके कोई भी यहाँ की इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए, क्योंकि हम लोग हर दिन कोई ना कोई वन शॉट वीडियो डाल रहे हैं, कभी मैथ्स के, कभी फिजिक्स के, कभी केमिस्ट्री के, एंड पिछले वन वीक से डालना स्टार्ट किए। ये वीडियो डालने के पीछे का रीज़न हमारा है कि आपकी जो प्रिपरेशन है वो अभी फाइनल स्टेज पे है और उसमें रिवीजन का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। एंड बच्चों को ये नहीं पता होता है कि हमें रिवीजन कैसे करना चाहिए, एवं बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि हम रिवीजन में किस तरीके से करें, प्रायोरिटाइज कैसे करें, कि नोट्स पहले करें, पी वाई क्यू करें, या दोनों को मिक्स करें तो भी कैसे डिसीजन ले कि कितने करने चाहिए कितने नहीं करने चाहिए। दूसरी चीज़ रिवीजन को शॉर्ट कैसे बनाएं। तो ये जो आपके लिए हम वीडियो लेके आ रहे हैं शॉर्ट वीडियोज इसीलिए है कि एक चैप्टर को हम आपके एक चैप्टर को चार से पाँच घंटे के अंदर रिवाइज करवा रहे हैं, ठीक है।
चलिए देख लीजिए ये क्वेश्चन, अगले पे चलते फिर। अब ये प्रॉब्लम है for a natural number n, a n equal to nineteen की पावर एन माइनस ट्वेल्व की पावर एन, एंड मुझे इसकी वैल्यू पता करनी है। अब मुझे यहाँ पे क्वाड्रेटिक नहीं दे रखी है, पॉइंट ये है, तो मैं क्या करूँगा, क्वाड्रेटिक अपने से लूँगा, क्योंकि ये अल्फा की पावर एन होता है और एक बीटा की पावर एन होता है। तो मैंने यहाँ पे ए एन को इस तरीके से लिख दिया, अल्फा की पावर एन माइनस बीटा की पावर एन, ऑन कंपेयरिंग अल्फा बराबर नाइनटीन हो गया और बीटा बराबर कितना हो गया मेरा ट्वेल्व, ठीक है। तो फाइनली जो मेरी क्वाड्रेटिक बन जाएगी वो बन जाएगी एक्स स्क्वायर माइनस का थर्टी वन एक्स प्लस का nineteen into twelve equal to zero. मैं इसको नाइनटीन इंटू ट्वेल्व को नाइनटीन इंटू ट्वेल्व ही चलने दे रहा हूँ। ये वो क्वाड्रेटिक है जिसके रूट्स जो होंगे, इसके रूट्स होंगे नाइनटीन एंड ट्वेल्व। अब मैं इस पे न्यूटन्स आइडेंटिटी अप्लाई कर सकता हूँ। न्यूटन आइडेंटिटी अप्लाई करने के लिए अपन को QUADRATIC EQUATION चाहिए, क्योंकि न्यूटन्स आइडेंटिटी में ए बी सी का वैल्यू रखना होता है। ए बी सी का मतलब हो गया एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट, एक्स का coefficient and constant term. X square का कोएफिशिएंट चाहिए अपन को, एक्स का कोएफिशिएंट चाहिए एंड कांस्टेंट टर्म चाहिए। ये तीनों टर्म अपन को मिलेगी तभी एक्चुअली में अपन आगे बढ़ पाएंगे, अदरवाइज नहीं बढ़ पाएंगे भाई न्यूटन्स आइडेंटिटी में। तो न्यूटन्स आइडेंटिटी अब मैं अगर इसमें अप्लाई करूँ तो वो हो जाएगी यहाँ पे a n minus thirty one a n minus one plus का nineteen into twelve a of n minus two and that whole thing is equal to zero. ये न्यूटन्स आइडेंटिटी वाली इक्वेशन आ गई। अब फिर से वही जाते हैं, आप देखो एक नंबर आठ है, एक नंबर नौ है और एक नंबर दस है, तो इसका मतलब तीनों कॉन्जिक्यूटिव है, तो इसका मतलब मुझे हाईएस्ट वाला रखना है, और हाईएस्ट वाले का मतलब क्या हो गया, पुट एन इक्वल टू टेन। आप इसमें एन की जगह टेन सब्सटीट्यूट कर दीजिए, तो ये आएगा a ten minus thirty one a nine plus का nineteen into twelve a eight and that is equal to zero, ठीक है। इसको <coughs> इन दोनों को उधर ले जाओ और डिवाइड कर दो, आंसर आ जाएगा। That is nineteen into twelve a eight, मतलब अब मुझे टर्म्स को बस अरेंज करना और कुछ नहीं, जो दिया है वो मिल गया मुझे। ए नाइन माइनस का ए टेन, तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ भाई nineteen into twelve is equal to thirty one a nine minus का a ten divided by a eight. इतने की वैल्यू मैंने पता कर ली, इतने पूरे की, दैट इज दिस। तो फाइनली मैं इसको फिफ्टी सेवन से क्या कर दूंगा, डिवाइड। आप नाइनटीन इंटू ट्वेल्व को फिफ्टी सेवन से डिवाइड कर दो, जो भी आपका वैल्यू होगा वो आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगले टॉपिक पे चलते हैं। अब अपन बात करते हैं किसी QUADRATIC EQUATION के कॉमन रूट्स का क्या फंडा होता है और उसको किस तरीके से डील किया जाता है। तो सबसे पहला आता है कि भाई कॉमन रूट्स का क्या मतलब है। कॉमन रूट्स का मतलब है एक ऐसा सॉल्यूशन जो दोनों में कॉमन होगा। एक्स की एक ऐसी वैल्यू होगी जो इस क्वाड्रेटिक को भी सेटिस्फाई कर रही होगी और इसको भी सेटिस्फाई कर रही होगी। अब समस्या आती है कि कॉमन एक होता है या दो होते हैं, दोनों पॉसिबल है। एक कॉमन रूट भी पॉसिबल है और दोनों कॉमन रूट भी पॉसिबल है। अपन एक एक केस को डिस्कस करते हैं। अपन सबसे पहले डिस्कस करते हैं case one, that is both Roots are common. तो मैंने एक QUADRATIC EQUATION बनाई, a one x square plus का बी वन एक्स प्लस का c one equal to zero. दूसरी equation a two x square plus का बी टू एक्स प्लस का c two equal to zero. इसके रूट्स मैंने लिए हैं अल्फा एंड बीटा, एंड इसके भी रूट्स मैंने एज्यूम कर लिए अल्फा एंड बीटा, दोनों के सेम रूट्स है। यानी अल्फा बीटा इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है, अल्फा बीटा भी इसको भी सेटिस्फाई कर रहा है। ये तो एक ही तरीके से पॉसिबल लग रहा है भाई अपन को कि दोनों QUADRATIC EQUATION क्या बन जाए, अपनी सेम बन जाए। ये मैं हटा रहा हूँ, थोड़ा सा मिस हो गया था वो प्रिंटिंग में, ठीक है। देखो मैं दोबारा लिख देता हूँ, ये, ये वाला केस अपन डिस्कस कर रहे हैं, a one x square plus का बी वन एक्स प्लस का c one equal to zero, a two x square plus का बी टू एक्स प्लस का c two equal to zero, roots alpha and beta है एंड इसके भी रूट्स अल्फा एंड बीटा है, ठीक है। ये तो एक ही कंडीशन में पॉसिबल हो सकता है कि दोनों के दोनों QUADRATIC EQUATION क्या हो, सेम हो। बट सेम होना जरूरी नहीं है, रेशियो भी सेम हो सकता है, उसको भी सेम ही बोलते हैं। जैसे ये चीज़ x square plus x plus one equal to zero, ये एक एग्जाम्पल है। एंड दूसरा ले लिया मैंने टू एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स प्लस का टू इक्वल टू जीरो। ये दोनों सेम नहीं दिख रही है, एक में टू आ रहा है एक में वन आ रहा है, बट एक्चुअली में देखा जाए तो वो टू कॉमन ले लूंगा तो सेम ही बन जाएगा। तो अपन ऐसा नहीं बोल के अपन ऐसा बोलते हैं कि रेशियो सेम होनी चाहिए। कौन से रेशियो? ये वाले, a one divided by a two का value, b one divided by b two का value and c one divided by c two का वैल्यू। ये तीनों रेशियो अगर सेम आ जाते हैं दो QUADRATIC EQUATION में तो अपन बोलेंगे कि वो दोनों QUADRATIC EQUATION same roots hold करती है। बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है, इजी है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है। अभी देखना सवाल ऐसे ऐसे आते हैं ना इसमें कि आपको इनडायरेक्टली वो ये बोलता है कि दोनों क्वाड्रेटिक की दोनों रूट्स कॉमन है, इनडायरेक्टली। कैसे? जैसे मान लो ये इक्वेशन मैंने दे दी और इसके रूट्स नहीं दिए, मैंने अननोन पैरामीटर्स में दे दी, इसमें अननोन पैरामीटर्स बीच में इन्वॉल्व कर दिए, और ये रूट्स मैंने नॉन पैरामीटर्स में दिए, लेकिन ये रूट, ये जो इक्वेशन है ये मैंने नॉन पैरामीटर्स में दी है, बट ये इक्वेशन जो मैंने नॉन पैरामीटर्स में दी है ये इस टाइप की दी है कि या तो इसके इमेजिनरी रूट्स आ रहे होंगे या फिर इसके इरेशनल रूट्स आ रहे होंगे। दो पॉसिबिलिटी। अपन को पता है इमेजिनरी रूट्स हमेशा पेयर में कर होते हैं, अगर एक कॉमन हुआ तो दूसरा कॉमन होना ही पड़ेगा। मतलब अगर इसका एक रूट टू प्लस आयोटा है तो दूसरा इसका क्या होगा, टू माइनस आयोटा। मान लो टू प्लस आयोटा कॉमन है तो डेफिनेटली इसका जो दूसरा इक्वेशन रूट होगा वो टू माइनस आयोटा होना ही पड़ेगा। सेम लॉजिक, इरेशनल रूट्स भी हमेशा पेयर में अकर होते हैं, बट इसके लिए कंडीशन लगती है। इसके लिए कंडीशन ये लगती है कि कॉफिशिएंट्स शुड बी रेशनल।
जो कॉफिशिएंट होते हैं वो रेशनल होने चाहिए, तब अपन ऐसा बोल सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल लेके बताता हूँ मैं आपको इस वाली चीज़ पे। हाँ चलिए एक एग्जांपल ले लेते हैं अपन, X square plus x minus one equal to zero, ये क्वाड्रेटिक है। अब चेक करिएगा इसके इरेशनल रूट्स आएंगे और वो पेयर में अकर होंगे। पेयर का मतलब कॉन्जुगेट होंगे एक दूसरे का, जैसे इमेजिनरी में कॉन्जुगेट होते हैं वैसे अपन इरेशनल में भी कॉन्जुगेट बोलते हैं। तो ठीक है भाई, निकालते हैं minus one, quadratic formula, plus minus root over b square minus का four a c divided by two into a. तो एक रूट आ रहा है minus one plus root five by two और एक आ रहा है माइनस वन माइनस का रूट फाइव बाई टू। ये एक दूसरे के कॉन्जुगेट कहलाएंगे क्योंकि इसमें रूट के आगे का जो साइन है सिर्फ वो चेंज हुआ है। जैसे कॉम्प्लेक्स में आयोटा के आगे का जो साइन होता है वो चेंज होता है तो एक दूसरे को कॉन्जुगेट बोल देते हैं, वैसे ही इनमें भी रूट्स के आगे का जो साइन है वो चेंज हो रहा है तो एक दूसरे के कॉन्जुगेट है। तो हमेशा ये पेयर में अकर होंगे। तो अगर एक रूट कॉमन हो गया तो डेफिनेटली दूसरा रूट भी कॉमन होगा। तो इनडायरेक्टली उन प्रॉब्लम्स में आपको वो ये बोलना चाह रहा है कि इन इक्वेशंस के दोनों रूट्स कॉमन है एंड आप ये कंडीशन लगाओ, जो अननोन पैरामीटर है इक्वेशन के अंदर उन अननोन पैरामीटर्स को इस कंडीशन की हेल्प से फाइंड आउट करो। ठीक है, ये अपन ने डिस्कस किया केस वन। अब अपन डिस्कस करते हैं case two, that is exactly one root common होता है तो क्या करना होता है। ठीक है, यहां अपन लिया है केस टू। अभी इस पे अपन कुछ प्रॉब्लम्स भी लेंगे। Exactly one root is common. मैंने प्रॉब्लम्स में कुछ प्रॉब्लम्स तो भाई अपने नोट्स के ही रखे, बाकी मैक्सिमम प्रॉब्लम मैंने आपके पीवाईक्यूज के ही रखे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को इन्वॉल्व किया है ताकि उससे आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को डील करने का तरीका भी समझ में आ जाएगा, प्लस एक तरीके से रिवीजन भी हो जाएगा आपका। ठीक है, तो exactly one root is common वाला केस लेते हैं। तो a one x square plus का बी वन एक्स प्लस का c one equal to zero, a two x square plus का बी टू एक्स प्लस का c two equal to zero. इसका रूट ले लिया अल्फा बीटा एंड इसका रूट ले लिया अल्फा गामा। ठीक है, एक कॉमन दिया alpha alpha, beta and gamma common नहीं है। ठीक है, तो कंडीशन क्या होती है, अब देखो मल्टीपल वेज है इसको सॉल्व करने के। पहले तो कंडीशन ही होगी कि भाई अल्फा इसका रूट है तो अल्फा इसको सेटिस्फाई करेगा, अल्फा इसका भी रूट है तो अल्फा इसको सेटिस्फाई करेगा। तो ये बनेगा a one alpha square b one alpha plus का c one equal to zero, a two alpha square plus का बी टू अल्फा प्लस का c two equal to zero. अब इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बेसिकली अपने पास दो मेथड है। एक मेथड जो आपने क्लास टेंथ में सीखा होगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। अपन को सॉल्व करके अल्फा निकालना है। यहाँ पे आपको सॉल्व करके पहले कॉमन रूट निकलता है, वो कॉमन रूट जैसे ही आ जाएगा आप दोनों इक्वेशन में से किसी भी इक्वेशन में डाल देना। कॉमन रूट डालने से जो अननोन पैरामीटर्स होंगे इनमें, वो अननोन पैरामीटर्स की आप वैल्यू फाइंड कर सकते हो इस तरीके से। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करने के दो मेथड है। एक है cross multiplication method, cross multiplication method. Cross multiplication method का मतलब हो गया alpha square divided by minus का alpha divided by and constant divided by. आपको याद होगा ऐसे अल्फा स्क्वायर को छुपा लेते हैं, that is B one C two minus का B two C one, alpha divided by that is A one C two minus का A two C one, A one B two minus का ए टू बी वन। इन दोनों को बराबर करेंगे वहाँ से अल्फा मिलेगा, इन दोनों को बराबर करेंगे वहाँ से अल्फा स्क्वायर मिलेगा। अल्फा का वैल्यू एक जगह से उठा के दूसरी जगह डाल देंगे। यहाँ पे अल्फा चाहिए तो यहाँ पे देखो इन दोनों को बराबर करोगे तो आपको कॉमन रूट पता चल जाएगा, बट अगर आपको अननोन पैरामीटर चाहिए तो आप एक काम करो, अल्फा यहाँ से निकाल लो, वापस रख दो, वो भी तरीका भी सही है। इन दोनों को बराबर कर दो, अल्फा आ गया, लास्ट वाले और फर्स्ट को बराबर कर दो तो उनसे अल्फा स्क्वायर आ गया, अल्फा का वैल्यू उठा के वापस अल्फा स्क्वायर में डाल दो। दूसरा जो तरीका होता है वो जस्ट नॉर्मल कैलकुलेशन है जो अपन ने पढ़ा है भाई, एलिमिनेशन मेथड पढ़ा है, सब्स्टिट्यूशन मेथड पढ़ा है and cross multiplication method tenth class में अपन ने पढ़ा है। ये क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड था, आप इसमें एलिमिनेशन मेथड भी लगा सकते हो कि आप एक काम करो अल्फा स्क्वायर को कैंसिल आउट कर दो, यानी अल्फा स्क्वायर का कॉफिशिएंट देखो, इसका कोई तरीका नहीं है, मैं क्वेश्चन में यूज करूंगा डायरेक्ट, तो मैं यहाँ पे बस आपको बता रहा हूँ पैटर्न, ठीक है। अल्फा स्क्वायर को कैंसिल आउट कर दो, कैसे करोगे, अल्फा स्क्वायर का कॉफिशिएंट दोनों जगह क्या बना दो, सेम मल्टीप्लाई करके, नहीं है तो मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे फर्स्ट इक्वेशन को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया ए वन ए टू से, सेकंड इक्वेशन को मैंने मल्टीप्लाई कर दिया ए वन से, तो डेफिनेटली अल्फा स्क्वायर कट जाएगा। बाकी फिर सोल्व करोगे सब्ट्रैक्ट करने पे, वहां से क्या मिल जाएगा, अल्फा। अल्फा मिल गया तो फिर से वही फंडा कि अल्फा आ गया, किसी एक इक्वेशन में डाल देंगे, डालने के बाद वहां से वो अननोन पैरामीटर आ जाएगा, ठीक है। चलिए इस पे कुछ प्रॉब्लम्स है, अब देखिए वो प्रॉब्लम्स लेते हैं। इन दोनों इक्वेशंस के एक रूट कॉमन है, ठीक है, तो ये जो है ये a equal to three divided by root के अंदर टू बीटा है। यहाँ पे थोड़ा सा मिस प्रिंट है कि एक रूट कॉमन है, ये पहले से दे रखा है, एंड ये जो नंबर है ये स्मॉल ए के बराबर है, what is small ए वो वहां पे दे रखा है, तो बीटा क्या होगा। तो ठीक है भाई, एक रूट कॉमन है तो अपन एक रूट कॉमन का फंडा लगाते हैं, that is x square minus का फाइव ए एक्स प्लस का one equal to zero, x square minus का ए एक्स माइनस का फाइव इक्वल टू जीरो, ऐसे लिख दिया दोनों को। आप चाहो तो इसमें ऐसे ले सकते हो कि ये अल्फा बी अल्फा गामा है और ये अल्फा डेल्टा है। मैंने बीटा क्यों नहीं लिया, क्योंकि बीटा उसने ऑलरेडी अपने नोटेशन में यूज किया कहीं पे, तो बीटा मत लेना वरना कंफ्यूजन हो जाएगा बीटा कौन सा बीटा है। तो आप एक काम करो, उसको अल्फा गामा ले लो और इसको अल्फा डेल्टा ले लो, अल्फा कॉमन है, आप अल्फा रख के सब्ट्रैक्ट करके अल्फा निकालो या डायरेक्ट भी निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ये चीज़ आप इसमें एक्स की जगह अल्फा डाल दो, अल्फा स्क्वायर माइनस का फाइव ए अल्फा प्लस का one equal to zero, alpha square minus का ए अल्फा माइनस का फाइव इक्वल टू जीरो। अब आप चेक करो, इसमें मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड नहीं, मैं सेकंड वाले मेथड से कर रहा हूँ क्योंकि वो ईजी होता है।
जो ये मेथड है जो मैंने यहाँ पे बताया था वर्बली कि आप अल्फा स्क्वायर का कोफिशिएंट सेम बना दिया करो, सब्ट्रैक्ट कर दिया करो एंड वहाँ से अल्फा आ जाएगा। अल्फा को आप किसी एक इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर दो, वहाँ से वो अननोन पैरामीटर आ जाएगा। ये मेथड एक्चुअली में आसान होता है compare to cross multiplication method. वही लगा रहा हूँ मैं, डायरेक्ट सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ बनेगा भाई माइनस का फाइव ए अल्फा प्लस का ए अल्फा प्लस का वन प्लस का फाइव इक्वल टू जीरो। तो माइनस का फोर ए अल्फा बराबर माइनस का सिक्स, यानी alpha is equal to three divided by two A. ये अल्फा आ गया। अब इस अल्फा की वैल्यू आप किसी भी एक इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर दो, चाहो तो फर्स्ट में कर दो, चाहो तो सेकंड में कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, सेम आंसर ही आएगा। ठीक है, मैंने अल्फा की वैल्यू फर्स्ट वाले में डाल दी, तो बनेगा nine divided by four A square minus का five A three divided by two A plus का वन इक्वल टू जीरो। ये इससे कट गया, nine divided by four A square equal to fifteen by two minus one. ये फिफ्टीन बाई टू है, माइनस का उधर जाके प्लस का हो जाएगा, ये वन है उधर जाके माइनस का हो जाएगा। अगली line nine divided by four A square is equal to thirteen by two. Solve कर लेते हैं तो ए स्क्वायर बराबर आ रहा है nine divided by two into thirteen, ये इसको टू में काट देगा, ए का वैल्यू आएगा three divided by two root thirteen. अपन से बोला है कि ये जो वैल्यू है ये ए के बराबर है, देन बीटा किसके बराबर होगा, कंपेयर कर लेंगे, बीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा थर्टीन। तो इस तरीके से अपन इसका आंसर कंक्लूड कर सकते हैं, दैट इज थर्टीन। ठीक है, ये नेक्स्ट प्रॉब्लम है, आप एक मिनट ले लीजिए, ट्राई करिए, फिर मैं डिस्कस करूंगा। चलिए डिस्कस करता हूँ। ठीक है, शायद आपसे बन गया होगा क्योंकि ये इजी है। ठीक है, आ, पहली इक्वेशन एंड दूसरी इक्वेशन में उसने बोला है कि भाई हैव ए कॉमन रूट। अब ये क्लियर नहीं किया कितने कॉमन रूट है। ठीक है, पहली इक्वेशन में नॉन पैरामीटर्स है सारे, दूसरी इक्वेशन में अननोन पैरामीटर्स है। तो पहली इक्वेशन के मैं रूट्स निकालने की कोशिश करता हूँ, पता चल जाएगा, शायद हो सकता है उसके रूट्स अपने इमेजनरी है। तो आपने देखा इसका डी निकाला तो डी लेस देन जीरो आया, तो यानी एक रूट कॉमन नहीं होगा, एक्चुअली में इन दोनों के दो रूट्स कॉमन होंगे। तो ये एक्चुअली में वो वाला केस बन गया जब टू रूट्स कॉमन होंगे, टू रूट्स कॉमन। अगर दो रूट्स कॉमन है तो इसका मतलब ये दोनों इक्वेशन क्या होनी चाहिए, सेम। दोनों इक्वेशन सेम का मतलब रेस्पेक्टिव कोफिशिएंट्स को कंपेयर कर लेंगे अपन, ये वाली चीज। और ये पूरा का पूरा जो रेशियो मैंने एज्यूम कर लिया लेट से के के बराबर है, तो ए का वैल्यू कितना हो गया के, बी का वैल्यू कितना हो गया थ्री के एंड सी का वैल्यू कितना हो गया फाइव के। मुझसे जो पूछा गया वो पूछा गया A plus B plus C that is nine K, and A plus B plus C का वैल्यू नहीं पूछा गया अपन से, A plus B plus C का मिनिमम वैल्यू पूछा गया। तो अपन बोल देंगे भाई A plus B plus C minimum that is nine. क्यों? क्योंकि के जो होगा वो नेचुरल नंबर होगा, क्योंकि A B C natural number है। तो अगर के की जगह वन डालोगे तो नाइन आएगा, टू डालोगे तो डेफिनेटली वो नाइन से मल्टीप्लाई होकर नाइन से बड़ा ही वैल्यू आएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं अब। देखो भाई अब अगला पार्ट शुरू हो रहा है ग्राफ, और ये लास्ट वाला पार्ट जा रहा है, ग्राफ आएगा, ग्राफ के बाद रेंज आएगी, रेंज के बाद फिर लोकेशन ऑफ रूट आएगा, और इसी के साथ अपन इस चैप्टर को फिनिश करेंगे, ठीक है। तो ग्राफ का मतलब हो गया कि QUADRATIC EQUATION के ग्राफ कैसे बनाए जाते हैं। तो जनरली देखो ऐसा होता है, y बराबर f x equal to a x square plus का बी एक्स प्लस का सी। अपन जो x होते हैं वो अपने इनपुट्स होते हैं, x की वैल्यूज रखते चलते हैं, जैसे जैसे इनपुट्स रखते चलेंगे उसके अकॉर्डिंग अपन को y मिलता जाएगा। और x रखा y मिला, पॉइंट्स मिल गए, इसका ये मतलब है उन पॉइंट्स को अपन x y axis में प्लॉट करेंगे। प्लॉट करने के बाद अपन को पैराबोलिक शेप में एक कर्व मिलता है, वो कर्व एक्चुअली में QUADRATIC EQUATION का ग्राफ हो जाता है। तो मैं इसका ग्राफ बनाता हूँ, तो बेसिकली इसके ग्राफ ऐसे पॉसिबल है, ये x है, ये y है, एक ग्राफ तो इसका ये पॉसिबल है। बहुत सारे ग्राफ अच्छे से समझिएगा, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, एक ग्राफ इसका ये पॉसिबल है, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, एक ग्राफ इसका ये पॉसिबल है। तीनों में डिफरेंस क्या है और तीनों को कैसे पता करेंगे वो मैं भी आपको समझाता हूँ, ठीक है। अब आप एक चीज़ ऑब्जर्व करिए, इस ग्राफ ने एक्स एक्सिस को दो जगह इंटरसेक्ट किया है। जब भी कोई ग्राफ एक्स एक्सिस को जिन पॉइंट्स पे टच करता है या इंटरसेक्ट करता है वो पॉइंट्स वो होते हैं जहां पे ग्राफ के रूट्स एग्जिस्ट कर रहे हैं या सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर रहे हैं। इस ग्राफ के दो सॉल्यूशन एग्जिस्ट कर रहे हैं तो इसका मतलब हो गया कि इसका जो d होगा that is greater than zero. ये ग्राफ एक जगह टच कर रहा है तो इसका एक ही सॉल्यूशन आएगा, इसका मतलब हो गया d इक्वल टू जीरो। ये ग्राफ कोई भी जगह टच नहीं कर रहा तो इसका मतलब इसका कोई रियल सॉल्यूशन नहीं है, d लेस देन जीरो। और तीनों अपवर्ड है तो अपवर्ड पैराबोला के लिए स्मॉल ए का वैल्यू क्या होता है, पॉजिटिव। तीनों केस में ए पॉजिटिव। ये कंडीशंस वो है जिनसे अपन को ये पता चलेगा कि अपना कौन सा ग्राफ है। अगर ग्राफ ये है तो आप ये कंडीशन लगा सकते हो, ग्राफ ये वाला है तो ये कंडीशन लगा सकते हो, ग्राफ वो वाला है तो वो कंडीशन लगा सकते हो आप इस तरीके से, ठीक है। देखो मैं कुछ एग्जांपल्स देता हूँ आपको। जैसे यहाँ पे मैंने ले लिया f x equal to x square minus का फाइव एक्स प्लस का सिक्स, ठीक है। मैंने इसको सिंप्लीफाई किया, रूट्स निकाले तो इसके रूट्स आए x minus two into x minus three, यानी ये अपवर्ड पैराबोला होगा क्योंकि एक्स स्क्वायर के आगे का नंबर ए है और वो कैसा है, पॉजिटिव, यानी कौन सा पैराबोला हो गया ये अपवर्ड। और ये दो पॉइंट्स होंगे, एक टू होगा और एक थ्री होगा, इन दोनों पॉइंट से पास करेगा, यानी ये दोनों पॉइंट्स इसके क्या होंगे, रूट्स होंगे। ऐसे ही ग्राफ बना दिया। आप इसका ए चेक करिए पॉजिटिव आ रहा है, और इसका डी चेक करिए वो भी पॉजिटिव आ रहा है। ये अपन वेरीफाई करें ग्राफ से और QUADRATIC EQUATION को मिलाने के बाद। इसका डी निकालो, इसका डी देखो पॉजिटिव आएगा। इसके लिए अगर मैं एग्जांपल लूँ, तो इसमें एक एग्जांपल ले लेते हैं अपन, f x equal to x square minus का फोर एक्स प्लस का फोर। स्प्लिट करते हैं तो ये कुछ ऐसा स्प्लिट होता है एक्स माइनस टू का स्क्वायर, यानी ये स्प्लिट होता है x minus two into x minus two में, सेम रिपीटेड रूट्स जिसे अपन बोलते हैं। तो इसका एक ही रूट आ रहा है और आप ये भी देख सकते हैं कि ये कभी भी नेगेटिव नहीं होगा, पॉजिटिव या जीरो ही हो सकता है। ये नेगेटिव हो सकता है, डिपेंड करता है एक्स और वाई की वैल्यू के ऊपर। तो इसीलिए ग्राफ नेगेटिव साइड में भी है, थोड़ा सा पॉजिटिव थोड़ा सा नेगेटिव, डिपेंड करता है एक्स वाई कैसे। नंबर लाइन पे प्लॉट करके अपन वो भी निकाल सकते हैं कि भाई कब एक्स, आ, कब ये एक्सप्रेशन पॉजिटिव होगा और कब ये एक्सप्रेशन नेगेटिव होगा। ये हमेशा पॉजिटिव होगा या जीरो होगा, यानी इसका ग्राफ कभी एक्स के नीचे बनेगा ही नहीं, ये अपन को पहले से ही पता है। तो इसका जो ग्राफ बनता है कुछ इस शेप में बनता है, आप चेक करेंगे तो इसका एक ऐसा है पॉजिटिव, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट पॉजिटिव है, एंड अगर अपन इसका डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे तो वो वैल्यू आएगी जीरो। निकाल सकते हैं अपन डिस्क्रिमिनेंट, देखो कैसे, b square minus four A C, b square का मतलब हो गया sixteen, minus four A C का मतलब हो गया माइनस सिक्सटीन, तो b square minus four A C will be zero. Third example की बात करता हूँ, थर्ड वाले केस के लिए तो अपन वही ले लेते जो अभी अपन ने क्वाड्रेटिक में देखा था, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी वाला, x square plus x plus one, ये मैंने ले लिया एफ एक्स इक्वल टू, ठीक है। एंड इसके मैंने चेक किए, इसके रूट्स नहीं आ रहे, कैसे पता, क्योंकि इसका डी लेस देन जीरो आ रहा है, मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं हो रहा। तो इस, ये कभी भी एक्स एक्सिस को ना तो टच करेगा ना ही कट करेगा, ऐसे कुछ ऊपर की तरफ बन जाएगा। ये वो वाला ग्राफ है जिसका डी लेस देन जीरो है और एक ऐसा है पॉजिटिव, ठीक है। ये तीन ग्राफ होते हैं अपवर्ड, तीन ऐसे ही होंगे डाउनवर्ड। तीन केस कौन कौन से, डी डिस्क्रिमिनेंट के case, positive, negative and zero, ठीक है। चलिए मैं तीन डाउनवर्ड वाले भी आपको बता देता हूँ। ये एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस एक, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस दूसरा, X axis, Y axis and ये तीसरा, ठीक है। ये वो वाला ग्राफ है जिसका A negative and D positive. I think अब आपको आइडिया लग गया होगा कि डी के ऊपर अपन कमेंट कैसे कर रहे हैं। ए नेगेटिव है एंड डी पॉजिटिव है। डी के ऊपर कमेंट कर रहा हूं मैं इन दोनों पॉइंट से। देखो आपके पास कंडीशन है तो आप ग्राफ पे जा सकते हो, ग्राफ है तो आप कंडीशन पे आ सकते हो, ये ध्यान रखो। जैसे मेरे पास ग्राफ है ये मान लो, तो ग्राफ से मैं ये दोनों कंडीशन बोल रहा हूँ, या ये दोनों कंडीशन है तो इनसे मैं ग्राफ बोल रहा हूँ। डी पॉजिटिव तो इसका मतलब एक्स एक्सिस को उसने दो जगह कट किया होगा। अब दो जगह कट करने वाला भाई ऐसे ही बन सकता है, या तो ऐसे जा रहा होगा, कहाँ कट किया होगा वो लोकेशन ऑफ रूट्स में देखेंगे कि पॉजिटिव साइड कट किया होगा एक्स में, नेगेटिव साइड किया होगा, वो भी अपना पॉइंट नहीं इंपॉर्टेंट, वो अपन लोकेशन ऑफ रूट्स में समझेंगे इस वाले पार्ट को। या फिर ऐसे कट किया होगा, नीचे की तरफ गया होगा, यही पॉसिबल है, बट कुछ ना कुछ घूमेगा तो ऐसे ही, ठीक है।
सेकंड वाला केस देखते हैं। सेकंड वाले केस में देखो उसने ए की जगह टच किया है, तो मैं ये बोल सकता हूँ इसका ए तो नेगेटिव है क्योंकि डाउनवर्ड, और इसका डी क्या हो जाएगा, जीरो। अगर ये दोनों कंडीशन मुझे पता है तो मैं ग्राफ बना सकता हूँ, ग्राफ पता है तो मैं कंडीशन बना सकता हूँ। और थर्ड वाला जो होगा A negative and D is also less than zero, ठीक है। ये टोटल छह ग्राफ आपके। अब देखो इन छहों ग्राफ को मैं एक साथ समराइज कर रहा हूं आपके लिए, आपको एक साथ पता होने चाहिए। अभी इनके ग्राफ्स की रेंज वगैरह वो सब बाद में देखेंगे, ठीक है, अलग से। एक्चुअली में देखो ऐसा होता है, एक दो तीन, तीन ऐसे हो गए, एक दो और तीन, तीन ऐसे हो गए, ठीक है। ये जो ग्राफ होता है, मार्कर चेंज कर लेते हैं, इसका A positive and D positive, A positive but D zero, A positive and D less than zero, A negative D positive, A negative D zero, A negative D less than zero. अच्छा वो एक साथ बना दो, ऐसे याद कर लो, इजी होता है याद करना, ठीक है। अब देखो थोड़ा बहुत मैं वाई के बारे में बता रहा हूँ, वैसे अभी वो दोबारा आएगा वाई वाला रेंज के टर्म्स में, ठीक है, बट फिर भी मैं आपको यहाँ पे भी थोड़ा बहुत बता रहा हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी सी ज़रूरत पड़ेगी आगे के कुछ क्वेश्चन। वाई का मतलब होता है QUADRATIC EQUATION की पूरे की वैल्यू। जैसे आप y इक्वल टू ऐसे लिखते हैं ना, ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी, इसके अंदर x रखूंगा तो इस पूरे का कोई ना कोई वैल्यू आएगा, वो वैल्यू पॉजिटिव आएगा नेगेटिव आएगा, उस पर बात कर रहा हूँ। अगर मैंने x इससे बड़ा रखा, ये बीटा है और ये अल्फा है, इससे बड़ा कोई x रखा तो ग्राफ का है मेरा ऊपर, x के ऊपर है, यानी इनपुट अगर आप बीटा से बड़ा दोगे तो आपका जो आउटपुट आएगा वो कैसा आएगा, पॉजिटिव। इस वाले केस में अगर आपने इनपुट अल्फा और बीटा के बीच में रखा तो आपका आउटपुट कैसा आएगा, नेगेटिव, और अगेन आउटपुट फिर से कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव। यानी इस वाले केस में जो आपका y होता है वो पॉजिटिव भी होता है एंड नेगेटिव भी होता है। मतलब y का मतलब QUADRATIC EQUATION का value positive as well as negative दोनों पॉसिबल है इस वाले केस में, ठीक है। इस वाले केस में आपका जो y होगा उस y का वैल्यू या तो पॉजिटिव पॉसिबल है या सिर्फ जीरो पॉसिबल है, नेगेटिव पॉसिबल ही नहीं है क्योंकि ग्राफ कभी x के बिलो जा ही नहीं रहा। और लास्ट वाला केस जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिस पे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आते हैं क्वाड्रेटिक के, d लेस देन जीरो वाली कंडीशन के, ये लास्ट वाला वो केस है जिसमें आप ये बोल सकते हो कि इसका y या तो हमेशा पॉजिटिव होगा या हमेशा नेगेटिव होगा, डिपेंड करता है a की वैल्यू के ऊपर। A अगर पॉजिटिव है तो y पॉजिटिव है, a अगर नेगेटिव तो y नेगेटिव है, x क्या रख रहे हो उससे कोई मतलब नहीं है। बाकियों के अंदर जैसे फर्स्ट वाले में इसमें a greater than zero, d less greater than zero, a less than zero, but still d greater than zero में डिपेंड करेगा y का वैल्यू x की वैल्यू के ऊपर, ठीक है।
चलिए ये सवाल देखते हैं, ठीक है। देखिए इसने बोला है ए लेस देन जीरो है, यानी डाउनवर्ड पैराबोला होगा। अब डाउनवर्ड पैराबोला में तीन केस बनते हैं भाई, कट कर रहा है, टच कर रहा है या कुछ नहीं कर रहा। अब इसने बोला है ये जो QUADRATIC EQUATION है does not have any real roots, यानी ये वो वाला केस आ गया जब ना तो टच कर रहा है ना ही इंटरसेक्ट कर रहा है, मतलब ये वाला केस। मैंने इसको एफ एक्स के बराबर ले लिया। अब बेहतर होता है QUADRATIC EQUATION को इक्वल टू जीरो ना लेके आप कोई फंक्शन के बराबर ले लो, एफ एक्स नाम दे दो, ठीक है। इसका जो ग्राफ बनेगा इस क्वाड्रेटिक का वो कुछ ऐसा बनेगा, रैंडम बना रहा हूँ भाई मैं, ठीक है। अभी आप उस चीज़ पे मत जाइएगा कि सर आपको कैसे पता चला ये वर्टेक्स यहाँ आएगा। जैसे मैंने इसका जो वर्टेक्स बनाया वो फोर्थ क्वाड्रेंट में बनाया, अभी मैंने रैंडम बनाया, उसका नीड नहीं है अपन को, ठीक है। अपन को ये दो स्टेटमेंट्स प्रूव करने हैं। तो यानी मैं ये बोल सकता हूँ कि इस पूरे क्वाड्रेटिक पे जो भी y की वैल्यू होगी, y मतलब एफ एक्स की वैल्यू, वो सारी की सारी कैसी होगी, नेगेटिव। यानी अगर मैं इनपुट कुछ भी रखता हूँ तो डेफिनेटली उसका आउटपुट क्या आएगा, नेगेटिव आएगा। अब मुझे प्रूव करना है तो मुझे ये देखना है कि ये एक्सप्रेशन ऐसा क्या इनपुट मैं इसके अंदर रखूं कि वो एक्सप्रेशन जनरेट हो जाए, आउटपुट के अंदर वो आ जाए। तो साफ साफ दिख रहा है x equal to minus one डाल दो, यानी पहले वाला जो है वो f of minus one less than zero रखने से प्रूव हो जाएगा। ये f of minus one less than zero क्यों कर दिया समझ आया? इसके अंदर आप एक्स की जगह कोई भी इनपुट रखो, आपका आउटपुट हमेशा नेगेटिव ही आना है। अब मुझे इनपुट क्या रखना है वो सोचना है, तो मैंने यहाँ से सोचा कि इनपुट ऐसा सोचो कि आउटपुट ये बन जाए इसके हिसाब से, तो ऑब्वियस सी बात है माइनस वन है, तो मैंने इसमें माइनस वन रखा, ए माइनस का बी प्लस का सी लेस देन जीरो, ये पहले वाला प्रूव हो गया। सेकंड, इनपुट ऐसा सोचो कि आउटपुट ये आ जाए, तो साफ साफ दिख रहा है three, f of three is again less than zero, that is nine A plus का थ्री बी प्लस का सी लेस देन जीरो। ये दोनों कंडीशंस अपन ने प्रूव कर दी, ठीक है। चलिए अगले प्रॉब्लम पे चलते हैं, ठीक है। अब अगला आता है रेंज ऑफ QUADRATIC EQUATION, ये बहुत काम का टॉपिक है, ठीक है। <clears throat> देखो ऐसा होता है, अपवर्ड में तीन टाइप के पैराबोला होते हैं। मैं कोई भी एक रैंडम ले रहा हूँ, जैसे ये ले लिया मैंने। ये जो पॉइंट होता है <clears throat> ये मैंने ग्राफ लिया है किसका, y equal to A x square plus का बी एक्स प्लस का सी। इसमें जो डिस्क्रिमिनेंट होता है वो होता है बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी, ठीक है। ये जो पॉइंट होता है इस पॉइंट को अपन बोलते हैं वर्टेक्स। ये थोड़ा बहुत अपन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी दोबारा पढ़ेंगे क्योंकि पैराबोला वहाँ पे आना ही है, तो पैराबोला में वर्टेक्स, फोकस सब कुछ वहाँ पे डेटा आएगा ही आएगा। और इसके जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं वो होते हैं माइनस का b by two a comma minus का d divided by four a. ये एक्स कोऑर्डिनेट है वर्टेक्स का और ये वाई कोऑर्डिनेट है वर्टेक्स का। मुझे रेंज पता करनी है, तो रेंज का मतलब हो गया ये मिनिमम वाई हो गया, रेंज का मतलब वाई।
ठीक है, y की क्या वैल्यू आएगी मिनिमम से मैक्सिमम, x पे कोई बाउंडेशन नहीं है अभी तो। तो मैं ये बोल सकता हूँ रेंज का मतलब ये मिनिमम y हो गया और मैक्सिमम y कहाँ तक जाएगा, इनफाइनाइट तक। तो फाइनली इस ग्राफ के हिसाब से जो y बिलोंग्स टू हो जाएगा, हो जाएगा minus d divided by four a से लेके इनफाइनाइट, ये मेरी बन जाएगी रेंज। ठीक है, इस ग्राफ में। अब इस ग्राफ में कोई बच्चा बोलता है सर आपने तो ये वो वाला ग्राफ बनाया जब एक्स एक्सिस को दो जगह कट कर रहा है। अपन ने एक काम करते हैं, ये वाला ग्राफ बनाते हैं जब एक्स एक्सिस को टच कर रहा होगा या जब एक्स एक्सिस के ऊपर से गया होगा, सेम पॉइंट का नाम वही रहेगा। ये वर्टेक्स अभी भी वर्टेक्स है, कोऑर्डिनेट्स क्या है इसके, minus b by two a comma minus d by a, formula same है, यही फॉर्मूला आएगा। ठीक है, इस वाले में भी यही फॉर्मूला आएगा, मतलब यही चीज़ चलेगी यहाँ पे। इसमें जो वर्टेक्स है वो होगी माइनस का b by two a comma minus का डी बाई फोर ए। इसमें जो वर्टेक्स होगी वो भी फिर से माइनस का b by two a comma minus का डी बाई फोर ए। तो इसमें जो वाई होगा वो ग्रेटर देन इक्वल टू होगा माइनस का डी बाई फोर ए, ये मिनिमम हो गया। और इसके अंदर भी जो वाई होगा वो ग्रेटर देन इक्वल टू होगा माइनस का d divided by four a, ये वाई है। कभी कभी सवाल ऐसा भी आ जाता है कि इसकी मिनिमम वैल्यू किस एक्स पे एग्जिस्ट कर रही है, यानी ये ये जब एक्स अपन इस क्वाड्रेटिक में रखेंगे तो इस पूरी क्वाड्रेटिक का जो वैल्यू आएगा वो आएगा माइनस का डी बाई फोर है। ये वो एक्स है जिस पे मिनिमम मिलेगा और मिनिमम क्या है, माइनस का डी बाई फोर है। अपवर्ड जो ग्राफ होता है, अपवर्ड पैराबोला, उसका मैक्सिमा नहीं होता, उसका मिनिमा होता है। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए अगले पे चलते हैं। अच्छा चलिए इसी में बताता हूँ मैं। ठीक है, एक स्लाइड ऐड कर लेता हूँ क्योंकि अभी इसमें ग्राफ में और भी बहुत सारे बच्चे हैं रेंज में। अब अपन डाउनवर्ड की बात करते हैं। ये एक्स है, ये वाई ले लिया अपन ने, तो ऐसे एक अपन ने डाउनवर्ड पैराबोला लिया है। आप देख सकते हो इस डाउनवर्ड पैराबोला में ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट फिर से वर्टेक्स है। कोऑर्डिनेट्स लिखने का फॉर्मूला फिर से सेम है, माइनस का b by two a comma minus का d by four a and quadratic है वाई बराबर ए एक्स स्क्वायर प्लस का बी एक्स प्लस का सी। ठीक है भाई, ये ये मैक्सिमम वैल्यू है वाई की, जो भी वाई एग्जिस्ट करेगा वो इसके नीचे ही एग्जिस्ट करेगा। डाउनवर्ड पैराबोला का मैक्सिमा एग्जिस्ट करता है, मिनिमा एग्जिस्ट नहीं करता है। तो मैं यहाँ पे बोलूँगा जो रेंज होगी y belongs to minus infinite से माइनस का डी बाई फोर ए। ठीक है, अब डाउनवर्ड पैराबोला में भी तीन टाइप के पैराबोला बनते हैं। एक पैराबोला होता है जब एक्स एक्सिस को दो जगह कट किया है, एक पैराबोला होगा जब टच किया होगा, और एक पैराबोला होगा जब ना तो टच कर रहा होगा ना ही कट कर रहा होगा। अपन दोनों केस ले लेते हैं। ये वो वाला पैराबोला ले लिया जब इसने टच किया होगा, और इसी के अंदर, इसी कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री सिस्टम के अंदर मैंने वो वाला पैराबोला भी ले लिया जब ना तो टच कर रहा था ना ही कट कर रहा था। उसके, इसके लिए जो वर्टेक्स होगा वो ये होगा, कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, माइनस का b by two a comma minus का d by four a, and इस वाले में कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे, माइनस का b by two a comma minus का डी बाई फोर ए। ये मैक्सिमम पॉइंट है, इसके नीचे ही लाई करेगा, जो भी वाई होगा ये मैक्सिमम वाई है, इसके नीचे ही आएगा। दोनों केस में यहाँ पे भी y less than equal to minus का d by four है, again y less than equal to minus का d by four है। मैक्सिमम वैल्यू किस एक्स पे एग्जिस्ट कर रही है, minus b by two a, ठीक है। ये सिंपल वाले हो गए जिनमें आपको सीधा सीधा मैं एक ग्राफ दे दूं, y बराबर एक पैराबोला दे दूं और बोलूं इस पैराबोला का या इस क्वाड्रेटिक का मैक्सिमम मिनिमम पता करो या इस क्वाड्रेटिक का आप रेंज पता करो, ठीक है। देख लीजिए एक बार, ठीक है। अब जैसे इसमें अगला प्रॉब्लम क्या है, मैंने वो वाला ले लिया जिसके अंदर मैंने केस बना दिया कि भाई ये रेस्ट्रिक्टेड डोमेन वाला प्रॉब्लम है, तो मैं क्या करता हूँ इसके बीच में एक क्वेश्चन घुसा लेता हूँ पहले, ठीक है। जैसे एक प्रॉब्लम ले रहा हूँ मैं जस्ट प्रैक्टिस के लिए, y equal to x square plus का फाइव एक्स प्लस का टू, इसका आपको रेंज निकालना है, आप ट्राई करिए फिर मैं बताता हूँ, ठीक है। आप लोगों ने ट्राई किया होगा, चलिए मैं डिस्कस करता हूँ, ठीक है। तो ये देखो अपवर्ड पैराबोला है, ठीक है, एंड अपवर्ड पैराबोला में इसका डी निकाल लेते हैं, इसका डी आएगा बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी यानी एट, तो डी जो आ रहा है वो पाँच ऊपर का तीन नीचे का यानी सत्रह, सेवनटीन आ रहा है। तो डी कैसा आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, यानी इसने एक्स एक्सिस को दो जगह कट किया होगा। कहाँ कट किया है नॉट इंपॉर्टेंट, बट कहीं ना कहीं कट किया होगा, क्योंकि एक्स पे कोई बाउंडेशन नहीं है, एक्स बिलोंग्स टू आर है ना। अगर एक्स पे बाउंडेशन होती तो अपन ये चेक करते कि भाई इसका वर्टेक्स एक्चुअली में कहाँ लाई कर रहा है, जो मैं अगले प्रॉब्लम में मैंने वो कंसिडर किया है वो चीज़। इस पॉइंट का अपन को वाई कोऑर्डिनेट पता करना है, माइनस का d divided by four a यानी फोर इंटू वन, तो इसका जो रेंज होगा y greater than equal to minus का सेवनटीन बाई फोर, यानी फाइनल आंसर आएगा y बिलोंग्स टू माइनस का सेवनटीन बाई फोर से लेके इनफाइनाइट। एक और ले लेते हैं, इसमें डाउनवर्ड भी ले लेते हैं, y इक्वल टू, हम्म, अच्छा एक और तरीका बताता हूँ, देखो मैं आपको इसको सोल्व करने का, ठीक है, आप वो वाला तरीका भी लगा सकते हो, ऑफकोर्स आप में से कईयों का पता होगा, परफेक्ट स्क्वायर बनाने वाला तरीका। मैं इसको परफेक्ट स्क्वायर बना दूँ, जो मैंने एक प्रॉब्लम में पीछे किया था, जिसमें एक प्रॉब्लम में आया था alpha square plus beta square का मिनिमम वैल्यू पता करो, जिसमें बना था ए स्क्वायर माइनस का फोर ए प्लस का सेवन, ऐसा कुछ बना था। तो मैंने ऐसा किया था, ए स्क्वायर माइनस का टू ए प्लस का सेवन बना था, सॉरी फोर ए नहीं, मैंने a square minus two a plus one plus six, ये परफेक्ट स्क्वायर बना दिया था, यही मिनिमम हो गया था। ये तरीका भी अपन लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए एक बार लगा के देखते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस ये जो टर्म होती है ये टू ए बी की टर्म होती है, तो इसमें से टू अलग कर लेते हैं, ए अलग कर दिया तो बी का मतलब हो गया फाइव बाई टू, बी का स्क्वायर करके ऐड कर देते हैं, एंड बी का स्क्वायर करके अपन सब्ट्रैक्ट कर देते हैं एंड प्लस टू अलग से। तो ये तीनों टर्म्स एक साथ मर्ज हो जाएंगे, तो y इक्वल टू अपन को मिलेगा x plus five by two का स्क्वायर प्लस इन दोनों को एक साथ ले लेते हैं, तो ये बन गया माइनस का twenty five plus sorry minus का twenty five plus eight divided by four. Minus twenty five plus eight का मतलब हो गया सेवनटीन माइनस का। तो y equal to x plus five by two इसका square plus minus seventeen by four. तो ये एक फिक्स वैल्यू है, है ना, और ये जो वैल्यू है ये पूरी, ये या तो जीरो होगी या पॉजिटिव होगी। मुझे मिनिमम पता करनी है, तो फिक्स है। अब फिक्स वैल्यू में आप क्या ऐड कर रहे हो उसके हिसाब से मिनिमम डिसाइड होगा। जो ऐड करने वाला नंबर जितना छोटा होगा उतना ही मिनिमम छोटा वैल्यू मिलेगा। तो ऐड करने वाले नंबर का वैल्यू छोटे में क्या पॉसिबल है, जीरो ही पॉसिबल है। तो ये जब जीरो होगा तब इस पूरे का मिनिमम होगा and that will be minus seventeen by four. और ये जो minus seventeen by four minimum है ये किस एक्स पे मिलेगा जब ये जीरो होगा। ये जीरो किस एक्स पे हो रहा है, माइनस फाइव बाई टू पे जीरो हो रहा है, ठीक है। चलिए अब अपन नॉर्मल प्रॉब्लम करते हैं, रेस्ट्रिक्टेड डोमेन के करते हैं। रेस्ट्रिक्टेड डोमेन का मतलब हो गया एक्स पे जब बाउंडेशन आ जाएगी तब प्रॉब्लम्स को कैसे डील करेंगे। जैसे ये नेक्स्ट प्रॉब्लम है, इसमें क्या है, ये पहले तो क्वाड्रेटिक है नहीं, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको रिड्यूस करना पड़ेगा क्वाड्रेटिक में सब्स्टिट्यूशन करके, एंड उसके बाद जैसे ही सब्स्टिट्यूशन करूंगा तो कुछ रेस्ट्रिक्शन लग जाएंगे एक्स पे। अभी करंटली इसके अंदर ये मान लेते हैं कि एक्स बिलोंग्स टू are दे रखा है अपन को, तो मैंने इस पूरे को वाई के इक्वल ले लिया, तो ये बनेगा थ्री इंटू टू की पावर एक्स माइनस टू की पावर एक्स की पावर टू इंटू टू की पावर वन माइनस टू। मैंने इसको तोड़ लिया क्योंकि मुझे क्वाड्रेटिक बनाना ही है, तो मैं ऐसे टू की पावर वन को अलग कर लेता हूँ, टू की पावर टू एक्स को लिख देता हूँ टू की पावर एक्स का स्क्वायर, क्योंकि अगली लाइन में अपन टू की पावर एक्स की जगह लेंगे टी। तो ये जो क्वाड्रेटिक है ये क्वाड्रेटिक चेंज हो जाएगी minus two t square plus का थ्री टी माइनस टू। पहले मैंने टी स्क्वायर का टर्म लिखा है क्योंकि अब हमेशा डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखते हैं, एक सिस्टमेटिक पैटर्न होता है लिखने का पॉलिनोमियल को। अब यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना भाई, आपने यहाँ टी स्क्वायर में क्वाड्रेटिक बना दी तो इसका ये मतलब नहीं आप इसका डी निकाल दो और बोल दो कि सर इसका minus d by four a से छोटा वैल्यू होगा, मतलब माइनस इन्फाइनाइट से लेके minus d by four a, downward parabola है तो माइनस इन्फाइनाइट से लेके minus d by four a तक जाएगा, वो गलत तरीका हो जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें एक्स नहीं है, टी है, और टी पूरा कवर नहीं हो रहा है, माइनस इन्फाइनाइट से इनपुट पूरा कवर नहीं हो रहा, तो जितना इनपुट कवर हो रहा है उसके हिसाब से आउटपुट बात करनी है। जैसे अगर मैं एक ग्राफ बनाऊं ऐसे ही रैंडम, ये जो मैंने बोला है इसको समझाने के लिए, जैसे ये कोई ग्राफ बनाया, मान लीजिए मेरे पास x जो है वो यहाँ से लेके यहाँ तक का x है मेरे पास, ये अल्फा और ये बीटा है, ऐसे ही दो नंबर ले लिए, ये a ले लो और ये b ले लो, मेरे पास ये दो ही नंबर हैं और इन दोनों के बीच में जो वैल्यू है वो ही मेरे पास इनपुट का काम कर रही है, बाकी मेरे पास इनपुट है ही नहीं। सिंस अब इनपुट नहीं है तो उनके रेस्पेक्ट में जो आउटपुट मिल रहे होंगे वो भी नहीं मिलने चाहिए, यानी मेरे को जो आउटपुट मिलना चाहिए वो सिर्फ इतना मिलना चाहिए क्योंकि मेरे पास इनपुट ही इतना ही अवेलेबल है।
ये कहलाता है रेंज इन रेस्ट्रिक्टेड डोमेन वाला प्रॉब्लम, जो आपने फंक्शन में भी पढ़ा होगा। ठीक है, ट्वेल्थ क्लास का एक चैप्टर अपना फंक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, पहला ही चैप्टर है मैथ्स का, उसमें ये चीज़ आपने देखी होगी। प्लस ये QUADRATIC EQUATION में भी आता है कि रेंज इन रेस्ट्रिक्टेड डोमेन कैसे निकालते हैं। तो पहले डोमेन पता कर लो रेस्ट्रिक्टेड, उस डोमेन के हिसाब से अपन पहले ग्राफ डोमेन पता कर लेंगे रेस्ट्रिक्टेड डोमेन क्या है, ग्राफ बना लेंगे, उस ग्राफ में शेडेड पोर्शन बना लेंगे वो वाला जो उस रेस्ट्रिक्टेड डोमेन के अंदर है। उस शेडेड पोर्शन का, जैसे मैंने ये शेडेड पोर्शन बना दिया, इस शेडेड पोर्शन का मैक्सिमा पता कर दो और मिनिमा पता कर दो, वही आपकी रेंज हो जाएगी। ठीक है, चलिए ट्राई करते हैं। ठीक है, तो x belongs to R है एंड 2 की पावर x जो होता है उसका ग्राफ कुछ ऐसा होता है, ये x axis है, ये y axis है, 2 की पावर x। तो 2 की पावर x का वैल्यू कैसा होता है, पॉजिटिव, तो यानी t का वैल्यू कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। कब, जब x belongs to R होगा। अपन को t चाहिए था क्योंकि अपनी इक्वेशन अब t के अंदर चली गई, तो t positive, यानी अपन को इसकी रेंज पता करनी है कब, जब t positive होगा। तो अपन इसका ग्राफ बना लेते हैं और उस ग्राफ में से वो वाला ग्राफ शेड कर लेंगे जो t positive वाला है। तो d निकाला मैंने इसका, b square minus का four into two into two. आपको लग रहा होगा सर ये minus two into minus two होना चाहिए, वो माइनस माइनस मैंने प्लस कर दिया डायरेक्टली। आप चेक कर सकते हो ये नेगेटिव आ रहा है, यानी इसका जो भी ग्राफ बनेगा वो नीचे बनेगा इस तरीके से। अब गलती ये मत कर देना कि सर नीचे में मैंने ऐसा बना दिया, जैसे एक बच्चे ने ऐसा बना दिया और एक बच्चे ने मान लो ऐसा बना दिया, इसके हिसाब से जो रेंज हो जाएगी वो अलग हो जाएगी, क्योंकि इसकी जो रेंज है वो ये वाली हो जाएगी, और इसके हिसाब से जो रेंज होगी उसमें मिनिमम मैक्सिमम ये वाला पॉइंट आएगा, मतलब ये ग्राफ अपना शेडेड होगा। मिनिमम कहाँ जाएगा, इन्फाइनाइट तक, बट मैक्सिमम तो ये जाएगा ना। तो ये आपको चेक करना पड़ेगा कि वर्टेक्स किधर जा रहा है। वर्टेक्स का बस क्वाड्रेंट पता करना होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट है या सेकंड क्वाड्रेंट है, और वो ईजी होता पता करना। ठीक है, देखो अपन इधर पता कर लेते हैं। वर्टेक्स, वर्टेक्स जो होती है वो माइनस बी बाई टू है, तो माइनस बी का मतलब हो गया minus three divided by two into A का मतलब माइनस टू, कॉमा माइनस का डी बाई फोर है, डी आपको निकालना ही है तो पता चल ही जाएगा। ये कितना हो गया सोलह और नौ, सोलह और नौ कितना हो गया आ, सात, है ना, तो माइनस का सेवन आ गया ये, divided by four into A, A का वैल्यू कितना है माइनस का टू। आप चेक करो वर्टेक्स जो आ रहा है वो three by four comma seven by minus का डी, अच्छा ये प्लस हो जाएगा क्योंकि माइनस का डी बाई फोर होता है, तो सेवन बाई माइनस का एट आ रहा है या माइनस सेवन बाई एट आ रहा है, यानी वर्टेक्स कौन से क्वाड्रेंट में जा रहा है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो फाइनली इसका जो ग्राफ बनेगा, फाइनली मतलब एक्चुअली मैं एग्जैक्ट ग्राफ नहीं बना रहा हूँ, अप्रोक्सीमेट बना रहा हूँ, अप्रोक्सीमेशन में ही ये ध्यान रख रहा हूँ कि वर्टेक्स कौन से क्वाड्रेंट में जाएगा। कुछ ऐसा ग्राफ बनेगा, ये ग्राफ बनेगा, वो ग्राफ गलत है, कुछ इस टाइप का ग्राफ बनेगा। अब ये जो ग्राफ बना है इस ग्राफ में से वो वाला पोर्शन रख लूंगा मैं जो एक्चुअली में ये टी एक्सिस है, टी के लिए बात हो रही है, तो टी पॉजिटिव का मतलब ये वाला, तो इस वाली साइड पे जो जो ग्राफ है उसको आप शेड कर लो, बाकी को हटा देते। ये वाला ग्राफ अपने काम का है, एंड इस ग्राफ की अब अपन को पता करनी है रेंज। तो रेंज का मतलब इस पॉइंट का जो y होगा that is the maximum value and minimum कहाँ तक जाएगा, माइनस इनफाइनाइट तक। तो इस पॉइंट का y जो आ रहा है वो निकाला है अपन ने, minus plus three by four comma minus seven by eight. तो फाइनली इसकी जो रेंज होगी that is y belongs to minus infinite से लेके minus seven by eight with close bracket, ठीक है। क्लोज ब्रैकेट क्यों? क्योंकि ये x तो काउंट हो ही रहा है ना डोमेन में, डोमेन में ये वाला x नहीं काउंट हो रहा, तो इस जगह का y थोड़ी ना काउंट करना है मुझे, इस जगह का y तो आ ही नहीं रहा ना, इस जगह का y तो उधर जा रहा है, ठीक है। चलिए अगला प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं, बिल्कुल इसी टाइप का है, साइन के अंदर है, यहाँ पे भी सब्स्टिट्यूशन करेंगे तब जाके ये क्वाड्रेटिक में कन्वर्ट होगा। एक बार आप खुद से ट्राई करिए, एक मिनट का टाइम ले लीजिए, फिर मैं डिस्कस करूँगा। चलिए आप लोगों ने ट्राई किया होगा, अब मैं इसे डिस्कस करता हूँ। तो अपन एक काम करते हैं, इसको y के इक्वल ले लेते हैं, पहले तो फंक्शन के बराबर मान लेते हैं, साइन स्क्वायर एक्स माइनस का थ्री साइन एक्स प्लस का फाइव, ठीक है। ठीक है, अब अपन एक काम करते हैं, इसमें साइन एक्स को लेंगे टी, तो ये बन जाएगा y equal to t square minus three t plus five. इसकी मुझे रेंज पता करनी है, ठीक है, but t belongs to R नहीं है, मतलब आप ये मत बोल देनी है सर रेंज के लिए minus D by four A से लेके इनफाइनाइट, अपवर्ड पैराबोला है तो अपवर्ड पैराबोला के लिए ये मिनिमम होता है और मैक्सिमम कहाँ तक जाता है अपना इनफाइनाइट तक, वो नहीं बोल सकते क्योंकि टी पे बाउंडेशन, क्योंकि एक्स पे बाउंडेशन थी, एक्स बिलोंग्स टू आर था तो साइन एक्स पे बाउंडेशन आ गई। जब एक्स बिलोंग्स टू आर होता है तो अपन को पता है साइन एक्स जो होता है वन या वन से छोटा होता है और माइनस वन या माइनस वन से क्या होता है बड़ा। तो यहाँ से मुझे पता चल गया कि टी जो होगा वो माइनस वन से लेके वन के बीच में ही रहेगा, टी वन से छोटा होगा एंड माइनस वन या माइनस वन से बड़ा होगा। तो इसकी रेंज मुझे पता करनी है कब, जब टी का वैल्यू वन से छोटा और माइनस वन से बड़ा। ग्राफ बना लेंगे, अपवर्ड पैराबोला है, चेक कर लेंगे वर्टेक्स कौन से पॉइंट में आ रहा है, उसके हिसाब से ग्राफ बना देंगे और माइनस वन से वन के बीच वाला ग्राफ रख लेंगे, बाकी का ग्राफ हटा देंगे। डी निकाला सबसे पहले, बी स्क्वायर माइनस का फोर इंटू ए इंटू सी, तो डी इज माइनस इलेवन, यानी अपवर्ड पैराबोला होगा, बट अपवर्ड में भी वो वाला पैराबोला जब ना तो ये एक्स को कट कर रहा होगा ना ही एक्स को टच कर रहा होगा, ठीक है। Vertex minus B by two A, तो minus minus plus comma minus D divided by four A, vertex जो आ रही है वो आ रही है पॉजिटिव वैल्यू, दोनों एक्स और वाई पॉजिटिव, तो इसका मतलब इसका जो ग्राफ बनेगा कुछ ऐसा बनेगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में वर्टेक्स है एंड उसके हिसाब से अपवर्ड पैराबोला अपन बना देंगे। ये एक्स है, ये वाई है, कुछ ऐसा पैराबोला बना दिया। ये जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट अपना वर्टेक्स का पॉइंट हो गया, ठीक है। एंड ये पॉइंट जो आ रहा है वो थ्री बाई टू जा रहा है, three by two comma eleven by four. अब चेक करते हैं माइनस वन से वन, माइनस वन इधर कहीं होगा एंड वन इधर कहीं होगा, क्योंकि ये थ्री बाई टू है। थ्री बाई टू जो है वो वन से बड़ा है। आप देखो ना वर्टेक्स का x coordinate three by two आ रहा है, तो माइनस वन से वन के मतलब ये ग्राफ का ये वाला पोर्शन मेरा शेडेड पोर्शन हो गया। इस शेडेड पोर्शन का मुझे रेंज पता करना है, तो इस शेडेड पोर्शन के रेंज का मतलब हो गया मिनिमम वैल्यू इस जगह की और मैक्सिमम वैल्यू इस जगह की। शेडेड पोर्शन के रेंज का मतलब होता है मैक्सिमम वाई पता कर लो, सबसे बड़ा वाई पता कर लो उस शेडेड पोर्शन का, एंड सबसे छोटा वाई पता कर लो उस शेडेड पोर्शन का। तो इस जगह को मैंने नाम दे दिया कैपिटल ए पॉइंट और इस जगह को बोल दिया कैपिटल बी पॉइंट। मैं इधर ले जा रहा हूँ भाई, कैपिटल ए पॉइंट के जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएँगे, एक्स की जगह टी की जगह माइनस वन डाल दो, उसके अंदर माइनस वन, उसके अंदर माइनस वन डालोगे पाँच तीन आठ और एक नौ, वहाँ पे चला जाएगा नाइन। कैपिटल बी के जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएँगे, आप इसमें वन डाल दो टी की जगह, तो जैसे आप डालोगे फाइव और one six, six minus three is three, तो ये हो गया वन थ्री। तो रेंज कहाँ से कहाँ हो गई, range that is y belongs to, I can write three से लेके नाइन। ये वो वाले प्रॉब्लम्स हो गए रेंज के जिनमें आपको डायरेक्ट क्वाड्रेटिक दे रखी थी सब्स्टिट्यूशन करने के पहले या सब्स्टिट्यूशन करने के बाद। अब एक्चुअली में मैं रेंज के अंदर वो वाले प्रॉब्लम्स ले रहा हूँ जिनके अंदर रैशनल एक्सप्रेशंस आते हैं। जैसे ये रैशनल एक्सप्रेशंस है, मैं देखो यहीं पे साइड में आपको बता देता हूँ। चलिए मैं एक स्लाइड ऐड कर लेता हूँ इसके लिए। रैशनल एक्सप्रेशंस की रेंज कैसे निकालते हैं अपन। रैशनल एक्सप्रेशन का मतलब होता है linear by linear, quadratic by linear, linear by quadratic and quadratic by quadratic. इसको करने का मेथड अलग होता है और इन तीनों को करने का मेथड अलग होता है, ठीक है। इसको करने का मेथड हो गया कि जैसे आप लीनियर बाय लीनियर में फंक्शन आप लोगों ने पढ़ लिया है, मैं रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से ही वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं कुछ चीज़ें फंक्शन की यूज कर रहा हूँ यहाँ पे बोलते टाइम। फंक्शन में आपने पढ़ा है कि कोई लीनियर बाय लीनियर होता है तो उसका आप डोमेन कैसे बोलते हो, डिनोमिनेटर नॉट जीरो। और लीनियर बाय लीनियर का रेंज कैसे बोलते हो, ओरिजिनली जो फंक्शन होता है y in terms of x होता है, आप उसको चेंज करते हो x in terms of y में। जैसे आप x in terms of y में चेंज करते हो तो आप बोलते हो denominator not, denominator not equal to zero. जिस पॉइंट पे डिनोमिनेटर जीरो हो रहा है वो पॉइंट वाई से हटा दो, यही तरीका होता है। अगर आप चाहे एक छोटा सा एग्जाम्पल लेना तो आप ऐसे देख सकते हैं x minus one divided by two x minus three.
ठीक है। तो इसमें अगर मैं डोमेन की बात करूँ तो x belongs to R और उसमें से क्या पॉइंट हटाना है, थ्री बाई टू। रेंज की बात करूँ तो ये y in terms of x लिखा हुआ है, इसको अपन उल्टा लिख लेते हैं, that is two x y minus का three y equal to x minus one. X को एक तरफ ले लेते हैं और नॉन एक्स वाली टर्म्स को दूसरी साइड ले जाते हैं, टू एक्स वाई माइनस का x equal to three y minus one. Finally मुझे जो एक्स की वैल्यू मिल रही है three y minus one divided by two y minus one, जो मैंने यहाँ कमेंट किया था एक्स के ऊपर इसलिए डोमेन आया था, सेम कमेंट अपन को यहाँ करना है वाई के ऊपर। तो यहाँ मैं बोल सकता हूँ y belongs to R minus half. Since ये वाई पे कमेंट किया और वाई की वैल्यूज को ये अपन क्या बोलते हैं, रेंज। तो इस तरीके से आप लीनियर बाई लीनियर की रेंज निकाल सकते हो। लीनियर बाई लीनियर की रेंज निकालना बहुत आसान होता है, आप लोगों ने देखा भी। इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है linear by quadratic, quadratic by linear और क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक में। पहले मैं वर्बली बताता हूँ, फिर मैंने देखो ये एक एग्जाम्पल भी लिया है, मैं आपको ये एग्जाम्पल पूरा करके समझाऊंगा, ठीक है। हाँ, तो लीनियर बाई क्वाड्रेटिक या क्वाड्रेटिक बाई लीनियर में अपन क्या करते हैं, y इक्वल टू जो भी एक्सप्रेशन होता है वो ले लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करके x के टर्म्स में क्वाड्रेटिक बनाते हैं। जैसे ही वो x के टर्म्स में क्वाड्रेटिक बनती है, उस क्वाड्रेटिक का अपन बोलते हैं कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जीरो नहीं होना चाहिए, क्योंकि अपन क्वाड्रेटिक के बारे में बात कर रहे हैं। क्वाड्रेटिक का बेसिक कंसेप्ट ही यही होता है कि एक्स स्क्वायर का कॉन्सेप्ट जीरो ना हो, क्योंकि अगर एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जीरो हो गया like this, a x square plus का बी एक्स प्लस का सी, अगर ये टर्म ही गायब हो गई, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट जीरो होने का मतलब ये टर्म गायब होना, तो इसका मतलब ये तो लीनियर में कन्वर्ट हो गया, फिर तो ये क्वाड्रेटिक रहा ही नहीं, क्वाड्रेटिक रहा नहीं तो क्वाड्रेटिक के फंडे लगने भी नहीं चाहिए, फिर इसके अंदर सिर्फ लीनियर के फंडे लगने चाहिए, ठीक है। तो इसलिए अपन एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट को क्या बोलते हैं, नॉन जीरो हो। और दूसरी चीज, सिंस वो क्वाड्रेटिक है एक्स के टर्म्स में, और एक्स जो भी उसको सेटिस्फाई कर रहा है वो रियल वैल्यूज होंगे, चाहे जो भी होंगे, कुछ मिसिंग है कुछ एडेड है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा, बट जो भी वैल्यूज है वो रियल है। अगर जो वैल्यूज उसको सेटिस्फाई कर रही है वो रियल है, तो इसका मतलब उस क्वाड्रेटिक का डी जो होना चाहिए वो greater than equal to zero होना चाहिए। वहां से आपके पास वाई में इनइक्वलिटीज बनती है, उस वाई की इनइक्वलिटीज को अपन को सोल्व करके वाई की रेंज पता करनी होती है। चलिए आइए, एक प्रॉब्लम लिया है अपन ने, उसको अपन ट्राई करते हैं इस मेथड से, ठीक है। तो मैंने इसको ले लिया y equal to x square minus x plus one divided by x square plus x plus one. Cross multiply कर लेते हैं, जैसे अभी जस्ट मैंने बोला था कि आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके एक्स में क्वाड्रेटिक बना लिया करिए। तो ये बनेगा वाई एक्स स्क्वायर प्लस का वाई एक्स प्लस का y equal to x square minus का एक्स प्लस का one, y minus one x square plus y plus one x plus y minus one equal to zero. ये बन गई एक्स में क्वाड्रेटिक। अब इस एक्स की क्वाड्रेटिक से मुझे कुछ कुछ कमेंट्स करने हैं, ठीक है। पहला कमेंट कि इसमें जो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट है वो नॉन जीरो होना चाहिए, यानी y minus one should be non zero. दूसरी चीज, इस क्वाड्रेटिक का जो डी होगा वो ग्रेटर देन इक्वल टू, इन दोनों का कॉमन सॉल्यूशन निकालते हैं।
ठीक, फिर आगे बढ़ेंगे, आगे देखेंगे क्या आता है, यही आंसर है या इसमें और कुछ भी चीज़ें ऐड होगी क्या। तो यहाँ से तो मुझे समझ आ गया कि y का वैल्यू क्या नहीं होगा, वन नहीं होगा। एंड इसकी अगर मैं बात करूँ तो d greater than equal to zero की, तो इसका डिस्क्रिमिनेंट निकाल देंगे और उसको पॉजिटिव बना देंगे। तो y प्लस वन का स्क्वायर माइनस का four times y minus one into y minus one greater than b square minus four a c. B का वैल्यू ये हो गया, a का वैल्यू ये हो गया और c का वैल्यू ये है। सॉल्व करते हैं इसे, y प्लस वन का square minus two y minus two पूरे का square greater than equal to zero. इसको मैंने दूसरे तरीके से लिख दिया, ठीक है। Y प्लस वन का whole square minus two y minus two का होल स्क्वायर बन गया ये। अब इसमें देखो फंडा लग रहा है a square minus b square का, तो अपन एक काम करते हैं अपनी कैलकुलेशन को आसान बनाने के लिए, आप देखो वैसे भी कर सकते थे कि आप यहाँ पे स्क्वायर ओपन कर लेते, यहाँ मल्टीप्लाई कर लेते एंड सोल्व कर लेते, y में क्वाड्रेटिक आती है उस क्वाड्रेटिक के रूट्स निकाल के नंबर लाइन पे प्लॉट करके उसका सॉल्यूशन पता कर लेते। मैं यहाँ पे इजी कॉन्सेप्ट लगा रहा हूँ कि इसमें एक फंडा लग रहा है a square minus b square वाला, तो अपन एक काम करते हैं a minus b a plus b लगा लेते हैं। तो ए प्लस बी ये ब्रैकेट आ गया, ए माइनस बी ये दूसरा ब्रैकेट आ गया अपना। सिंप्लीफाई करते हैं तो three y minus one and ये हो गया अपना माइनस का वाई प्लस का three greater than equal to zero. ये एक इनइक्वलिटी है और इस इनइक्वलिटी का जो सॉल्यूशन निकलेगा वो नंबर लाइन पे प्लॉट करने के बाद ही निकलेगा, ठीक है, ये अपन को पहले से ही पता है। बट अब नंबर लाइन पे प्लॉट करने के प्रॉपर कुछ पैटर्न्स होते हैं। पहला पैटर्न होता है कि x या y जिस पे भी इनइक्वलिटी है, जैसे ये y के अंदर है तो जो y है उसका जो कोफिशिएंट है वो पॉजिटिव का वन होना चाहिए। जैसे यहाँ पे माइनस का वन है तो अपन क्या करेंगे, माइनस कॉमन लेंगे एंड दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं। जब भी कभी किसी इनइक्वलिटी में दोनों तरफ आप माइनस से मल्टीप्लाई करते हो तो इनइक्वलिटी का साइन आपका चेंज हो जाता है। तो ये बन जाएगा three y minus one into y minus three and this thing is less than equal to zero. Number line पे प्लॉट किया, एक वैल्यू वन बाई थ्री है, एक वैल्यू थ्री है, प्लस माइनस प्लस, इसके अकॉर्डिंग जो आंसर है वो है माइनस वन बाई थ्री से लेके थ्री। बट एक्चुअली में मैंने शुरुआत में बोला था कि अपन को ऐसा आंसर लेना है जो इन दोनों को साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई कर रहा हो, दैट इज दोनों का इंटरसेक्शन। तो अपन एक काम करते हैं, इन दोनों का इंटरसेक्शन लिख लेते हैं। इन दोनों का इंटरसेक्शन का मतलब अगर इस रेंज के अंदर y equal to one count हो रहा है तो वो अभी हटाना है क्योंकि वहां पे काउंट करने के लिए मना किया उसने। तो y belongs to one by three से थ्री हो जाएगा और उसमें से अपन वन हटा देंगे। ये अभी फाइनल आंसर नहीं है, ये इंश्योर करिएगा, फाइनल आंसर अभी यहाँ से निकलेगा, ठीक है, ये अभी इंटरमीडिएट आंसर है। अब अपन मैनुअली चेक करेंगे कि y equal to one actually में अपन को मिलेगा या नहीं मिलेगा। मैनुअली चेक करने का देखो मतलब क्या होता है, जो मैंने आपको रेंज के टाइम पे बताया था कि कोई इनपुट जब आप रखते हो ठीक है। अगर वो इनपुट आपके डोमेन में है तो उस इनपुट के रेस्पेक्ट में जो आउटपुट मिल रहा होगा that has to be counted in the range. कोई इनपुट आपने रखा, जैसे मान लो इसमें पूरे में मैंने x की जगह टू रखा और x की जगह टू रखने पे मान लो इस पूरे का वैल्यू आया फाइव बाई टू, तो अगर x इक्वल टू टू मेरा डोमेन में है तो x y equal to five by two मेरा रेंज में होना पड़ेगा। मैं ये वैल्यू एक्चुअली में मैनुअली चेक करूंगा कि y इक्वल टू वन मुझे मिलेगा या नहीं मिलेगा, उल्टा चल के। उल्टा कैसे कि मैंने मान लिया कि y इक्वल टू वन मेरा रेंज में आ रहा है, अब चेक करूंगा कि अगर वो रेंज में है तो वो किसी ना किसी x के रखने पे आया होगा, वो x में पता करूंगा कि वो डोमेन में है या नहीं है। तो एक काम करते हैं अपन y का वैल्यू वन ले लेते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस का x प्लस का one divided by x square plus का x प्लस का वन, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, ये इससे कट गया, ये इससे कट गया, तो अपन को मिलेगा two x equal to zero, finally अपन को मिलेगा एक्स इक्वल टू जीरो। यानी मेरे पास डोमेन में एक ऐसा एलिमेंट आ रहा है जो डोमेन में है, देखो एक्स बिलोंग्स टू आर है, यानी इसमें एक्स की सारी वैल्यूज काउंट हो रही है। डोमेन में एक ऐसा एलिमेंट है जिसको अगर मैं इस एक्सप्रेशन में रखता हूँ तो इस पूरे एक्सप्रेशन का वैल्यू कितना आएगा, वन। अगर इसका वैल्यू वन आ रहा है तो ऑब्वियस सी बात है भाई ये काउंट होना चाहिए, यानी वो सॉल्यूशन पूरा अपना करेक्ट नहीं है। वो सॉल्यूशन एक्चुअली में देखो गड़बड़ क्या है ये समझना, इस सॉल्यूशन में y इक्वल टू वन अपना हटाना मजबूरी होता है क्योंकि ये क्वाड्रेटिक के पॉइंट ऑफ व्यू से अपन सॉल्यूशन निकाल रहे हैं, एंड जरूरी नहीं है ना ये क्वाड्रेटिक के पॉइंट ऑफ व्यू से ही निकले, ये तब भी निकल सकता है जब इसमें से कुछ टर्म्स कैंसिल आउट हो जाए और कुछ टर्म जो बचे उसका सॉल्यूशन निकाल दे अपन। तो फाइनल आंसर एक्चुअली में अपन यहाँ लिखेंगे, फाइनल आंसर, इसका जो फाइनल आंसर होगा वो y belongs to one by three से थ्री होगा। फाइनल आंसर में y इक्वल टू वन रेंज में काउंट करेंगे। ध्यान रखिएगा रेंज के जो प्रॉब्लम्स होते हैं उसमें बच्चा यहाँ जो आंसर आता है उसी को ही फाइनल आंसर मान लेता है। ये आंसर फाइनल आंसर नहीं है, यहाँ जो y हट रहा है उस y को आपको मैनुअली चेक करना पड़ेगा कि वो y एक्चुअली में हटेगा या काउंट होगा। अगर मान लेता हूँ मैं यहाँ पे मेरे पास ऐसे x की वैल्यू आती है जो पॉसिबल ही नहीं होती, तो इसका मतलब y इक्वल टू वन फाइनली मुझे फिर हटाना ही पड़ता क्योंकि डोमेन में मेरे पास कोई ऐसा x पॉसिबल नहीं है जिसको रख दूँ तो मैं y मिल जाए, ठीक है। इसके अलावा देखो मैं एक और टाइप है जिस पे मैंने प्रॉब्लम नहीं ली है, लेकिन मैं आपको वर्बली बता देता हूँ उसको आपको कैसे करना है। क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक में एक अच्छा क्वेश्चन आता है, जैसे अपन, अपन ने देखा कि अपन रेशनल एक्सप्रेशन की रेंज पढ़ रहे हैं, तो रेशनल एक्सप्रेशन में अपन ने क्या लिया था, लीनियर बाई लीनियर, जिसमें मैंने एक एग्जांपल करके बताया आपको। ये एग्जांपल आप लोगों ने फंक्शन में भी किया होगा। फिर आता है quadratic by linear, linear by quadratic और quadratic by quadratic. Quadratic by quadratic में एक बहुत बढ़िया प्रॉब्लम आता है जिसको बच्चे कई बार जल्दी जल्दी के चक्कर में, क्योंकि उनको लगता है कि भाई मेंस है, मेंस में टाइम कम मिलता है, तो टाइम कम मिलता है तो एक काम करते हैं, जैसे प्रॉब्लम मिला तुरंत शुरू हो जाते हैं, पढ़ते भी नहीं अच्छे से।
आप हमेशा ये ज़रूर चेक करना क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक में कहीं फैक्टर्स होके एक फैक्टर कट तो नहीं रहे, क्योंकि क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक में एक प्रॉब्लम ऐसा भी आता है कि जिसमें एक कॉमन फैक्टर होता है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का, वो कॉमन फैक्टर कट जाता है। कॉमन फैक्टर कटने के बाद वो प्रॉब्लम एक्चुअली में क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक की जगह लीनियर बाई लीनियर में चली जाती है। जैसे इस प्रॉब्लम में आप देख सकते हो कि इन दोनों में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, तो ये एक्चुअली में क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक ही है। बट मैं ऐसे और एग्जाम्पल्स ले सकता हूँ, जैसे एक एग्जाम्पल ले लिया एक्स स्क्वायर माइनस का फाइव एक्स प्लस का six y equal to divided by x square plus का एक्स माइनस का टू। इस न्यूमरेटर के जो फैक्टर्स होंगे वो x minus two into x minus three होंगे। एक काम करते हैं, यहाँ माइनस ले लेते हैं। डिनोमिनेटर के जो फैक्टर होंगे वो x minus two into x plus one होगा। आप चेक कर सकते हो एक्स माइनस टू एक कॉमन फैक्टर है, ये काट देंगे। ये काटने के बाद ये प्रॉब्लम चेंज होगी y equal to x minus three divided by x plus one. मुझे इसकी रेंज निकालनी है, जो कि मेरे लिए आसान है निकालना compare to quadratic by quadratic वाले। क्वाड्रेटिक बाई क्वाड्रेटिक वाले अगर आप रेंज निकालते हैं तो टाइम टेकिंग होता है, ज़्यादा टाइम लेता है, जो कि अभी अपन ने एक प्रॉब्लम करके देखा। लीनियर बाई लीनियर वाले में आप देखो मैंने छः लाइन में कर दिया, ये छः लाइन भी तब जब मैं आराम आराम से लिख रहा हूँ। ऑफकोर्स अपन बीच में कुछ कुछ लाइन्स को मिस करके जंप करके आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए ये प्रॉब्लम हो ही गया, चलिए अगला प्रॉब्लम लेते हैं, ठीक है। ये कोई QUADRATIC EQUATION है एंड इस QUADRATIC EQUATION का वैल्यू हमेशा पॉजिटिव है। यहाँ पे लिखा हुआ देखिए for all x, for all x का मतलब हो गया every x belongs to R. इस QUADRATIC EQUATION का वैल्यू हमेशा पॉजिटिव है, यानी ये मतलब हो गया कि ये QUADRATIC EQUATION हमेशा अपवर्ड होगा। हमेशा अपवर्ड का मतलब ये वाला ग्राफ अपवर्ड पे रहा बोला, ये वो वाला ग्राफ होता है जिसमें अपन ये बोलते हैं f x that is QUADRATIC EQUATION, इसकी वैल्यू पूरे की हमेशा पॉजिटिव होगी। ये वो वाला ग्राफ है, इनपुट पे फर्क नहीं पड़ता है आउटपुट की वैल्यू का, आउटपुट आपका हमेशा पॉजिटिव आएगा, इनपुट आप कुछ भी रखिए डजेंट मैटर। अगर ये वाला ग्राफ है तो यहाँ पे ये वाला ग्राफ अपन को कैसे पता चल रहा है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कैसा है वन, वन का मतलब कैसा है पॉजिटिव, और जब भी एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट पॉजिटिव होता है तो ग्राफ कौन सा बनता है अपवर्ड, पहली चीज तो। दूसरी चीज उसने बोला है कि इस पूरे का वैल्यू पॉजिटिव होना चाहिए हर एक्स के लिए। तो अगर मैं आपको बाकी के ग्राफ बताऊं अपवर्ड में, ये वाला एंड एक और ग्राफ होता है अपवर्ड में ये वाला। ये वाला इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये समवेयर पॉजिटिव समवेयर नेगेटिव है, y is somewhere positive यानी QUADRATIC EQUATION की value somewhere positive somewhere negative होगी। ये somewhere positive and somewhere zero होगा, ये ऑलवेज पॉजिटिव है एंड ऑलवेज पॉजिटिव वाला केस है। अब इसमें देखो याद करो, मैंने आपको अभी कुछ टाइम पहले ही जब ग्राफ बताए थे तब ये बताया था कि आपको ग्राफ से कंडीशंस पता होनी चाहिए और कंडीशन से ग्राफ पता होनी चाहिए। जैसे अगर मेरे सामने मान लो ये ग्राफ आ गया तो मेरे दिमाग में इसकी कंडीशन आ जानी चाहिए कि इसकी कंडीशंस क्या होगी। इसकी कंडीशन होती है A positive and D negative, ये दो कंडीशन आपके दिमाग में आ जानी चाहिए बस, क्योंकि ये ही कंडीशन लगा के आपको इनइक्वलिटी जनरेट करनी है और इस इनइक्वलिटी से ए का वैल्यू निकालना है। तो एक काम करते हैं, अब ये QUADRATIC EQUATION लेते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस का टू ए एक्स प्लस का टेन माइनस का three a greater than zero. इसमें मैं कर देता हूँ डी लेस देन जीरो। इसमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ऑलरेडी पॉजिटिव है तो एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को पॉजिटिव बनाने की नीड नहीं है, एक मतलब ये करने की नीड नहीं है, ये ऑलरेडी मेंशन्ड है। तो फोर ए स्क्वायर माइनस का four into one into ten minus का three a, this whole thing less than zero. ये डी लेस देन जीरो वाला इक्वेशन है। सोल्व करना है भाई इसे, तो फोर ए स्क्वायर, एक काम करते हैं फोर कॉमन ले लेते हैं, ये फोर यहाँ से कॉमन आ जाएगा, गायब हो जाएगा, तो ए स्क्वायर प्लस का थ्री ए माइनस का टेन लेस देन जीरो। इसका मिडिल टर्म स्प्लिट हो रहा है फाइव और टू में, मतलब प्लस का फाइव एंड माइनस का टू। देखो ना आंसर भी वैसे ही है, प्लस फाइव माइनस टू, एक ही जगह लिखा हुआ है बट ठीक है, फिर भी ये भी हो सकता था, ठीक है, ये वाला भी हो सकता था। या आपने देखा होगा कि कई बार आंसर नहीं देता तो आंसर का सबसेट दे देता है, तो आंसर का सबसेट भी देखना पड़ता है अपन को, ठीक है। तो सोल्व करते भाई इसे, तो ये ए प्लस फाइव बनेगा एक फैक्टर और दूसरा फैक्टर बनेगा ए माइनस टू। मैं आप लोगों को फैक्टर बनाना बहुत अच्छे से सिखा चुका हूँ, तो अब मैं डायरेक्ट फैक्टर लिख रहा हूँ तो आप लोग कैच कर पा रहे होंगे शायद मैंने डायरेक्ट फैक्टर कैसे लिखा है। मैंने ऐसे माइंड में दो नंबर सोच लिए कि जिनका प्रोडक्ट माइनस टेन आना चाहिए तो डेफिनेटली उनमें से एक तो नेगेटिव होना ही होना पड़ेगा, क्योंकि दो नंबर्स का प्रोडक्ट नेगेटिव तब आता है जब एक नेगेटिव होगा, तो मेरे दिमाग में आ गया एक नेगेटिव होगा। दूसरी चीज़ मैंने देखा कि भाई दोनों का जो सम है वो प्लस थ्री आना चाहिए, यानी बड़े वाला नंबर पॉजिटिव होगा और छोटे वाला नंबर नेगेटिव होगा। तो माइनस टेन के मेरे दिमाग में माइनस फाइव और टू आ गया था, तो माइनस फाइव और टू में अब बस मुझे ये इंश्योर करना था कि माइनस फाइव पे आएगा या टू पे आएगा, वो यहाँ से इंश्योर कर दिया मैंने, ठीक है। चलिए इसको नंबर लाइन पे प्लॉट कर लेते हैं। ये वैल्यू माइनस की फाइव हो गई, ये वैल्यू टू हो गई, प्लस माइनस प्लस, अपन को चाहिए माइनस वाला, तो अपना फाइनल आंसर हो जाएगा माइनस फाइव से टू, यानी बी फॉर बॉम्बे इस प्रॉब्लम का राइट आंसर होगा। चलिए अगले प्रॉब्लम पे चलते हैं। हाँ, एक मिनट लीजिए, आप इसे ट्राई करिए, फिर मैं डिस्कस करता हूँ। हाँ भाई, तो आप लोगों ने ये ट्राई किया होगा, चलिए ये डिस्कस कर लेते हैं। The integer k for which the inequality is valid for every x belongs to R. ये क्वाड्रेटिक का मतलब ये एक पैराबोला है, इस पैराबोला का वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होगा हर एक्स के लिए। तो के का रेंज क्या होगा, के का रेंज निकालेंगे और उस रेंज में जो इंटीजर वैल्यू आ रही है वो इंटीजर वैल्यू पता कर लेंगे। तो ये अगेन फिर से वैसा ही हो गया जैसा लास्ट वाला क्वेश्चन था कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है वो पॉजिटिव है, तो ये अपवर्ड पैराबोला होगा। अपवर्ड पैराबोला की जो कंडीशन होती है वो होती है a greater than zero and d less than zero. अपन को इसका डिस्क्रिमिनेंट जो है वो नेगेटिव करना है और ए तो वैसे ही पॉजिटिव है तो इसका डिस्क्रिमिनेंट नेगेटिव कर देते, that is b square three k minus one का स्क्वायर माइनस का four times a into c, eight k square minus का seven and this whole thing less than zero. Simplify करते हैं, ये फोर कॉमन ले सकते हैं अपन, फोर कॉमन लेके वहाँ जीरो में चला जाएगा क्योंकि zero divided by four is zero. बाकी सिंप्लीफाई कर लेते हैं, नाइन के स्क्वायर माइनस का सिक्स के प्लस का वन माइनस का एट के स्क्वायर प्लस का seven and less than zero, ये मिलके अपना बन जाएगा के स्क्वायर माइनस का सिक्स के प्लस का एट लेस देन जीरो। इसका मिडिल टर्म स्प्लिट हो रहा है चार और दो में, ठीक है। तो अगेन k minus four and k minus two less than zero, तो के की जो रेंज आ रही है प्लस माइनस प्लस वो आ रही है टू से लेके फोर। के की रेंज टू से लेके फोर है तो टू से लेके फोर के बीच में the integer k for which कौन सा इंटीजर लाई कर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है बीच में कौन सा इंटीजर लाई करेगा, थ्री वाला इंटीजर लाई करेगा। ठीक है, तो इसका आंसर होगा k equal to three will be the integer that lies in that range which will satisfy this equation. ठीक है, हाँ भाई, अब स्टार्ट करते हैं अपन location of roots, last topic है इस चैप्टर का। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, क्यों? क्योंकि लोकेशन ऑफ रूट्स के जो क्वेश्चंस होते हैं वो एडवांस लेवल तक में भी आते हैं अच्छे वाले। ठीक है, एडवांस के क्वेश्चन देखो, अब कई टॉपिक्स ऐसे हैं जहाँ से एडवांस लेवल के क्वेश्चन बनना ही पॉसिबल नहीं है, बट कई टॉपिक्स ऐसे हैं जहाँ पे एडवांस लेवल के क्वेश्चन ईजिली बन जाते हैं, जैसे लोकेशन ऑफ रूट्स है। जैसे बहुत सारे फंडे हैं जिनको आपको समझने की नीड है, काफ़ी सारी कंडीशंस आएगी, उन कंडीशंस को मैं डिराइव कैसे कर रहा हूँ, जनरेट कैसे कर रहा हूँ, बस आपको वो समझने की नीड है। याद ऑटोमेटिकली हो जाती है वो जब आप समझ जाते हो कि एक्चुअली में डिराइव कैसे किया जा रहा है। ठीक है, तो सबसे पहला जो है लोकेशन ऑफ रूट में वो है both the roots are greater than a number k, यानी दोनों के दोनों रूट्स जो है उस नंबर के से क्या होगी, बड़ी। तो मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले पॉसिबल ग्राफ बना रहा हूँ। तो मैंने एक काम किया, एक्स एक्सिस पे किसी जगह पे यहाँ पे नंबर डाल दिया मैंने के, और मैंने बोला दोनों रूट्स इससे बड़ी है, तो जो पॉसिबल ग्राफ बनना चाहिए अपवर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से वो कुछ ऐसे बनने चाहिए, यही पॉसिबल है। ठीक है भाई, डाउनवर्ड को भी ले लेते हैं साथ के साथ। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, यहाँ मैंने नंबर रख दिया के। जो पॉसिबल ग्राफ है इससे दोनों रूट्स कैसे बड़ी होनी चाहिए, कुछ ऐसे ग्राफ पॉसिबल। अब मैं चाहता हूँ कंडीशन जनरेट करना जो कि दोनों में एक साथ लगे, दोनों के लिए अलग अलग नहीं करना है कि अपवर्ड के लिए अलग सॉल्यूशन निकालेंगे, डाउनवर्ड के लिए अलग सॉल्यूशन निकालेंगे और फाइनल जो सॉल्यूशन आएगा उसका यूनियन कर देंगे।
हेलो हेलो।
तो मेरे को एक साथ कंडीशन करनी है। तो देखो पहली कंडीशन तो मुझे ये दिख रही है कि डिस्क्रिमिनेंट जो होना चाहिए वो जीरो या जीरो से बड़ा होना चाहिए, क्योंकि कि यहाँ पे एक ग्राफ ऐसा भी बन सकता है ना, इसके इधर जाता हुआ ऐसा दिख रहा है कि सर ग्राफ इसके इधर बनने चाहिए, तो ये भी तो बन गया ये। ठीक है, तो पहली कंडीशन तो ये होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन ये भी जरूरी है कि minus b by two a का वैल्यू कैसे क्या होना चाहिए, बड़ा। कोई बच्चा बोले sir d greater than equal to zero काफ़ी है ना, नहीं ये भी काफ़ी नहीं है। देखो ऐसे यहाँ के है तो डी ग्रेटर देन जीरो तो इसका भी होगा, जबकि इसमें दोनों रूट्स कैसे बड़ी कहाँ है। ठीक है, ये वाले ग्राफ भी काउंट हो जाएंगे इसके अंदर, यानी ये भी जरूरी है और ये भी जरूरी है, बट ये दोनों भी सफिशिएंट नहीं है। कैसे देखिए मैं बताता हूँ, ये हटा देता हूँ मैं थोड़ा सा। ठीक है, ऐसा ग्राफ जिसमें ये दोनों कंडीशन सफिशिएंट नहीं है वो वाला देखते हैं। एक ऐसा ग्राफ जिसका d greater than equal to zero ले लेते हैं और minus b by two a जो होगा वो कैसे बड़ा होगा। देखो मैंने एक ग्राफ बनाया, यहाँ पे के रख दिया और ऐसा कुछ बना दिया, वर्टेक्स इधर जा रहा है। आप देखो इसका d greater than equal to zero है, ये सेटिस्फाई हो रहा है, और माइनस बी बाई टू है, जस्ट वर्टेक्स के आगे ही है, वर्टेक्स के तो बहुत आगे है ना, तो ये तो गड़बड़ है, यानी ये वाला ग्राफ काउंट नहीं होना चाहिए ना। तो यानी एक कंडीशन की और नीड है अपन को। वो जो कंडीशन है वो कंडीशन ये होती है कि इसमें अगर मैं एफ ऑफ के का वैल्यू देखूं, एफ ऑफ के का वैल्यू वो आ रहा है पॉजिटिव, और इसके अंदर अगर मैं एफ ऑफ के का वैल्यू देखूं तो वो कैसा आ रहा है, नेगेटिव, और इसका ए कैसा है, नेगेटिव, और इन वालों के लिए ए कैसा है, पॉजिटिव। मुझे मर्ज करना है इनको, ठीक है। मर्ज करने का मतलब ये हो गया कि भाई मैं दोनों को एक साथ मिला के ऐसे बोल सकता हूँ, ए इंटू एफ ऑफ के का जो प्रोडक्ट का वैल्यू होगा वो कैसा होगा, पॉजिटिव। और आप इसको ऐसे फील करो, एफ ऑफ के पॉजिटिव है तो यानी जो के होगा वो दोनों रूट्स के आउटसाइड में ही होगा, कहीं या तो लेफ्ट में होगा या राइट में होगा, होगा तो आउटसाइड में, बीच में नहीं होगा, क्योंकि बीच में तो ग्राफ नीचे चला गया ना। इसके हिसाब से बात कर रहा हूँ मैं, यानी दोनों रूट्स के कहाँ होगा, बाहर ही होगा, ठीक है। और मैंने कुछ से मल्टीप्लाई किया ए से। अब इसमें गड़बड़ी हो गई कि अगर के एफ ऑफ के पॉजिटिव है तो आपको ऐसा लग रहा है सर वो दोनों रूट्स के बीच में होना चाहिए, बट ए भी तो नेगेटिव है, अपन को मल्टीप्लाई करना है तो ए नेगेटिव है तो एफ ऑफ के भी कैसा होना चाहिए, नेगेटिव, ताकि प्रोडक्ट कैसा आ जाए दोनों का, पॉजिटिव। एफ ऑफ के नेगेटिव तो होगा जब दोनों रूट्स के बाहर की तरफ पॉइंट होगा, इधर या उधर। ये तीन कंडीशन होती है तब अपन बोलते हैं both the roots are greater than a fixed number K. तो आपको अगर कभी भी ऐसा सवाल दिया जाए कि both the roots are greater than a fixed number, तो आपको ये तीनों कंडीशन अप्लाई करनी है। अब देखो मेरे को याद नहीं थी, मैंने जस्ट ग्राफ बनाया और ग्राफ बना के डिराइव कर लिया। अगर आपको याद है तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो आप इस तरीके से ग्राफ बना के डिराइव कर सकते हैं, क्योंकि जस्ट कोई कंडीशन नहीं याद मुझे, छोटी सी बेसिक सी, उसकी वजह से प्रॉब्लम सॉल्व करना इज नॉट जस्टिफाइड, ठीक है। प्रॉब्लम छोड़ दोगे आप, ठीक है, आपको कोई कंडीशन नहीं पता होती, वो जस्टिफाइड नहीं होता यार, ठीक है। अगला जस्ट इसका उल्टा है कि both the roots are less than the number K. तो ठीक है भाई, अपन इसमें भी ग्राफ बना लेते हैं। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो एक काम करते हैं पहले के को फिक्स करते हैं, यहाँ के है तो अपवर्ड बना दिया और एक और ऐसा बना दिया। इसमें दोनों रूट्स उस नंबर के से क्या है, छोटी। डाउनवर्ड भी ले लेते हैं, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, यहाँ पे के लिया है, दोनों रूट्स इस के से छोटी है तो ऐसे बना दिया। फिर से कुछ हद तक वैसे ही कंडीशन आ रही है जैसा पीछे वाला देखा था अपन ने। पहला कंडीशन तो d greater than equal to zero, but ये सफिशिएंट नहीं है, क्योंकि d ग्रेटर देन जीरो तो भाई ऐसे भी ग्राफ का भी होता है जब दोनों रूट्स उधर चली जाए, एक रूट इधर, ये के जो है दोनों रूट्स के बीच में लाई करता है। तो दूसरा कंडीशन अपन को ऐसा फील आ रहा है कि सर अपन इस पे कंडीशन डाल देते हैं माइनस बी बाई टू है वर्टेक्स के एक्स कोऑर्डिनेट पे। ये वर्टेक्स का जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो इस नंबर से क्या होना चाहिए, छोटा।
ये वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट इस नंबर से छोटा, तो वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट के से छोटा, बट ये दोनों भी सफिशिएंट नहीं है। अभी जस्ट मैंने आपको बताया था ये वाला केस, यहाँ के ले लिया और ऐसे कोई ग्राफ बना दिया, वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट यहाँ है, ये है माइनस बी बाई टू है। आप देखो ये दोनों कंडीशन इस ग्राफ में जस्ट सेटिस्फाई हो रही है, d greater than equal to zero में लग रहा है, इसमें माइनस बी बाई टू है लेस देन के, लेस देन के वो भी लग रहा है, बट ये ग्राफ क्या इस लैंग्वेज को सेटिस्फाई कर पाएगा? बिल्कुल नहीं। क्यों? क्योंकि दोनों रूट्स कैसे छोटी नहीं, एक रूट कैसे बड़ी है और एक रूट कैसे छोटी है, ठीक है। तो थर्ड कंडीशन जो फिर से आएगी वो आएगी a into f of k, sorry a into f of k, and ये प्रोडक्ट कैसा आना चाहिए फिर से पॉजिटिव, यानी फर्स्ट वाले में और लास्ट वाले में a into f of k greater than zero, यानी इसके जस्ट पीछे वाले में और इस वाले में जो डिफरेंस आया है वो सिर्फ इस बीच वाली कंडीशन का है। उसमें minus b by two a कैसे बड़ा होता है, क्योंकि के दोनों रूट्स के पहले लाई कर रहा है, और इसमें के जो है दोनों रूट्स के बाद में लाई कर रहा है। बाद में और पहले का मतलब समझ लो, एक्स एक्सिस के हिसाब से बात कर रहा हूँ, इधर जाने का मतलब बड़ा, उधर जाने का मतलब छोटा, वो पहले है और ये बाद में है, ठीक है। इसमें के बाद में लाई कर रहा है तो minus b by two a छोटा होगा। आप देखिए उसमें कंडीशन में, ये देखिए सिर्फ ये फर्क है, बाकी की दोनों की दोनों कंडीशन एज इट इज है, ठीक है। ये d greater than equal to zero, a into f of k, जैसे इसमें आप चेक करिए ये एफ ऑफ के है, तो इसमें एफ ऑफ के कैसा है, नेगेटिव है, और ए बी कैसा है, नेगेटिव, तो फाइनली प्रोडक्ट कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव। इसमें एफ ऑफ के की बात करूं तो इसमें एफ ऑफ के कैसा है अपना, पॉजिटिव, और ए कैसा है, पॉजिटिव, तो प्रोडक्ट कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव, ठीक है। एंड ये तभी पॉसिबल होगा जब दोनों रूट्स के आउटसाइड अपना के होगा, ठीक है। चलिए देख लीजिए, अगला क्वेश्चन लिया है मैंने एक, वो क्वेश्चन ट्राई कर लेते हैं, ठीक है। If both the roots of this interval are less than five, यानी दोनों के दोनों रूट्स इस QUADRATIC EQUATION की पाँच से छोटी है, तो के का इंटरवल क्या होगा वो पता करना है, ठीक है भाई। तो मैंने एफ एक्स के इक्वल टू ले लिया एक्स स्क्वायर माइनस का टू के एक्स प्लस का के स्क्वायर प्लस का के माइनस का फाइव, ये एफ एक्स के इक्वल टू लिया है मैंने, ठीक है। एंड इसकी दोनों रूट जो है वो फाइव से छोटी है, तो कंडीशन लगा दूं मैं। पहली कंडीशन तो d greater than equal to, एक एक सोल्व करते चलते फाइनली इंटरसेक्शन ले लेंगे, ठीक है। ये जो तीनों कंडीशन मैंने यहाँ लिखी है ना, इन तीनों का आपको आपस में क्या लेना होता है, इंटरसेक्शन, ये ध्यान रखिएगा, यूनियन नहीं करना है। ऐसा अपन को पैरामीटर चाहिए तो तीनों को साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई कर रहा हूँ। इन तीनों में भी आपस में क्या लेना है अपन को, इंटरसेक्शन। अपन को एक ऐसा पैरामीटर चाहिए जो तीनों को एक साथ सेटिस्फाई कर रहा होगा, ठीक है।
चलिए इसको कंप्लीट करते हैं। तो बी स्क्वायर का मतलब हो गया फोर के स्क्वायर माइनस का four into A into C that is K square plus का के माइनस का five and this whole thing greater than zero. Four common ले लो तो K square minus K square minus का के प्लस का five greater than equal to zero. I will get minus का के प्लस का five greater than equal to zero. इसको मैं बोल सकता हूँ K minus five less than equal to zero, यानी के का वैल्यू पाँच या पाँच से छोटा होगा। जो भी आंसर होगा वो इसी के अंदर होगा, इसके बाहर नहीं हो सकता क्योंकि इसको भी सेटिस्फाई करना जरूरी है। तो ये तो गलत है, ये भी गलत है, तो या तो ये होगा या ये होगा, इन दोनों में से कोई एक होगा। मतलब समझ रहे हो, मेरे को पूरा प्रॉब्लम करने की नीड नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि एक ही से आंसर आ जाता है क्योंकि अपने पास ऑप्शन है भाई, ऑप्शन का यूज लेना है। ऑब्जेक्टिव एग्जाम का यही फ़ायदा होता है भाई कि आप ऑप्शन का यूज़ लो, थोड़ा प्रॉब्लम को आसान बना लो। जिस स्टेप में भी आपको लगता है कि मेरा ऑप्शन का यूज लेने से आंसर आ जाएगा, आप उसी स्टेप पे जाके अपना आंसर को कंक्लूड कर लो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें सेकंड कंडीशन क्या आती है अपनी, माइनस का बी बाई टू ए, यानी माइनस बी का मतलब हो गया minus two K divided by two into A का मतलब एक्स स्क्वायर का coefficient and this number is less than five, ठीक है। तो सिंप्लीफाई करते हैं तो इसका मतलब आ गया के का वैल्यू लेस देन फाइव होगा, यानी के का वैल्यू फाइव नहीं हो सकता। ये आंसर गलत है। आप देखो मैंने सिर्फ दो कंडीशन से आंसर निकाल लिया, तीसरी कंडीशन मुझे सॉल्व करने की नीड नहीं है। तीसरी कंडीशन क्या आती है अपनी, ए एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट इंटू एफ ऑफ के यानी फाइव ग्रेटर देन जीरो। इसके अंदर एक्स की जगह फाइव डाल दो, सॉल्व कर लो। तो ट्वेंटी फाइव माइनस का टेन के प्लस का के स्क्वायर प्लस का के माइनस का five greater than zero. I will get K minus का नाइन के प्लस का ट्वेंटी ग्रेटर देन जीरो। इसका मिडिल टर्म स्प्लिट हो रहा है पाँच और चार में। डायरेक्ट लिख दूँ भाई मैं, एक चार आएगा एक पाँच आएगा, प्लस माइनस प्लस, ये और ये, दिस दिस और दिस का इंटरसेक्शन क्या आ जाएगा, फोर से छोटा। लॉजिक समझने आपको, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अपन ने दो केस देख लिए, both the roots are greater than a number या both the roots are less than a number. अगला जो देखा है वो देखा है both roots lies on either side of the number D. इधर साइड का मतलब ये नंबर जो डी होगा दोनों रूट्स के बीच में लाई करेगा। लाइक अगर मैं अपवर्ड के हिसाब से बात करूं, ग्राफ बनाते हैं फिर कंडीशंस लिखेंगे। यहाँ एक पॉइंट ले लिया डी और मैंने अपवर्ड पैराबोला बनाया तो कुछ ऐसा पैराबोला बनेगा कि दोनों रूट्स के बीच, इन बिटवीन कहीं, बीच का मतलब ये नहीं है जस्ट बीच में ही लाई करे, इन बिटवीन कहीं लाई करेगा, ठीक है। दूसरा जो ग्राफ बनाया उसमें एक काम करते भाई, नंबर डी को प्लॉट कर लेते पहले एक्स एक्सिस पे कहाँ पर है एंड फिर उसके हिसाब से अपन ग्राफ बना लेते हैं। लाइक ये ग्राफ बना दिया, ठीक है। अब इन दोनों ग्राफ के लिए मुझे कंडीशन लिखनी है।
तो ऑब्वियस सी बात है एक ही ग्राफ बन सकता है d greater than zero, d equal to zero नहीं बन सकता क्योंकि बिटवीन आना चाहिए, बिटवीन तो उसमें होगा ही नहीं, ठीक है। तो एक बच्चे को ऐसा लगता है सर पहली कंडीशन तो यही होनी चाहिए डी ग्रेटर देन जीरो, ठीक है, लिख लेते देखेंगे एक्चुअली में होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, ठीक है, अभी लिखने में तो क्या ही जाता है। तो लिख लिया भाई डी ग्रेटर देन जीरो। बाकी के कंडीशन देखते हैं, इसका ए कैसा है positive and F of D कैसा होगा नेगेटिव, इसका ए कैसा है positive and F of D कैसा होगा नेगेटिव। देखो घुमा फिरा के मैं तीन चार चीजें उन्हीं पे मूव कर रहा हूँ, एक डिस्क्रिमिनेंट पे मूव कर रहा हूँ, एक वर्टेक्स के एक्स कोऑर्डिनेट को रिलेट कर रहा हूँ और एक जो पॉइंट दिया गया उस पॉइंट पे आने वाले y coordinate that is F of D. यहाँ वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट को मैं चेक नहीं कर सकता हूँ, क्यों? क्योंकि वो तो इसके बीच में कहीं पे भी हो सकता है ना, यानी ये नंबर एक्चुअली में इसके रेस्पेक्ट में कहीं पे भी हो सकता है, तो कुछ बोल नहीं सकता कि डी जो है इसके वर्टेक्स से एक्स कोऑर्डिनेट से छोटा होगा, बड़ा होगा, बराबर होगा, कुछ भी हो सकता है वो, ठीक है। हाँ, इस पे कमेंट कर सकता हूँ, जैसे इन दोनों का प्रोडक्ट कैसा आ रहा है नेगेटिव, और इधर भी इन दोनों का प्रोडक्ट कैसा आ रहा है नेगेटिव, यानी A into F of D का वैल्यू कैसा आ रहा है नेगेटिव। अब आप एक चीज देखो, ये जो कंडीशन है ना जिसको अपन ने सेकंड बोल दिया, ये कंडीशन पॉसिबल ही तभी हो पाएगी जब ग्राफ एक्स एक्सिस को दो जगह इंटरसेक्ट करेगा। इस कंडीशन में कभी कोई ऐसा ग्राफ, ग्राफ पे मैं ज़्यादा जाता हूँ भाई, कभी कोई ऐसा ग्राफ काउंट ही नहीं होगा जो एक्स एक्सिस को दो जगह इंटरसेक्ट ना करे। जब इसके अंदर ऑलरेडी सिर्फ वही ग्राफ काउंट हो रहे हैं जो एक्स एक्सिस को दो जगह इंटरसेक्ट कर रहे हैं, तो ये लिखने की फिर नीड क्या है? आप समझ रहे हैं ना ये चीज़, इसकी फिर अपन को नीड ही नहीं, इसको हटा सकते हैं क्योंकि वो यही बोल रहा है कि दो एक जगह काउंट कर, दो जगह एक्स एक्सिस को कट करनी चाहिए, वो तो इसमें पहले से ही काउंट कर रहे हैं। मतलब अगर आप इसको लिखोगे भी और इंटरसेक्शन लोगे तो वही यही आंसर आएगा, तो उसके लेने और नहीं लेने से इंटरसेक्शन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो आंसर है वो इसी से आएगा। तो एक काम करते भाई, अपन इस वाली कंडीशन को हटा देते हैं, ठीक है, अपना जो फाइनल कंडीशन आ गया वो यही हो गया। इसमें आसान होता है, बस एक ही कंडीशन होती है, और इसमें देखो ऐसा होता है अपवर्ड है, ठीक है, तो ए पॉजिटिव हो गया। अब एफ ऑफ डी नेगेटिव तभी हो पाएगा जब वो पॉइंट दोनों रूट्स के इन बिटवीन लाई कर रहा होगा, क्योंकि ए पॉजिटिव यानी अपवर्ड है। सेम लॉजिक यहाँ पे, ए नेगेटिव है यानी डाउनवर्ड है, यानी ये नेगेटिव हो गया, तो साइड वाला जो नंबर जो प्रोडक्ट में किया है वो कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव, क्योंकि प्रोडक्ट नेगेटिव आना चाहिए ना। तो F of D negative positive तभी हो पाएगा जब डी जो पॉइंट होगा वो दोनों रूट्स के इन बिटवीन लाई कर रहा होगा, तभी तो देखो ना इस पे जो वाई आ रहा होगा वो पॉजिटिव आ रहा होगा और इसका जो वाई आ रहा होगा वो नेगेटिव आ रहा होगा। चलो भाई अगले पे चलते हैं। अगला बोल रहा है एग्जैक्टली वन रूट, ये काफ़ी काम का है, इसमें एक डायलेमा आता है, ठीक है, एक ग्लिच आता है हल्का सा छोटा सा, जो बच्चे कई कई बार यूज़ नहीं करते हैं और डायरेक्ट आंसर निकाल देते हैं। देखो इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो तो ये है कि जैसे मैं ग्राफ बना दूं, बेसिक वाला ग्राफ, मैंने यहाँ डी पॉइंट ले लिया और यहाँ ई पॉइंट ले लिया। ये बोल रहा है कि भाई एग्जैक्टली वन रूट लाई करनी चाहिए, तो ऐसा भी ग्राफ बन सकता है, अपवर्ड के हिसाब से बात करो, ऐसा भी ग्राफ बन सकता है अपवर्ड के हिसाब से, ठीक है। अब डाउनवर्ड के हिसाब से भी बात करते हैं भाई, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये डी हो गया, ये ई हो गया। डाउनवर्ड के हिसाब से ऐसा भी हो सकता है एग्जैक्टली वन रूट, ऐसा भी हो सकता है कि इधर से आता है, ठीक है, दोनों ही केस में। अब आपको ये केस ले लो और उसके हिसाब से अपन डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो जैसे मैंने ये केस ले लिया, ये वाला फाइनली, ये डी हो गया, ये ई हो गया, ये एक्स है, ये वाई है, ये वाला केस ले लिया। आप दूसरा वाला भी ले सकते हो, उससे भी सेम ही आंसर आएगा, ठीक है। डाउनवर्ड के हिसाब से भी आपको ये केस ले लो और डिस्कस कर लेते हैं भाई। लेट से ये ले लिया, ठीक है। अब आप एक चीज़ देखिए, एफ ऑफ डी का वैल्यू कैसा आ रहा है, positive, and F of E का वैल्यू कैसा आ रहा है, सॉरी, एफ ऑफ डी का वैल्यू कैसा आ रहा है, negative, and F of E का वैल्यू कैसा आ रहा है, पॉजिटिव। इस वाले के अंदर एफ ऑफ डी का वैल्यू कैसा आ रहा है, negative, and F of E का वैल्यू कैसा आ रहा है, पॉजिटिव। यानी ये तभी पॉसिबल है जब एक एक्स पे एक इनपुट पे आउटपुट पॉजिटिव आए और एक इनपुट पे आउटपुट नेगेटिव आए, जब वो दोनों रूट्स के आजू बाजू में होंगे। मतलब समझ रहे हो ना, ग्राफ ने एक्स को दो जगह कट करना ही करना है और दो जगह में एक जो नंबर होगा डी वो दोनों रूट्स के बीच में होगा और एक नंबर दोनों रूट्स के बाहर होगा। यानी इन दोनों के प्रोडक्ट से जो कंडीशन जनरेट होगी that is this one, F of D into F of E and this thing is less. ये मोर देन इनफ है, एक ही कंडीशन आएगी इसमें, एक से ज़्यादा कंडीशन आने की नीड नहीं है। बट इसमें कुछ ग्राफ ऐसे जो अपन ने कंसिडर नहीं किए अभी। इनके अलावा कौन से ग्राफ, जैसे मैं यहाँ साइड में बता रहा हूँ, बाकी मैंने इसमें एक एग्जाम्पल लिया है, उस एग्जाम्पल में आपको इस चीज़ को अच्छे से समझा दूंगा। जैसे ये वाला केस है, ये एक्स है, ये वाई है भाई, ये पॉइंट डी ले लिया, ये पॉइंट ई ले लिया। ये भी एक ग्राफ है जो एक्चुअली में अपन सॉल्यूशन में काउंट होना चाहिए, क्योंकि इस ग्राफ के हिसाब से भी जो लैंग्वेज है वो सेटिस्फाई हो रही है। लैंग्वेज ये बोल रहा है कि एग्जैक्टली वन रूट जो है वो ओपन डी से ओपन ई के बीच में लाई करना चाहिए, तो यही तो रूट आ रहा है ओपन डी से ओपन ई के बीच में, ये ओपन बोला है, यानी इस पॉइंट पे कोई रूट आ रहा है तो चलेगा, बाउंड्रीज पे रूट आ सकता है, जबकि वो इसमें नहीं काउंट हो रहा बाउंड्रीज के रूट, यानी उसको अलग से कंसिडर करना पड़ेगा। कैसे, देखो सुनो, मैं क्या करूंगा, इसमें केस बनाऊंगा कि एफ ऑफ डी को ले लिया रूट, यानी वो जीरो ही ले लिया, और एक केस बनाऊंगा एफ ऑफ ई को क्या ले लूंगा, रूट, यानी वो जीरो ही ले लूंगा। एफ ऑफ डी जब रूट होगा तब के पैरामीटर्स की वैल्यू निकाल लूंगा और उन पैरामीटर्स को वापस इक्वेशन में डाल के दूसरा रूट चेक करूंगा, क्योंकि ये तो तब भी पॉसिबल है जब ग्राफ कुछ ऐसा हो।
मतलब आपको ग्राफ ऐसा ही बनाना है इस केस में। इस पॉइंट से पास होने वाला क्वाड्रेटिक सफिशिएंट नहीं है, दूसरा जो पॉइंट है, जो रूट वाला पॉइंट है, वो ये भी वेरीफाई करना है कि वो डी और ई के बीच में लाई कर रहा है, कहीं ऐसा तो नहीं है वो इस तरफ जा रहा है, या कहीं ऐसा तो नहीं वो ऐसे चला गया, दूर चला गया। यानी आपने F of D equal to zero कर दिया, पैरामीटर निकाल लिया, वो पैरामीटर वापस रख दो, और पैरामीटर वापस रखोगे तो वहाँ से जो दो रूट्स आएंगे उन दोनों रूट्स में एक रूट तो डी होगा, दूसरा रूट चेक करो क्या वो डी और ई के बीच में लाई कर रहा है क्या। अगर डी और ई के बीच में लाई कर रहा है तो इसका मतलब डी पॉइंट को बाउंड्रीज को काउंट करना पड़ेगा मुझे, ठीक है। चलिए जैसे अगले प्रॉब्लम में डिस्कस करते हैं अपन। जैसे ये प्रॉब्लम है, इस प्रॉब्लम में बोला है कि इसका एग्जैक्टली वन रूट लाई कर रहा है वन और थ्री के बीच में। तो ठीक है भाई, पहला तो f x equal to five x square plus k plus one x plus k, मेरा बन गया f of one into f of three, and ये प्रोडक्ट कैसा हो जाए नेगेटिव। एफ ऑफ वन का मतलब हो गया five plus k plus one plus k, and f of three का मतलब हो गया nine, that is forty five plus three रखूँगा थ्री के प्लस का थ्री प्लस का k and that less than zero. Solve करते हैं, सिक्स प्लस का टू के फोर्टी एट प्लस का फोर के लेस देन जीरो। यह ध्यान रखना ये एफ ऑफ वन रखने से ये जनरेट हुआ था और ये एफ ऑफ थ्री रखने से जनरेट हुआ था, क्योंकि जरूरत पड़ेगी अभी, जैसे मैंने पीछे बताया ना f of one equal to zero करूंगा, f of three equal to zero करूंगा। तो पहले तो यहाँ से जो आंसर आ रहा है वो निकाल लेते हैं भाई। तो आएगा के प्लस थ्री और ये आएगा के प्लस बारह less than zero. Number line पे प्लॉट कर लिया तो एक वैल्यू माइनस ट्वेल्व है, एक वैल्यू माइनस थ्री है, प्लस माइनस प्लस, तो इसका आंसर हो जाएगा इसके हिसाब से, इसका आंसर हो गया यहाँ से ओपन ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व से लेकर ओपन माइनस थ्री। बस अपन को ये चेक करना है माइनस ट्वेल्व और माइनस थ्री जिनको ओपन रखा है वो क्लोज में होंगे ओपन में होंगे, यहाँ से नहीं बोल सकते, अपन को पर्सनली केस बना के वेरीफाई करना पड़ेगा। केस वन, ये वो वाला केस है जब ग्राफ कुछ ऐसा होगा। देखो मैं ग्राफ भी बना देता हूँ साथ के साथ कि ऐसे ग्राफ बनाए मैंने, ये वन है ये थ्री है, सिर्फ ऐसे वाले ग्राफ, बाउंड्रीज को कंसिडर नहीं किया कि बाउंड्रीज भी रूट्स का काम कर सकती है। अब मैं कंसिडर कर रहा हूँ पहला केस कि बाउंड्री जो है वो रूट का काम कर गई, यानी ये चीज़, ये वाला केस ले रहा हूँ मैं कि जो ग्राफ है वो मेरा इसी पॉइंट से पास करेगा, ऐसा कुछ। बट मुझे ये जस्टिफाई करना पड़ेगा ना कि जो दूसरा रूट है वो वन और थ्री के बीच में लाई करना चाहिए, क्योंकि ग्राफ वन से पास करना सफिशिएंट नहीं है। जैसे ये वन है ये थ्री है, ग्राफ वन से पास तो ये भी कर रहा है, बट ये काउंट नहीं होना चाहिए, ये वाला ग्राफ सॉल्यूशन में काउंट नहीं, ग्राफ सॉल्यूशन में काउंट नहीं होना चाहिए, मतलब इस ग्राफ को जस्टिफाई करने वाला जो के का वैल्यू है वो सॉल्यूशन में काउंट हो रहा है, तो वो हटाना है, ठीक है, ये देखना है अपन को। तो ये फॉलो करते हैं भाई, f of one equal to zero, यानी एफ ऑफ वन का मतलब ये जनरेट होगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, तो मैं एफ ऑफ वन का मतलब हो गया k plus three equal to zero, तो यहाँ से के का वैल्यू कितना गया माइनस थ्री, ये के का वैल्यू माइनस थ्री वापस क्वाड्रेटिक में डाल दो तो क्वाड्रेटिक का इक्वेशन बन जाएगा k five k five x square माइनस का टू एक्स माइनस का थ्री इक्वल टू जीरो। इसके दो रूट्स आएंगे, एक रूट तो कन्फर्म्ड है वन ही होगा, दूसरा रूट चेक करना अपन को कौन सा आएगा, ठीक है। तो प्रोडक्ट ऑफ रूट से कर लेते हैं, एक रूट तो इसका वन ही होगा, दूसरा रूट कैसे निकालोगे आप, प्रोडक्ट ऑफ रूट से। प्रोडक्ट ऑफ रूट्स कितना रहा, माइनस थ्री बाई फाइव, एक वन है तो दूसरा कितना होगा, माइनस थ्री बाई फाइव। तो दूसरा जो रूट आ रहा है वो आएगा माइनस का थ्री बाई फाइव, यानी इसका एक्चुअली में अपन ने सोचा ऐसा था कि ग्राफ ऐसा बनेगा, चेक करने जा रहे थे अपन कि ग्राफ ऐसा बन सकता है, चेक करना पड़ेगा, लेकिन एक्चुअली में इसका जो ग्राफ बन रहा है वो कुछ ऐसा बन रहा है, यहाँ पे वन है एंड यहाँ माइनस थ्री बाई फाइव है, ऐसा ग्राफ बन रहा है, और यहाँ थ्री है, यानी इसका एक रूट वन आ रहा है वो तो ठीक है, लेकिन इसका जो दूसरा वैल्यू आ रहा है वो वन और थ्री के बीच में नहीं आ रहा है, एक्चुअली में इसके बाहर जा रहा है, तो इसका मतलब के इक्वल टू जो माइनस थ्री है ये काउंट नहीं होगा, के का वैल्यू माइनस थ्री में सॉल्यूशन में काउंट नहीं करूँगा। ये अभी तक इतना आंसर सही है। माइनस ट्वेल्व और चेक करना है मुझे, तो केस टू ले लेते हैं भाई। केस टू का मतलब हो गया f of three equal to zero. फिर से अपन इसी का उल्टा कि ये मान लिया अपन ने कि थ्री रूट है, अब चेक करने जा रहे हैं कि ऐसा बनेगा या ऐसा बनेगा, कुछ और बनेगा। तो f of three, f of three का मतलब यही आएगा के प्लस ट्वेल्व, तो मैंने सोल्व किया भाई यहाँ पे, तो के plus twelve equal to zero, यहाँ से मुझे मिला के इक्वल टू माइनस ट्वेल्व। ये के की वैल्यू माइनस ट्वेल्व वापस मैंने इसी क्वाड्रेटिक में रख दी, तो जैसे उस क्वाड्रेटिक में रखता हूँ फाइव एक्स स्क्वायर माइनस का इलेवन एक्स माइनस का ट्वेल्व इक्वल टू जीरो, ठीक है, इसमें रख दिया। ये क्लियर है कि इसके दो रूट्स होंगे, रियल होंगे, एक रूट तो यही होगा थ्री, क्योंकि थ्री रखने से के माइनस ट्वेल्व आया तो माइनस ट्वेल्व रखने से एक सॉल्यूशन थ्री आएगा ना भाई। इसके अंदर थ्री रखा ओरिजिनल में और इक्वल टू जीरो कर दिया था थ्री रखने के बाद, तब के का वैल्यू कितना है माइनस ट्वेल्व। अब के का वैल्यू माइनस ट्वेल्व कर देता हूँ और इक्वल टू जीरो कर देता हूँ और एक्स निकाल रहा हूँ, तो अभी से बात है एक वैल्यू तो थ्री आएगी, दूसरी वैल्यू चेक कर दी है, तो ऐसे बोल देता हूँ भाई मैं एक, एक रूट तो अपना थ्री आ रहा है, दूसरा रूट देखो मैं वर्बली निकाल रहा हूँ, प्रोडक्ट ऑफ रूट्स इसमें आ रहा है माइनस का twelve by five, minus twelve by five को मैं लिख सकता हूँ माइनस का four by five into three, तो एक तो थ्री हो गया, तो दूसरा क्या होगा माइनस का फोर बाई फाइव, दूसरा रूट जो होगा वो माइनस का फोर बाई फाइव होगा। अब अगेन वो ग्राफ नहीं हो पा रहा, कैसे, यहाँ जो ग्राफ बन रहा है एज पर दी डेटा वो ऐसा बन रहा है, यहाँ वन है यहाँ थ्री है, कुछ ऐसा ग्राफ बन रहा है कि इसका एक रूट थ्री जब हो रहा है तो दूसरा रूट वन और थ्री के बीच में लाई करना चाहिए था, बट एक्चुअली वो कहाँ लाई कर रहा है, कहीं और ही जगह पे लाई कर रहा है। तो इसका मतलब ये जो आंसर आया है यही आंसर अपना क्या होगा, फाइनल आंसर होगा। ना तो इसमें k equal to minus three count होगा, ना ही इसमें k equal to minus twelve count होगा। बच्चों को लगता है कि यहाँ जो आंसर आता है वही फाइनल आंसर होता है, और वो कई बार प्रॉब्लम में होता भी है। जैसे आपके सामने एक प्रॉब्लम है, कोइंसिडेंटली इसमें ये आंसर मैच कर रहा है कि जो ये आंसर आ रहा है वही फाइनल है। बच्चा ये कई बार चेक नहीं करता, उसको लगता है कि अननेसेसरी में टाइम वेस्ट करना है, जो आया है उसी को ही फाइनल मान लेते हैं। नहीं बेटा, एक बार करके ज़रूर देखिएगा, ठीक है। कई बार हो सकता है कुछ ऐसा ग्लिच डाल दे प्रॉब्लम में जिसकी वजह से आप आते हुए प्रॉब्लम में भी मार्क्स खो दो।
चलिए आगे बढ़ते हैं। Both the roots lies in D and E. Graph बनाते हैं अपवर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो अपन ने ये इंटरवल प्लॉट कर लेते हैं डी और यहाँ पे इंटरवल प्लॉट कर लिया मैंने ई। दोनों रूट्स इस इंटरवल के अंदर लाई करनी चाहिए, यानी जो ग्राफ बनेगा वो कुछ ऐसा बनेगा या ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा, ठीक है। यानी ये वो वाला केस हो गया कि दोनों रूट डी से बड़ी होनी चाहिए एंड दोनों रूट डी से ई से छोटी होनी, दोनों का मिक्सर आ गया। ये जो पीछे अपन ने पढ़ा था ना, एक अपन ने ऐसा केस पढ़ा था कि दोनों रूट्स एक नंबर है के उससे बड़ी होनी चाहिए, दोनों रूट्स एक नंबर है के उससे छोटी होनी चाहिए, दोनों का मिक्सचर आ गया। ये दोनों रूट जो है वो डी और ई के कहाँ होनी चाहिए, बीच में, तो ऐसे दो पॉसिबिलिटी, ठीक है। इसके अंदर अगर मैं एक चीज़ देखूँ, एफ ऑफ डी कैसा आ रहा है मेरा पॉजिटिव, क्योंकि वही सब कंडीशन फिर से आएगी, बस यहाँ पे थोड़ी सी कंडीशन बढ़ जाएगी। इसके अंदर क्या आ रहा है, f of D is positive, f of E is sorry f of D is negative, f of E is negative and A is also negative. उसके अंदर याद है अपन ने पहली कंडीशन तो ये लिखी थी D greater than equal to zero, दूसरी कंडीशन लिखी थी माइनस का बी बाई टू ए का वैल्यू इससे बड़ा हो रहा था और इससे छोटा हो रहा था, इस बार दोनों एक साथ आ गए तो दोनों को साथ कर देते, डी से बड़ा और इससे छोटा। तीसरी कंडीशन अपन ने लिखी थी इन पे एफ ऑफ डी का जो वैल्यू आ रहा है वो ए से मल्टीप्लाई किया था, ऐसे कुछ किया था, बट यहाँ पे एक्चुअली में दो वैल्यूज आ गए ना, तो दोनों को अलग अलग करना पड़ेगा। A into f of D positive दोनों केस के हिसाब से, A into f of E again positive, और इन चारों का, ये थोड़ा सा लेंदी हो जाता है और कुछ नहीं, इन चारों का जो फाइनली इंटरसेक्शन होगा वो अपना फाइनल आंसर कहलाएगा। थोड़ा सा कैलकुलेटिव होता है ये सॉल्व करने में, देखते हैं इस पर एक प्रॉब्लम लिया भी होगा मैंने, शायद लिया तो है, थोड़ा डिफरेंट है लेकिन कुछ वैसा ही है, थोड़ा सा अलग है बट ठीक है, देखते हैं। If alpha comma beta are roots of the first equation and gamma comma delta are roots of the second equation, first equation के दोनों रूट सेकंड इक्वेशन के बीच में लाई कर रहे हैं, मतलब इसका जो ग्राफ बनेगा कुछ ऐसा बनेगा। देखो मैं ग्राफ बना देता हूँ, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट आप देख सकते हो दोनों इक्वेशन में पॉजिटिव, तो मैं अपवर्ड ही बना रहा हूँ। यहाँ पे मैंने बना दिया भाई गामा, यहाँ मैंने बना दिया डेल्टा, यहाँ मैंने ले लिया अल्फा और यहाँ मैंने ले लिया बीटा। एक इक्वेशन ऐसी है और दूसरी इक्वेशन कुछ ऐसी है, ऐसा बोला इसने। ये जो बाहर वाली इक्वेशन है ये इक्वेशन अपनी एक्स स्क्वायर माइनस का two times a plus one x plus a into a minus one equal to zero. इसको मैं एफ एक्स का नाम ले लूँ जीरो की जगह, ठीक है, बाहर वाली को, क्योंकि उसी की नीड है। और जो अंदर वाली जो इक्वेशन है वो है अपनी एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स माइनस का ए स्क्वायर प्लस का वन इक्वल टू जीरो, ठीक है। अच्छा, इसके लिए एक कॉन्सेप्ट की नीड पड़ेगी, एक बार इस प्रॉब्लम को थोड़ा छोड़ते हैं अपन, अगले प्रॉब्लम अगले कॉन्सेप्ट पे जाते हैं, फिर वापस इस प्रॉब्लम पे आऊँगा, ठीक है।
आ, अगला बोल रहे हैं one root is greater than D and other root is, sorry, one root is greater than E and other root is less than D. मतलब ऐसा कुछ बोलना चाह रहा है कि एक काम करते हैं अपन यहाँ पे डी रख देते हैं और यहाँ पे ई रख देते हैं, ठीक है। डी छोटा और ई बड़ा है, एक रूट डी से क्या है छोटी और एक रूट ई से क्या है बड़ी, कुछ ऐसा बन रहा है। डाउनवर्ड के हिसाब से अगर मैं बात करूँ, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस, यहाँ डी हो गया, यहाँ ई हो गया, ऐसा कुछ। तो ये तो कहीं हद तक वैसा ही हो गया कि एग्जैक्टली वन, सॉरी वो वाला केस आ गया जिसमें अपन ने बोला था both the roots lies either side of the number D, यानी सीधा सीधा मैं बोलूँ कि दोनों रूट्स के बीच में नंबर डी लाई कर रहा है, कुछ वैसा ही है। बस इस बार एक नंबर की जगह कितने नंबर लाई करवा रहा है, तो याद करो अपन ने अभी थोड़ी देर पहले ये पढ़ा था कि दोनों रूट्स जो है उनके बीच में एक नंबर है डी, वो लाई कर रहा है। ये बिल्कुल वैसा ही है, बस इसमें एक और चीज़ आ गई कि एक नंबर की जगह दोनों रूट्स के बीच में कितने नंबर लाई कर रहे हैं, दो। तो ठीक है, जैसे एक की कंडीशन लगाई थी वैसे दो की लगा देंगे, ठीक है। चलिए डिस्कस कर लेते हैं, इसको भी कंडीशन लिख लेते हैं। F of D that is negative, F of E that is also negative and A greater than, individual लिखा है अभी, फाइनल कंडीशन साथ में लिख दूंगा। F of D positive, F of E positive and A negative. तो साफ साफ दिख रहा है एक कंडीशन तो A into F of D that is less than zero and दूसरी condition A into F of E again less than zero. ये पहली है, ये दूसरी है, इन दोनों का मुझे लेना है दैट इज इंटरसेक्शन। इन दोनों का जो इंटरसेक्शन होगा वही अपना फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो जो अभी पीछे वाला प्रॉब्लम था उसको अब डिस्कस कर लेते हैं। उसमें ये वाला कॉन्सेप्ट भी यूज हो रहा है थोड़ा सा, क्योंकि मैं उस वाले तरीके से करूँगा वो आसान है, ठीक है। ये वाला तरीका एक्चुअली मेरे लिए ज़्यादा आसान है इस प्रॉब्लम में, ये वाला कि दो नंबर्स पता कर लेता हूँ जो रूट्स के बीच में लाई कर रहे हैं और उन दोनों नंबर्स पे ये कंडीशन लगा देता हूँ, ठीक है। जैसे देखो ये बाहर वाली इक्वेशन है और ये अंदर वाली इक्वेशन है। अंदर वाली इक्वेशन को अगर आप ऑब्जर्व करो, मैं यहाँ बता रहा हूँ, एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स प्लस का one equal to A square है। ये जो ए स्क्वायर है इसको मैं राइट में ले गया। अंदर वाली इक्वेशन को मैं एक्स माइनस वन का square equal to A square बोल सकता हूँ, यानी x minus one equal to plus minus A बोल सकता हूँ, यानी x equal to one minus A and x equal to one plus A. ये उस इक्वेशन के रूट्स आ गए, यानी अंदर वाली जो इक्वेशन है उसके ऑल मुझे रूट्स ही पता चल गए, रूट्स पता चल गए तो यानी ये दोनों पॉइंट्स मुझे पता चल गए, अल्फा और बीटा पता चल गया। अब देखना पड़ेगा ए कैसा है, पॉजिटिव है नेगेटिव है। एक वन माइनस ए होगा तो दूसरा वन प्लस ए होगा। अभी के लिए मान लेते हैं ये वन माइनस ए है और ये वाला वन प्लस ए है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि कंडीशन तो सेम ही बनेगी, ठीक है। अब देखो इसमें पीछे वाला लग जाएगा ना कि two numbers lies between gamma and delta, यानी इस क्वाड्रेटिक के हिसाब से, इस क्वाड्रेटिक के हिसाब से इसका एक्स स्क्वायर का coefficient into F of हम्म, यहाँ कर रहा हूँ मैं। एक्स स्क्वायर का coefficient into f of one minus a and this thing less than zero, ये कंडीशन ये इसके लिए। और दूसरी कंडीशन यहाँ एक्स स्क्वायर का coefficient into f of one plus a less than zero, और दोनों का क्या ले लूँगा फाइनली इंटरसेक्शन। दो नंबर्स गामा और डेल्टा के बीच में लाई कर रहे हैं, वो दो नंबर्स मैंने पता कर लिए, एक वन माइनस ए होगा और एक वन प्लस ए होगा। उन दोनों नंबर्स को वो जो कंडीशन है वो लगा के सोल्व कर लूँगा। चलो सोल्व करते हैं। ये बनेगा वन माइनस ए का स्क्वायर माइनस का टू ए माइनस का टू प्लस का ए स्क्वायर माइनस का a and less than zero. Open करते ही ए स्क्वायर माइनस का टू ए प्लस का वन, हम्म, कुछ कट रहा है क्या इस पर? अभी तक तो कुछ नहीं कट रहा। ए स्क्वायर माइनस का थ्री ए माइनस का टू लेस देन जीरो, अभी कुछ कट रहा है क्या? टू ए स्क्वायर माइनस का फाइव ए एंड माइनस का वन लेस देन जीरो, कुछ ऐसा आ रहा है। ठीक है, ये थोड़ा सा कैलकुलेटिव हो गया, एक बार मैं कैलकुलेशन देख लेता हूँ। ओके, मैंने एक जगह थोड़ा सा एरर कर दिया, इतना कैलकुलेटिव नहीं जाना चाहिए था, क्योंकि इसका तो डी ग्रेटर देन जीरो आ गया, लेकिन इसके मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं हो रहे। अपन जैसे इसमें ये रखेंगे तो ये बनेगा वन माइनस ए का square minus two into a plus one into one minus a भी आएगा यहाँ पे, a into a minus one and less than zero. अब देखो मैं वन माइनस ए कॉमन ले लेता हूँ पूरे से, तो वन माइनस ए कॉमन लिया तो यहाँ क्या बच गया वन माइनस ए, यहाँ बच गया माइनस का टू माइनस का टू ए, और यहाँ माइनस का ए बच जाएगा क्योंकि माइनस के साथ कॉमन गया है। एक बार कैलकुलेशन देखिए, यहाँ पे वन माइनस ए बाहर चला गया, यहाँ वन माइनस ए बाहर चला गया, ये माइनस टू इधर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहाँ से माइनस बाहर चला गया तो माइनस का ए बच गया, तो बाहर मेरे पास आ गया वन माइनस ए एंड इस ब्रैकेट में मेरे पास एक दो चार, तो माइनस का फोर ए माइनस का one less than zero, minus minus common ले लो दोनों जगह के, तो ए माइनस वन हो गया और ये बन गया four a plus one less than zero ही, तो एक आंसर तो यहाँ से आ गया, बट इंटरसेक्शन ध्यान रखना वो फाइनल आंसर नहीं है। दूसरा अपन एक काम करते हैं, ये रखते हैं तो ये बनेगा वन प्लस ए का स्क्वायर माइनस का two times one plus a into one plus a plus a into a minus one and less than zero. तो ये और ये तो सेम ही बन गया, ये अल्फा स्क्वायर और ये माइनस टू अल्फा स्क्वायर है, तो alpha square minus two alpha square का क्या मतलब निकलता है माइनस अल्फा स्क्वायर, तो माइनस ए स्क्वायर माइनस का टू ए एंड माइनस का वन, और यहाँ क्या बनेगा प्लस का ए स्क्वायर माइनस का ए लेस देन जीरो, ये तो कट गया, तो ये मिलके माइनस का थ्री ए माइनस का वन लेस देन जीरो, यानी a plus one sorry three a plus one greater than zero. ये जो आया है और ये जो आया है इन दोनों का क्या ले लेना आप इंटरसेक्शन। ये आपका होमवर्क है, इसके आगे के पार्ट को आप सेल्फ से करिएगा, ठीक है। अच्छा प्रॉब्लम था ये, बहुत अच्छा प्रॉब्लम था, ठीक है।
चलिए ये वो वाला कॉन्सेप्ट हो गया जिसमें दोनों रूट्स भाई डी एंड ई के आइदर साइड, एक डी से छोटी है एक ई से बड़ी है, तो वही कॉन्सेप्ट, यानी डी से छोटी होगी ई से बड़ी होगी तो डी और ई दोनों रूट्स के बीच में लाई कर रहे हैं, ठीक है। फिर एक प्रॉब्लम और लिया है मैंने, जो लास्ट वाला कॉन्सेप्ट आपको बताया ये वाला, कि दोनों रूट जो है वो भाई एक नंबर्स है, एक रेंज है, उन रेंज के बाहर लाई कर रही है, मतलब दो नंबर्स है उस दोनों रूट्स के बीच में लाई कर रहे हैं। तो चलिए ये वाला प्रॉब्लम देखते हैं। तो इसमें अपन ने ले लिया f x equal to k minus five x square plus का टू के एक्स प्लस का के माइनस फोर। अब इसमें बोल रहा है स्मॉलर देन वन, ग्राफ बना देता हूँ एक हल्का सा। एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट पॉजिटिव है तो अपवर्ड ही बनाना है, तो पहले तो नंबर्स प्लॉट कर लेता हूँ, एक नंबर वन है और एक नंबर टू है। उसमें बोल रहा है one is smaller than one, यानी एक इधर होगी एंड वन इज एक्स, ऐसा कुछ ग्राफ बना दो, ठीक है। तो ऐसा ग्राफ बनाने का मतलब हो गया f of one less than zero and f of two again less than zero and दोनों के बीच में क्या लग जाएगा, इंटरसेक्शन, ठीक है। तो एफ ऑफ वन का मतलब हो गया के माइनस का five plus two k plus k minus का four less than zero. Solve कर लेते हैं भाई, ये कितना हो गया दो तीन चार फोर के और कितना हो गया माइनस का नाइन लेस देन जीरो, ठीक है। इंटरसेक्शन इधर क्या बनेगा चार, यानी चलो पूरा कर लेते के माइनस का फाइव इंटू फोर, फिर यहाँ पे के रख एट के, ठीक है, टू रखने से सब फोर के, फोर के प्लस के माइनस फोर लेस देन जीरो। सिंप्लीफाई कर लो इसे, फोर के माइनस का ट्वेंटी प्लस का फोर के प्लस का के माइनस का फोर लेस देन जीरो, आठ एंड नाइन के माइनस का twenty four less than zero. इसका और इसका आपको क्या लेना है, कॉमन, दैट इज इंटरसेक्शन। वो जो इंटरसेक्शन होगा वही आपका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर, ठीक है। एक बार प्रॉब्लम को देख लीजिए, ठीक है। हाँ भाई, तो ये लास्ट था अपना, ठीक है। Thank you everyone. And मैं एक चीज़ बोलना चाह रहा था आपको सभी को, ठीक है, कि देखो एक्चुअली में बच्चा जेई की तैयारी करता है, एक प्रिपरेशन करता है, कुछ बच्चे एक साल करते हैं, कुछ बच्चे दो साल करते हैं। इस प्रिपरेशन में जो सबसे इम्पोर्टेंट जो पीरियड होता है वो होता है एग्ज़ाम के एक महीने या एग्ज़ाम के 45 डेज या 40 डेज के पहले का जो पीरियड होता है वो सबसे इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि वो एंडिंग है। एंड एक कहावत आपने सुनी होगी कि ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि आपने रेस कैसे स्टार्ट की थी, इम्पोर्टेंट ये होता है कि आपकी रेस कैसे फिनिश हुई है।
ये फिनिशिंग है जिस पे आपकी पूरी मेहनत एक्चुअली में रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। तो इस समय पे बच्चे हमारे पास आते रहते हैं, बोलते हैं सर आप कोई ऐसा मेथड बता दीजिए जिससे मैं अपने रिवीजन को प्रायोरिटाइज कर सकूँ कि नोट्स पहले देखूँ, पी वाई क्यूज़ देखूँ, पी वाई क्यूज़ में भी कितने देखूँ, या फिर सर आप कोई ऐसा तरीका बता दीजिए जिसमें हम लोग नोट्स को भी और शॉर्ट कर सकें, छोटा कर सकें ताकि जल्दी हो जाए चीज़ें। क्योंकि नोट्स में आप समझ रहे हो QUADRATIC EQUATION को भी अगर अपन पढ़ते हैं तो उसमें भी अपन को बहुत सारा टाइम लगता है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें उसमें लिखी हुई है। तो इस तरीके के सवाल पूछते हैं। इन सभी सवालों के समाधान के लिए AUROUS ACADEMY ने अपने यूट्यूब चैनल पे पिछले एक वीक से वन शॉट वीडियो डालना स्टार्ट किए है। वन शॉट वीडियोज़ में हम आपको पूरा चैप्टर प्रॉपर वे में रिवाइज करवाएंगे, थ्योरी एज वेल एज पुराने पी वाई क्यूज़ के साथ। जैसे अभी आपने पूरा क्लास देखा है जिसमें आपने देखा है कि मैंने कैसे आपको अलग-अलग साल के पी वाई क्यूज़ बताए हैं, थ्योरी भी पूरी बताई है। पूरा का पूरा अपना जो टारगेट रहेगा वो JEE MAINS 2024 टारगेट है। अपन सिर्फ JEE MAINS 2024 को टारगेट लेके ये सीरीज़ अपन रन कर रहे हैं। तो आप सारे वीडियोस वगैरह देखिए, आपको फ़ायदा मिलेगा डेफिनेटली। एंड कोई इन्फॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए इसके लिए आप AUROUS ACADEMY के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Thank you everyone.